अच्छा ठीक है, लेकिन तुम लोग बहुत सवाल पूछ रही हो, शेयर में पहली बार आई हो क्या? मैं गवर्मेंट स्कूल में अपने बच्ची का एद्मिशन कराना है, तुम्हें कोई और स्कूल नहीं मिला? जाहिर है, सुनकर जटका तो लगेगा ही, वो स्कूल नहीं मच्ची बजार है, जहाँ पर भी देखो, आर जगे कच्रा फैला हुआ है, शोर इतना कि दोनों कान सुन हो जाते हैं, जाती के नाम पर गुरूप बना कर सारे बच्चे एक दूसरे से मारफीट किया करते हैं, वहा तो सरकारी स्कूलों की यही हालत होती है, और ये सरकारी स्कूल तो सबका बाफ बना बैठा है, स्कूल इसलिए बनाए जाते हैं कि बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले, इस स्कूल की यह खासियत है कि अगर इसमें आप पढ़ेंगे तो आपको दुनिया भर की बुरी आत जाएंगी, इस शहर का नाम पुथूर है, और ये पत्थरों के युक के जैसा है स्कूल है, वो देखिए, ये वही जगा है जिसकी मैं अभी तारीफ कर रहा था, इतना कहने के बाद भी अटमिशन यहीं करवाएंगी, जाहिए जाहिए, आज के जमाने में किसी को भी मुर् हुआ जमाने मितना कि जमाने में इस सब्सक्राइब टूकु कैंशन दरू आज के जमाने में झालग जाम जाने के इस तो फिर सुर। ऑशन तेन बच्चों को पढ़ा की विक्या काता है, आज टेह लिप्स्टिक तो बहुत अबक रही हैं अच्छा इनका नाम याद रखना ठीक है तुमसे बाद मैं पूछूँगी वो विदेशी थे वो हमारे देश को लूटने आये थे ये बात तुम लोगों को अच्छी तरसी याद रखनी होगी येस टीचर वेरी गुड अब बताओ क्या नाम था उनका ठीक है अब हम लोग साल याद करने की कोशिश करेंगे काम थंदा अच्छा चल रहा है काम थंदा अच्छा चल रहा है मैं रजिस्टर पर साइन करने था अभी दुकान पर कोई नहीं इस्ते चलता हूं ठीक है जाओ एक्सक्यूज मी सुभा की प्रेयर नहीं होती क्या काम है तुम लगों को एडमिशन करवाना है तो वेट करो जब वाइस प्रिंसिपल आएंगे तो उनसर असीद ले लेना उसके बाद ही अप्लिकेशन फॉर्म दूंगी लगता है यहां प्रिंसिपल ही नहीं है हाँ नहीं है कोई प्रिंसिपल जाओ मेरे सर पे मत खड़े रहो वाइस प्रिंसिपल मुझ पर चलाएंगे बाहर चली सुकून से रंगोली भी नहीं बनाने देते अरे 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 चलना देर हो रही है आरे आरे अरे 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 नमस्ते शार्ट जाके तोनों घर का एलेक्रिश्टिक पर जमा करवा देंगे जी सर्थ मीना मुश्कराद दे आप खड़े मेरा मुझ क्या देख रही है रास्ते से इंस्टेक्शन कर रही है क्या अली फुकड का गड़ मॉर्निंग सर हमें सुनो यही हरीज जी है आकर बात कर लो इस बच्ची का एड्मिशन करवाना है महीना वर हो गया स्कूल शुरू हो के और तुम आप आरी हो कौन से स्टैंडर्ड में सिक्स्थ धाई हजार किस बात के सरकारी स्कूल की फीज तो 230 रुपए है प्राइवेट स्कूल में जाएंगे ना तो पूरे एक लाग रुपए देने पड़ेंगे एक महीने बाद आई है तो यह अमाउंट ज्यादा नहीं है इनकी एड्मिशन करानी है तो यह रकम देनी पड़ेग कोसी नहीं तो जाईये यहां से तुम इस कुरसी पर बैठने के लायक नहीं तुम्हें टीचर किसने बनाया एं। तुझे भी घुस्सा आता है तो इसका एडमिशन किसी और स्कूल में करवादे अगर कोई रेकमेंट करेगा भी ना तो मैं इसका एडमिशन रोग दूगा अब निकल यांसे पता नहीं कहां कहां से चले आते हैं कुछा करेए या तु पागलो किया पुछा क्या क्या आतु यही प्रैंसिपल है मैं गीता रानी हूँ, आज से स्कूल की नई प्रिंसिपल, नौ बची से पहले स्कूल पहुचना होगा, नौ पाच को स्कूल गेट बंद हो जाएगा, दिवार भांद कर कोई नहीं आएगा, स्कूल में युनिफॉर्म पहना बहुत जरूरी है, बेल बचने के बाद, अगर क उसे सस्पेंट किया जाएगा, जो टीचर रजिस्टर में साइन करने के बाद, क्लास में नहीं चाहेंगे, उनके खिलाफ पुलिस कंप्लीन होगी, सस्पेंशन में रेकमेंड करूगी, लगता है आप तो काम करना पड़ेगा, ए पेटी, हाँ, स्कूल स्कूल जैसा होना च सभी टीचर को इंट्रोडक्शन के लिए यहां बुलाओं क्या, कितना ट्राइम जाएगा, एक घंटा लगेगा मैडम, तो फिर उस दौरान क्लास में कौन रहेगा, जरूरत पढ़ने पर मैं डीटेल्स मंगवा लोगी, सबसे कहो अपनी क्लास में जाए, हाँ, ओके मैडम ममता, जी मैडम, यह क्लास में क्यों नहीं गए, मैडम, अभी तक इनका शेडियूल नहीं बनाए, इनका शेडियूल बनाकर इनके हाथ में थमा दो, और इनसे कहो कि टाइम पर क्लास शुरू करे, औफिस में इस तरह बैठने की कोई ज़रूरत नहीं है, ओके मैडम, गुड मॉर्णिंग मैडम, यह किसलिए है, आपकी पर्मीशन के बिना कोई अंदर ना आ सके, इसलिए, मंदिर के अंदर जाने के लिए किसी की पर्मीशन की ज़रूरत नहीं पड़ती, वहां कोई भी आ जा सकता है, हटा दो उसे, ओके मैडम, अरे बापरे, यहां के हालत बहुत बुरी है, यह यहां कैसे बैठेगी, साप करवा देता हूँ मैडम, अभी सफाई वाले को बुलाता हूँ इनका अडमिशन कर दिया मैडम, प्लीज आंग कर दीजे, इसे रोज स्कूल भीजना, ओके मैडम, चाओ बिटा, चल, क्या बात है, सौरी मैडम, पता नहीं था, आप प्रिंसिपल है, यह सब तो पढ़ने में बिजी है, मैं कुछ खा लेता हूँ, लेकिन किसी को कुछ पत नहीं चलना चाहिए, पता चला तो सारे चीन कर खा जाएंगे, भुखड गएंके, ए, वोईस प्रिंस पर आक है, बादी सर, अईने सर, अंधर आईए, सर, छे महिने में पहली बार स्टाफ रूम में दर्शन देने आये है, अरे, हटो ना, तुम को कहना पड़े का, सर, हमन यह अपने आपको महरानी समझती है, क्या, और हम सबको उसके खरीते हुए गुलाम, पकड़ा गया, अखरोट खा रहा हूं, सर, मुझे दूठोर इसे, निकाल कर दूँ, ए, मैं फाल तो चीज नहीं कहता, अगर, तुझे क्या मत आएगा, फाल टू आदमी, ममता को देखो उसके हाँ में हाँ मिलाने लग गए, क्लास के जाओ, उंदर जाओ, यह प्रिंस्पल है, वास्रू में जाओ, सर, कारी स्कूल में पढ़ रहा हूं, क्योंकि टेंशन नहीं चाहिए, मेरे बाप को जानती है, ना, इसे कहो कि कल अपने बाप को लेकर स्कूल आए, ठीक है आए मेडम, आप यहां की ने प्रिंसिपल हैं क्या, तुम स्कूल के पांसो मिटर की दूरी के आसपा सिग्रेट और गुटका नहीं बेच सकते, जल्दी से इस दुकान को हटा दो, आप अपने बच्चों को समझाईए, मुझे पता है दुकान कहां खोल ली है, अरे मेडम, अपने गरत आजमी से बंगा लेगे, मुझे मेडम, शिक्रम बीडी नहीं बेचुंगरा, गौँछ अज़ा जाओंगा, जल्चल, सल्ट, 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 जल्ट, सल्ट, सल्ट.. ए ए सन्ना क्या बाटे नहीं थीजा ने दुकान वाले का आथ मोड दिया और दूसरे हाथ से घुमा के घुसा दिया फिर उसके बाद पैर से एक एक मारा तो दुकान वाला उड़के दूर जाके गिरा तुने देखा क्या है मैंने देखा अगों से बाप री अब तुम जी कि अच्छा किया इसने मुझे बता के यह बहुत चलाख है ना है मिलकल सही मैं भी आजाओं तो बैठो ना शेयर करो नहीं दोगे अब हमारा कम लाए तोड़ा मेरा भी यह फिशकरी अच्छी है कौन लाया मेरी टिफिंस है टीचर अपनी मां से कहना कि बहुत अच्छा बनाया है अपना अपना नाम बताओ मैं शीतल हूँ मैं दिपिका हूँ टीचर मैं फराना हूँ मैं मेरा नम शीका और मैं चित्रा हूँ मैं मैं गीता रानी सिर्फ गीता कहूँ ना दोस्तों को नाम से बुला सकते हैं लेकिन ध्यान रहे कि हमारी दोस्ती ज्यादा ना हो खाना ख़़व अरे टीचर आ गई अरे भाग अरे भाग नहीं तो पोट मारेगी अरे संबल के क्यों भाग रहे थे अब उठो आराम से अरे ये बुरी नहीं अच्छी है और सुन्दर भी है मुझे देखकर भागे क्यों मैं क्या तुम्हें चुड़ैल जैसे दिखती हूं अगर कुछ गलत नहीं किया तो कभी भी किसी से मड़ डर ना समझ गये ना हूं कौन से क्लास में हो सेकंड क्लास हूं नाम क्या है शाम शाम हूं जो किस्तम है मुझे तुम्हारे इस प्यार की कि कि तुम मेरी रिंदगी की परी हो सिर्फ दिन और तारीख बदलते हैं पेपर की न्यूज देखकर लगता है पिछले दिन की ही जैरॉक्स कॉपी है कॉफी मांगने के बाद कहां गायब हो गए थे मैं बाहर गया था केबल और न्यूस पेपर वाले का नंबर लेने के लिए तुम बताओ आज स्कूल कैसा रहा अच्छा रहा लेकिन मैंने कुछ औरी सोना है लोगों ने बताया कि यहां बहुत क्राइम होता है हर महीने कम से क अगर टीचे थोड़ी ज्यादा मेहनत करें तो पुलिस की महनत कम हो सकती है सही का तुमने बात करने में तुम्हें कोई भी अरा नहीं सकता कॉफी टेबल पर है मैं पीलूंगा बिटा बच्ची का अटमिशन हो गया ना तो फिर आपको स्कूल जाने के क्या ज़रूरत है मैंने वहाँ नहीं नौकरी जोइन किया क्या कहा ऐसे स्कूल में नौकरी क्या सी नौकरी ओहो अच्छा आप वहाँ पे क्लर्क हैं क्या चलो तब तो ठीक है मुझे लगा आपने वहाँ पे टीचर की नौकरी तो नहीं जोइन कर ली एक खास बताओ मैडम इस देश के पिछले रहने की सबसे बड़ी वजा है यहां के टीचर वह अपने बच्चों को यह कभी नहीं सिखाते हैं कि घूस लेना एक क्राइम है आपको क्या लगता है मैडम यह स्कूल में बच्चों और भूस लेने के लिए आते हैं मैडम अगर सरकार उनकी सेलरी आधी करते तो बहुत सारे टीचर भाग जाएंगे वैसे भी यह टीचर लोग कौन सा स्कूल में पढ़ाने के लिए आते हैं क्या सोच रही है मैडम मैडम अगर आप चाहें तो मैं रोज आपको ड्रॉब और पिक अप कर सकता हूं का यह लो अपने पैस जी जी नमस्ते मैडम अप सुशिला टीचर है ना हां मैडम आप मुझे जानती है मैंने आपके बार में काफी सुना है आपसे कहा गया था कि आपका प्रमोशन तभी होगा जब आप ट्रांसफर लेंगी लेकिन आपने मना कर दि है आशिरवादी जी आरे इसकी क्या ज़रोद थे ठीक है बिटा है कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अलोफ यू गुद मॉनी सुभा की प्रार्तना का नया फॉर्मिट है जैसे घंटी बजेगी पांच मिनिट के अंदर सभी लोग ग्राउंड में जमा हो जाएंगे एक गान पर आप सब को दान्स करना होगा अगर टीचर्स चाहें तो वो भी डान्स कर सकते हैं इसे कहते हैं वाम अप सॉंग प्ले अपसे संडे को भी स्कूल खुला रहेगा ज़रूरी नहीं कि आप सभी स्कूल आएं लेकिन मैं रोज आउंगी अगर आपने कोई टैलेंट है जैसे सिंगिंग डान्सिंग या फिर कुछ और उस बारे में आपको अगर कुछ कहना हो तो लिखकर उस बॉक्स में डाल सकते हैं इसका नाम है संडे बॉक्स हम मिलकर इसे सलिप्रेट करेंगे हर रोज किसी एक टीचर पर स्कूल की गारी चलाओ गोड़ मॉनिंग सर अहां सर वेलम पट्टी में हमने जो नया स्कूल खुला है ना वहां के गवर्मेंट स्कूल में यह टीचर है इन्होंने वहां के 12 तेज बच्चों का एडमिशन हमारे स्कूल में करवाया यह उसका कमिशन लेने के लिए आए बहुत अच्छा इनको 15 प ठीक है सर आप यहीं रुकिया बुड़ मॉनिक सर अगर अगर इस अगर आज नहीं आवाज सुनाई दे रही थी जरा पता लगा हो कौन है वो ठीक है सर सुनो किसी और को मत भेजना तुम खुद बहां जाना ठीक है सर कौन है वो वो जो आ रहा थे ना वही बहार से आकर इतनी अकड़ दिखा रही है अरे मेडाम तुम यहां के नहीं प्रिंसिपल हो मैं तुम से मिलने नहीं आऊंगा तो मेरे बेटे को अंदर नहीं आने दोंगी जानती हो मैं कर दोंदे नहीं नहीं मैं यहां का ML हूँ मेरा बेटा यहां इसलिए पढ़ता है क्योंकि वो आजादी के साथ जीना चाहता है वो अपनी मर्जी का मालिक है मैं उसे टेंशन बिल्कुल नहीं देता तों कौन होती हो सवाल पूछने माली आजादी का कभी भी फाइदा नहीं उठाना चाहिए आज अजादी के कद्र करनी चाहिए क्या कहा समझा नहीं आपके बेटे के कोई घलती नहीं जिसका बाप नालायक हो वो क्या करेगा जो करना है मैं करूगी आप जाओ यहां से ए गिस से पंगा ले रही हो यह मेरा इलाखा है यह मेरा स्कूल है निकलवा दूगा तुमें यहां बिलकुल ज़रुवत नहीं है, चलो. Zero. तुम इसी काबिल हो. बिलकुल सही कहा हमेने. तुम एक Zero हो. तुमने अपने पापा के नाम के अलावा कभी कुछ हासिल किया है? कभी टॉप किया है तुमने? कभी किसी कामपिटिशन में कोई इनाम जईता है? तुम तभी हीरो बनोगे जब अपने पापा के नाम के अलावा कुछ कर पाओगे वना जीरो ही रहोगे हिम्मत है तो कुछ करके दिखाओ जब कुछ करके दिखाओगे तो फक्र होगा तुम पर और अगर नहीं कर सकते तो निकल जाओ यहां से बाहर एए एक दिन में वो ओरत इतनी मशूर हो गई मैडम कौन सी ओरत वो ही ओरत जो आपके स्कूल में नई प्रिंस्पल बनकर आई है सुना है बहुत अकडू है एक ही दिन में सब की हालत खराब कर दी अपोजीशन पार्टी के एमेले का बेटा भी इसी स्कूल में पढ़ता है मैडम एमेले अपने बेटे के लिए प्रिंस्पल को समझाने गया प्रिंस्पल ने उल्टा उसे ही समझा दिया प्रिंस्पल की अभी नई-नई नवकरी है न बात में देखिए आगे-ागे क्या होता है वो भी उन सब के जैसी हो जाईगी मैं सही कह रहा हूँ अब बताओ भाई ये भी कोई बात हुई नहीं प्रिंस्पल ने बच्चों के माबाप को मिलने के लिए बुलाया है वालतू का समय पर बात कर रही है अरे देख देख कैसे पुलीस वाली की तरह चल रहे हैं सब लोग आगे बैठो बैठो आप सब लोग शांती से बैठिए प्लीज नमस्कार मैं स्कूल की नई प्रिंसिपल रात को पिच्चर देखने चलेंगे अरे कोई चिंता की बात नहीं है पैसे हैं मैं जानती हूँ आप में से बहुत से लोगों का इस स्कूल के साथ एक अलग सा लगाओ है जो लोग यहां पर पढ़े हैं क्या वो मुझे बता सकते हैं कि तब से लेकर आज तक यहां क्या बद्ला हुआ है कुछ नहीं बद्ला मैम, सब पहले जैसा ही है , तो इसका जिम्मeदार कौन है, पीअ मेलcenter और एक है कोई काम करते, इसके अलावा यहाँ के ओफिस्टर्स यहां की प्रोब्लम्स के वारे में ऊपा रिपोर्ट नहीं देते, मैडम। वहाँ। इसके अलवा। यहां की सर्कार और सिस्टम कुछ नहीं करती, मैडम। आपने क्या किया? जिस स्कूल में आपने पढ़ाय की, उसके लिए आपने क्या किया शहर के मंदीरों को हम कलर करते हैं, उन्हें चमकाते हैं सरकार तो मंदीरों की कोई मदद नहीं करती, हम लोग यह करते हैं वाद तो सही है, ठीक है रही है यह स्कूल वर मंदीर अलग होते है स्कूल तो उससे भी पवित्र है, गुरुखा दर्जा भगवान से बड़ा होता है, मंदिरों के लिए लोग दिल खोल कर दान करते हैं, स्कूल के लिए दान क्यों नहीं कर सकते हैं, अगर आप लोग मंदिर के अलावा भी कुछ चीसों के लिए आगे आएं, तो बदलाव सिर्फ स्कूल ही नहीं, यहां के टॉयलेट्स भी चमकाने होंगे, यह भावना दिल से आनी चाहिए, जिन मजदूरों के बच्चे यहां पढ़ते हैं, उनसे भी कह रही हूँ, बच्चों को मजदूर नहीं बनाना, तो आगे आओ, उन बच्चों के लिए, हमारा साथ दो, तब ही, आपके बच्चिया आगे बढ़ेंगे, अलो, अलो, आप बोलिये, मैं पुधूर के स्कूल की प्रिंसिपल बोल भी, पिछले चार सालों से स्कूल में फंड का इस्तमाल हो रहा है, लेकिन यहां कोई बदलाब नहीं है, आप कल से ही यहां काम शुरू करवाएए, और अगर नहीं हुआ, तो पूरे स्कूल को लेकर पी डव्यूडी के आफिस पहुच जाओंगी, क्या कर रहा है, अध्या हो गया है, अरे सार, वो प्रश उटागे देतो था, या सार, आप देतो ना भाई, उसने बहुत कुछ कर दिया, आप ठीक है रहें, उसने एंट्रेंस का बोर्ट भी बदल दिया, हम छे मेने बाद एडमिशन शुरू कर रहे हैं न, हाँ सर, ठीक है, एक बड़ा सा बैनर बनवाओ, और स्कूल के मेन गेट पर लगवा दो, जब भी वहाँ से कोई कुजरेगा, तो हमारे स्कूल के बारे में सोचेगा, उस एड़ोटेस्मेंट को देखने के बाद, सब अपने बच्चों को एडमिशन यहां करवाएंगे, इसमें वो कुछ नहीं करवाएगी, ठीक है सर, बच्चों, मेरी बात सुनो, M, Is, Are, Was, Were, Shall, Be, Will, Be, यह 12 फोर्म्स हैं, यही इंगलिश स्पीकिंग का फॉर्मूला है, सर, मैनम, मैं तीन सवाल कर सकती हूँ आपसे, हाँ, हाँ, पूछे रहा, मैडम, Is this the easy formula to speak English? जी हाँ, मैडम, यही तो grammar है, यही तो grammar है, Why don't you talk in English? मैं पढ़ सकता हूँ, मैं लिख भी सकता हूँ, मैं लेकिन इंगलिश बोलने में थोड़ी दिक्कत होती है, मैडम, चालीस दिन में एक घंटे के क्लास करके, अब आसानी से इंगलिश बोलना सीख सकते हैं, लेकिन यहाँ, बारा साल पढ़ने के बावजूद भी बच्चे अच्छी इंगलिश नहीं बोल पाते, डर लगता है उन्हें, वज़े, क्योंकि इंगलिश बढ़ाने वाले टीचर सी इंगलिश में बात नहीं कर सकते, तीस दिन का टाइम है आपके पास, अगर इंगलिश में बात करना नहीं सीख पाए, तो आपकी क्वालिटी चेक का ओर्डर देना पड़ेगा, समझ रहे न आप, अगर नहीं समझे तो रूल्स बुक पढ़िये, मैं तीन सवाल कर सकती हैं सर, जरूर मैडम, मैट्स में क्या-क्या चीज़े जरूरी है, जोड़ना, घटाना, भाग, गुना, बस इतना ही तो है, इसके अलावा, इसके अलावा, मैट्स के बिना कम्प्यूटर नहीं बलते, रॉकिट लॉंच नहीं हो सकते, यहां तक कि घड़ी की सुई, उसी के हिसाब से चलती है, मैट्स के बिना साइंस नहीं हो सकता, पहले आप खुद सीखिए, उसके बाद बच्चों को बढ़ाईगे, एक महिना, अगर टीचर्स खुद को अपडेट नहीं कर सकते, तो स्टुदेंट्स को अपडेट कैसे कर पाएंगे, आप बुद को पढ़कर एक्सपरिमेंट नहीं कर सकते, तो आप बच्चों को साइंटिस्ट कैसे बनाएंगे, तो जाकर अपनी इडली पकाना, मेरा तिमाग बतपका, मा, क्या टीचर ने आपको होमबग करने कले दिया है? मुँ बंकर और अपनी पढ़ाई कर, अब ये भी प्रिंसिपल की तरह बाद करने लगी, पढ़िये पापा, बहार जाओ, ठीक है, पानी O2H होता है, या H2O होता है, स्कूल में तो पड़ा था, भी याद नहीं आ रहा है, H2O, O2H, लगता है, इसे पाइल्स की दिकत है, इसलिए बैट नहीं रहा, अरे तुम खाना क्यों नहीं खा रहे हो, भूख नहीं लगी क्या, O2H, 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 एक मिन रुको, बेट खराब है क्या, उस औरत में दिमाग खराब कर रखा है, हम सबको जानबूच कर टॉच्व करती है, मज़े तो हम PT टीचर के है, ग्राउन में चेक करने नहीं आती न, अगला नमबर ते रही होगा, साफ है यह मेरा याद रखना, तुन मॉनिंग, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ, बैट बॉल उदह रखो, और लाइन से खड़े हो ज़व, जल्दी जल्दी जल्दी, 1, 2, मेरे मटर के दाने, 4, मेरे मटर के दाने, 4, मेरे मटर के दाने, 5, 6, इसके बाब क्या कहुँगा, 1, 1, Good morning madam, मैं पीटी करवा रहा हूं, अपनी ड्यूटी कर रहा हूं, और मैं ड्यूटी के वक्त किसी से बात नहीं करता, पहले ड्यूटी, 1, 1, 2, मतलब साल भर में 60 पेड़, तो इतना ही सिखाते हैं आप इने, इंडिविजूल गेम्स, क्या इनों ने आपको टीम स्पोर्ट्स लेवल पर एक्जामिन किया? नाइश! चुप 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 रहा हूं तो फिर यहां पीटी टीचर की क्या जरूरत है? आपको इनमें कॉंपिटिशन करवाना चाहिए जीत उसी की होती है जो रेस में दोड़ता है जो नहीं दोड़ेगा वो जीतिगा कैसे? किसानों के बच्चों में बहुत स्टैमिना होता है वो माश्यल आर्ट्स और इस तरह की कई चीज़े कर सकते हैं पहले इनके खूबियों का पता लगाईए आप सही कह रही है गाउं की बच्चों का टेलेंट बहार आएगा तब ये इंटरनेशनल लेवल पर जा सकते हैं जी बिल्कुल सही कहा मैडम ये सब आपको करना है और एक सवाल पुछो आपसे ओलमपिक्स में कितने गेम्स होते हैं? मैडम, मैं एक मेने में सब सीख लूँगा और मैं इन सब को पीटे उशा बनाऊंगा मैं इन्हें जरूर सिखाऊंगा आप जो मुझे कहेंगी मैं वैसा ही करूँगा प्लीज मुझे मेमो मत दीजेगा मैंने बहुत सारे लोन ले रखे हैं अगर नौकरी बिचानी है तो परफॉर्मेंस दिखाईए परफॉर्मेंस मेरी बीवी को भी यही परेशानी है उस प्रिंसिपल को वहां से ट्रांसफर करवाना ही पड़ेगा देखिये सर अभी उसे जोइन किये दो ही महने हुए हैं तो उसका ट्रांसफर कैसे कर सकते हैं? और रही मंत्री जी की बात तो वो तो आपके पहचान के हैं उनसे बोलिये ना इतनी छोटी सी बात के लिए मैं रही बोलूँगा मैं आप पोजिशिन में हूँ वो रूलिंग पार्टी में एक काम कीजे आप खुच जाकर उनसे मिल लीजे अच्छा तो तुम चार्जों मैं सुझा के मिलू मैं उससे रिक्वेस्ट नहीं करने वाला कोई और तरीक है तो बताओ अगर ऐसा है तो ट्रांस्वर करना बहुत मुश्किल होगा मेरे लिए उसे सस्पेंडी करवा दो आते कातम हो जाएगा पहले तो मुझे देखकर सड़ा हुआ मूँ बना दी थी अब कैसे मुश्कुरा रही है बढ़ियो बढ़ियो समझ नहीं आता कि इतनी कम उम्र में ये प्रिंसिपल कैसे बन गई डिस्ट्रिक आफिस से पता चला कि इसकी डारेट पोस्टिंग होई है हमें तो इस बारे में पता ही नहीं था जरूर कुछ गड़बढ़ा है मैं इसे डारेक कोट में खीचूंगा सर मेरी बात पे यकीन नहीं हो रहा है क्या वो मेरे सामने घुटने टेकेगी सर अब सस्पेंड हो चुके हैं क्या बोला हाँ सर तुझे लगता है तो यह की भारा नहीं है क्या देखें यह बहुत ज्यात्ती हो रही है मेरे साथ मुझे सस्पेंड करने से पहले कम से कम आपको मुझे नोटिस दनी चाहिए थी ना सस्पेंड करने का पावर सिर्फ सीओ के पास है हम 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 हो सकता है या फिर किसी स्टूडंट ने किया हो जुसे जाती के नाम पर आपने भड़काने की कोशिश की हो या किसी लड़की ने या फिर किसी टीचर ने जो आपसे परिशान हो चीकी हो आपके खिलाफ कम्प्लेन करने के तो कई सारे कारण हो सकते हैं चले कारण मैं ही बता देती हूँ लेकिन नहीं क्योंकि आपकी दो बेटिया है मैं नहीं चाहती आपकी वज़े से वो शर्मिन्दा हो अगर आपको लगता है कि आप मेरे खिलाफ हैं इसलिए मैंने ये काम किया है तो आप गलत हैं आप ke YouTuber इसकूल में बहुत जादा ही रभ्र मी बढ़ गई है सच में बहुत जादा घरमी लगती है गर्मी कि वजह आपकी बेटी है अच्छा वह बस अप्ना काम करती और बडलने में उसके पैसे लेती है वो देखो आ गई मैं बात करता हूं अब आप जाहिए ठीक अचार नमस्ते मेंडम चलो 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 बेटा ये न्यूस प्रिपर देखो ये जो इसमें लड़का है वो क्या तुम्हारे स्कूल में पढ़ता था पांडी अमल कवीता करपगम मुरुगेशन मुथुमारी पजनी सामी प्रिछले साल नाइंथ में आपने 82 बच्चों को फेल किया क्या आप जानते हूं में से कितने बच्चे इस साल भी यहां पढ़ रहे हैं 10th क्लास का अच्छा रजल्ट पाने के लिए हम 9th क्लास में थोड़ी सक्ती करते हैं यही तो प्रोसीजर है मेरा सवाल है कि उन में से कितने बच्चे आज भी स्कूल में पढ़ रहे हैं यह हमें कैसे पता चलेगा लगता है जमेला खड़ा करने वाली है 28 बच्चे, 54 बच्चों ने स्कूल में आना बंद किया इसका मतलब यह है कि इन सारे बच्चों की जिंदगी आप लोगों ने बरबात कर दी क्या आप लोग जानते भी हैं कि इस वक्त ये सारे बच्चे क्या कर रहे होंगे इन में से कुछ बच्चे मजदूर बन चुके होंगे और कुछ तो क्रिमिनल तो क्या हम बच्चों को क्रिमिनल्स और मजदूर बनाने के लिए स्कूल चला रहे हैं काबिल लाईए तो फेल तो करना ही पड़ेगा ना फिर तो टीचर्स के भी एक्जाम्स होंगे देखते हैं कि आप में से कितने टीचर्स बनने के लायक हैं और जो लायक नहीं होंगे उन्हें निकाल दिया जाएगा अगर इन बच्चों ने आपके खिलाफ केस फाइल कर दिया कि आप लोगोंने उनके साथ ज्यात्ती की है तो आप लोगों की बाकी जिंदगी जील में कटेगी क्या आप ऐसे बच्चों को एक मौका और नहीं दे सकते थे हम उन्हें हाइर सेकूनरी पास होने के बाद ही फिर से स्कूल आने के लिए कहते हैं हाइ स्कूल में फेल होना कोई बड़ी बात नहीं है फिर नाइन्थ स्टेंडर में फेल होना बड़ी बात कैसे हो सकती है मैं अब भी कहती हूँ वो सारे बच्चे पास हो सकते हैं देख तो यहाँ पर टीचर्स बहुत कम है और उन जाहिल बच्चों को आखिर कैसे पढ़ाएं उन्हें जाहिल मत कई यह जाहिल तो आप हैं सिर्फ आप लोग हेल्दी लोगों को डॉक्टर की जरूरत नहीं पड़ती अगर आप सिर्फ स्मार्ट बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं तो आप टीचर कहलाने के लाइक नहीं मैं PTF1 से और टीचर पला लोगी और अगर बात नहीं बनी तो वॉलिंटियस बलाऊंगी मैडम पिछले साल रिजल्ट को सी योर डीओ ने साइन किया था अब यह कैसे होगा मैडम यह कैसे होगा यह देखना मेरा काम है उन बयासी बच्चों की सिम्मेदारी मैं लेती हूँ अगर कोई इश्यू हुआ तो मैं देखनोंगी क्या कर रहा है तू हाथ में जान नहीं है क्या जोर से मारना इसे ढंग से रखना हाँ ठीक है भाई जड़ा एक मिनेट रूपना सुनो बेन तुमारा नाम मुतुमारी है अहाँ सर प्रिंसपल सहीबा ने तुम्हें पास कर दिया है तुम दसमी में चले गए तुम हाथ दो कर चलो जल्दी चलो अभी तुरंट बुलाया है तुम्हे अरे जाओ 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 इस बार अच्छे से पढ़ाई कर रहा हाँ तुम लोग 9th क्लास पास कर चुके ऐसा प्रिंसपल में ने काया है अब तुम 10 पर आगए हो तुम्हारा अगला लेसन होगा शोर सॉल्ट के बारे में शोर सॉल्ट दो तरह के होते हैं सी शॉल्ट और उशर सॉल्ट यह ओर वी था जो प्रिंस को तूसी अब यह ओर वीको मेला दिये 18 नमबर मकान, यही है ना हान, यही है सर हमने कोई गलत काम नहीं किया है हमें क्यों infinite creeping सक्षा dabei है यह लड़का साथ भी कक्षा में है हा शर एक महने से राए मेरी कमाई से खर्चा नहीं चल 경우 नहीं में चल रहा था इसलिए इस नियम हो गया है अगर बच्चे के माबाप ऐसा नहीं करते हैं तो उन्हें अरेस्ट किया जाएगा इनकी प्रिंसिपल ने हमें कंप्लेंट की है बताईए क्या करें कल से इसी मैं स्कूल भेजूंगी सर ठीक है, कल से भेज देना सुश्मा भरी थी, मन भरी थी, लाख मोती जड़ी थी, राजा जी के बाग में दोशाला ओड़े खड़ी थी ते भाप में से खोड़ी थी, बाह अोँ लड़े पोपन कि अज़ा, चाटक रूखा, सभावा दम पूरियू भाज़ ए उपर उप पूराशी काटने तरही ए, तरहीज भी देर! कि लाइ है उपने सुनिम्लेटेद के अज़ी में नालेता हूं बुट बूर्म झेटर, बुट आठ टेटीट्टेदा आप गीता टीचर हैं? जी हां. जरा एक मिनिट. ये टमाटर आप लोगों के लिए नहीं है. क्या है ना टीचर? मैंने सोचा नहीं था कि मेरा बेटा एक्जाम पास कर लेगा. आपने तो इसे नाइट पे पास कर दिया. ये टमाटर एक दिन में खराब हो जाएंगे. तो ये मैं आपको नहीं देना चाहता. अच्छा. तो ये किसी और को देना ठीक रहेगा? इने बेज कर मैं मैडम पचास रुपर कमाता. लेकिन आप नहीं कमाऊंगा. ए मुनु स्वामी, ताजा टमाटर है क्या? इसे भूल जाते हैं, वो हमारा कुछ नहीं भीगाड़ पाएगी. वो सिर्फ एक स्कूल के लिए नहीं, बलके उन सभी प्राइवेट स्कूलों के खिलाफ काम कर रही है. जिसमें अमीरों के बच्चे पढ़ते हैं, लाखों खर्च करते हैं एडमिशन के लिए. लाखों की डोनेशन के साथ लाइन में खड़े रहते हैं, जानते हो क्यों? बच्चो को पढ़ाने के लिए नहीं, शान दिखाने के लिए. अगर उसने सब को जागरूप कर दिया, तो हमें अपने स्कूल बंद करने पढ़ेंगे. नमस्कार, आप जानती हो ना मैं कहो ना? अच्छी तरह से जानती है ये, ये लो बटे चाए पियो. मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि मैंने आपको ना पैचानने की भूल कैसे कर दी. मैमान की बेज़ती करना अच्छी बात नहीं होती. इसलिए आप यहाँ खड़े हैं. आप चपन भोग का बैनर लगा कर भूखे को दावत खिलाने का लालच दे रहें? वो भी ऐसे स्कूल के सामने जाए गरीबों के बच्चे आते हैं. एसी रूम्स और शांदार कमरे दिखा कर, आप उनका मजाक उड़ा रहें. आपने समझ क्या रखा हैं. हम बैनर लगाएंगे. आप सवाल करने वाले कौन होते हैं. तुम मुझे मेरे ही घर में धमके देने की कोशिश कर रहे हूँ. एए! तुम अपने काम से काम रखो. ये अपने काम से काम रखे. अगर तुमने गड़बर करने की कोशिश की, तो ये तुम्हारा जीना मुश्किल कर देगी. अप जा सकते हो? ठीक है. मैं अपने काम से काम रखोंगा. मैं चलता हूँ, टीचर. अपने काम से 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 सुनिये, चाहे कॉफी तो मंगवाईये मेडम सरकार की तरफ से मुझे इसके लिए पैसे नहीं मिलते अगर ज़रूरी है तो अपने पैसे सपिलाती हूँ रहने दीजिये इंस्पेक्शन के लिए आये हैं, हमारे साथ आये आप बिना बताया आये हैं देखे, मुझे कुछ काम है, स्कूल में पढ़ाई चल रही है, आप इंस्पेक्शन कर सकते हैं चित्रा क्या हुआ गीता? आज का प्रिंसिपल कौन है? कयाल बिजी टीचर जाओ उने बुलाओ ओके गीता अब चेक कर सकते हैं, वो आपके साथ जाएगी अब चेक्शन कर सकते हैं बॉर्निंग साथ नमस्ते सर्थ नमस्ते कैल भी मैं ही हूँ ओ, आज की प्रिंसिपल? यस सर्थ चलिये मेरे साथ चलो, प्रिंसिपल की कंपलेंट क्लेक्टर को करते हैं तो कंपलेंट में कहेगा क्या पहले हम कुर्सी तोड़ते थे और अब वो कहती है काम करो या फिर वो टॉफी चूसने नहीं देती बैरतर होगा अपने काम पर ध्यान दे लड़किया लड़किया अला कलर लाइन में खड़े हो जाओ चलो, जल्दी कर आओ रुकिया कली मुथो इदर आओ कहा ना इदर आओ जल्दी करो कहा जाना है तुम्हें दिल्ली जाओंगा मैडम हाथ आगे कर कैसे जाने वाले हो एरोप्लेन से अच्छा जाओ अरे तुम तो चंदी गड़ में रुक गए जड़ी मुझे दो अब किसकी पारी पुत लक्ष्णी तुम इधरा तुम कहा जा रही हो मैं ट्रेन से जाओंगे टीचर ये लो चड़ी जाओ लड़किया जीतने वाली है तालियो बचाओ उसके लिए अगली जगा विशा का पटेनम है तुम जहास से जाओ टीचर कलेक्टर साब आए नमस्ति सर ये लो टीचर अरे रहने दीजे आप बैठिये प्लीज बैठिये न आप बैठिये जाए जाए प्लीज आप बैठिये प्लीज बैठिये प्लीज आप बैठिये पढ़ाई प्लीज बैठिये जी सर अब बैठिये पढ़ाई प्लीज बैठिये जी सर अब लोग य कि एक लंबी लिस्ट आई है डिपार्टमेंट आपको सस्पेंड करना चाहता है बड़े ओफिसर्स के मेंसेज आए इसलिए मुझे खोद आना पड़ा अब फाइल चेक करना चाहते हैं मैं मंगवा दूं रहने दीजिए शुरू के दिनों में मैं भी आप ही की तरह था इसलि यह मेरी बहुत ट्रांसफर सुनी है अब ठक गया हूं लंच करना चाहेंगे जिसके पैसे मुझे अपनी ही जेब से देने पड़ेंगे रहने दीजिए मेरा टिफिन है कि अपना खयाल रखेगा कि अपनी देखा उस औरत में कितनी अकड़े है हाहा देखना तब ही तो वार्निंग देराया हूं ही है मुझे लगा था ऐस साल में स्कूल का प्रेशिपल मन जाओगा श्कूल का प्रेंसिपल मन कर मुझे कितनी freezer हो ती पुरे एक एक साल मैंने कोशिश की कि यहां कोई प्रिंसिपल ना आये लेकिन इस और ने यहां आकर मेरे सपनों को चक्ना चूर कर दी आप तो मेरी नौकरी भी खत्रे में हैं कि बहुत दिनों से मैं यह सब सुन रहा हूं हमारे सथ ऐसा कैसे हो सकता वह अपनी शहर में नहीं बाट चूप नहीं बैठ सकता उसको सबक सिखाने पड़ेगा कि कैसे शर्मा रही है हां मैंने से कहा था मेरे पास आकर बैट जानेकर यह उसके पास आकर बैट गई किस बाट भी थी हसी आ रही है बस ऐसे ही गीता क्यों हस रहते इतना कि एक तू बताना आप हमारी दोस्त है टीचर नहीं सही न हां कहेंगी तभी बताओंगी टीक है बताओ मुझे एक लड़का है जो हमारी बस में स्कूल आता है वो इसे देखकर हमेशा मुस्कुराता रहता है तो उसका मुस्कुराना तुम्हें कैसा लगता है अब देखो ये भी मुस्कुरा रही है गीता दिल में अजीब सी गुद्गुदी होती होगी न, भूख नहीं लगती, पढ़ाई में मन नहीं लगता, बिनावजे मुस्कुराती रहती हो तुम्हारी उम्र में यह आम बात है, जिन्दगी एक खुबसूरत सफर है, समझे? यह सब तो होता रहेगा लेकिन खुद को संभालो, इस तरह की चीज़ों को नजर अंदास करके आगे बढ़ना बहुत जरूरी है, तब ही कुछ बन पाओगी, अगर रुक गई, तो जिन्दगी का सफर खत्म हो जाएगा, अगर छोटी-छोटी सोने के टुकणों को नजर अं बढ़ाओ, तभी तरक्की मिलेगी, समझी फराना, ठीक है, कल से मैं दूसरी बस में जाओंगी, पाप्रे, प्रग वाले कुटे फिर से आगे, अब हम क्या करेंगे? सब बाहर निकलो, जाओ, सुना नहीं, तुने बच्चों को भेजने से मना कैसे किया, वो भी हमारे इलाके में, क्यों, तु कोई महरानी है, हाँ, होई, दर्वासा बंद कर, ठीक है भाई, इसे बताना पड़ेगा कि डर क्या चीज है, अदमी हो या और, जो भी हमारे खिलाफ खड़ा होता है, वो हमें जिंदगी बर नहीं बोलता, होई, इसका थोबडा बिगाड़, हुआ हुआ यह हुआ अब तो दर्वाजा खुलेगा खुलेगा जल्दी खुलो सॉरी मेडव अरे चादी किसके पास है मेरी पास है जल्दी दर्वाजा कुल बहुत श्रॉंग औरत है बार बार के थोबड़ा बिगाड़ दिया बहुत बारा उसने पूरा मूझ सुझा दिया इसे भी प्लीट दिया CEO ने बताया कि कलेक्टर भी उसके साथ है तुमको यसी केम खेलो के पूरा शहर उसके खेलाफ हो जाए बाकी मैं समाल लूँगा तुम ये काम कर पाओगे मैं कर लूँगा सर बेटा मैंने लंच में बाहर बिरियानी खाली थी मुझे पता ही नहीं था कि तुमने मेरे लिए लंच बनाया होगा पुरा मत मनना तुमने तो खाना खाली है ना ठीक है अब अपने आके बंद करो आके बंद की न, अब जोर से सास लो, अब ठीक है, ओके, भाई बिटा, ठीक है डाड, ज्यादा घूमिये मन घर जाकर आराम कीची, अन्दर आओ, आज मेरे घर पे मिठाई बनी थी, थैंक यू, कैसा लगा, मैडामं, क्या, मेरे दोस्तने कहा था, के अगर आप ये मिठाई खा लेंगी, तो आप मुझसे शादी करेंगी, इसलिए मैने अपको मिठाई कि लाई, आप νे खा लिया न, आपको मिठाई करने पड़ेगी, ठीक है, मैं शादी करूगी, लेकिन तुम्हीं इंतिसार करना होगा, पहले तुम बड़े हो जाओ, ठीक है? ठीक है, लेकिन ये बात सिर्फ तुम्हारे और मेरे बीच रहनी चाहिए, मैं किसी सरे एका होगा, बहुत अच्छे, चाहिए, टामाद से रुकरा रॉप जाओ, उच्छो जाओ, आप इन बच्छों को रोपते क्यों नहीं? अम इस बचले में क्यों पड़े मैड़म आप जगडा रोकने सित्ता दर क्यों रहे हैं अच्छा होगा आप इस में ना पड़े, बेवकुफु। में बकुफ, फांत करोगे सब, याने कहा रूच्छाओ, मर्य अप्पा, एई, क्या होगे सबको, stop, stop it, एई, रुको, क्या कर रहे हो, जाए, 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 क्या हो रहा है इन लोगों ने हमारे दोस्त को मारा है टीचर हम लोग ऐसे शांत नहीं बैठने वाले हम लोग इनको मारेंगे क्या कहना चाहती हो तो हमारी जानी हमारे लोग एक घंटे के अंदर इन लड़कों के हाथ से धागे निकाल कर जला दो मैडम ऐसा पंगा मत लीजिए ये बहुत ही सेंसिटी मामला है हम यहां दूसरे शहरों से काम करने आये हैं इसमें उलजकर हम जान जोखी में नहीं डाल सकते हैं जाईए और अपनी मा के पल्लों में छु काई नहीं मैंने जैसा सोचा था बिल्कुल वैसा ही हुआ देखो वह में किस पचड़े में खीच ले आई है अब हम इस हौरत को स्कूल में एक कतब भी नहीं रखने देंगे मैं आपको एक बात बताओं मैडम उस प्रिंस्पल ने बच्चों के हाँ से कास्ट बेंड को हटा कर जलाया है ना उससे जादपात को मानने वाले लोग बहुत ही जादा गुस्य में है मैडम जादपात समास से खतम नहीं होगा इसी लिए तो बस सर्टिविकट से पहले कास सर्टिविकट दिया जाता है दूसरे देशों के लोग आज चांद पर पहुंच चुके हैं और हमारे यहां के लोग आज भी जादपात के नाम पर लड़ते ही रहते हैं और हमारे यह नेता लोग हमेशा एक दूसरे को लड़बाते रहते हैं और उन पर राज करते हैं क्या आप ही हैं प्रिंसिपल गीता रानी जी? हाँ मैं हूँ इस सिच्वेशन को हैंडल करने के लिए हमारे सेनियर आफिसे सा रहे हैं इसलिए फिलालाब स्कूल के अंदर तो नहीं जा सकती वो मेरे खिलाफ नारे लगा रहे हैं मैं ही उन से बात परूँ लेकिन अगर कुछ गलत हुआ तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? उसकी जिम्मेदारी मेरी होगी भाया पैसे इसलिए पहले मेरी बास सुनिए आप लोग चुहते हैं कि मैं चली जाओ तो मैं अभी रिसायन करके चली जाओंगी अब खुश में जा रही हूँ लेकिन आप लोगों से तीन सवाल कर सकती हूँ लोग फस गया सारे क्या है तुम्हारे सवाल? पूछो पहले उन से सवाल करूँगी जो मुझे अच्छे लगते हैं जो अपने हक के लिए लड़ रहे हैं और खासकर उन लोगों से पुछूँगी जो मेरे खिलाफ खड़े हैं राजय सरकार का पिछले साल का बजट क्या था? एक लाग नबे करोर रुपे जिसमें से सतर हजार करोड सरकार सैलरी और पेंशन इन दो चीजों पर खर्च करती है जो पूरे बजट का 35% होता है अठारा लाग तो गवर्मेंट एंप्लोई हैं जिसमें टीचर्स भी हैं इसके बावजुद आप रोते रहते हैं किस तो विधायें कम हैं सैलरी कम है और कुछ टीचर्स तो बेकार की कंप्लेन करते हैं कि यह नहीं मिला वो नहीं मिला लेकिन एजुकिशन का स्तर कितना बुरा है स्टुडेंस को बेसिक चीजें नहीं मिलती उन्हें तो ठीक से पढ़ाय तक नहीं चाता सिस्टम में बतलाव जरूरी है लेकिन आप लोगों ने इसके खलाफ नारे बसी की है और हाँ नेता जी आपके जंडे तो पूरे शहर में हैं आपकी पार्टी के आफिस भी हर जगे पर हैं लेकिन इससे अच्छा तो यह होता कि आप लोगों की बेसिक जरूरतों को पूरा कर पाते लेकिन आप तो जाती के नाम पर लोगों को आपस में लड़वाते हैं और इसी से अपनी तीजोरी भरते हैं अपनी जादी वाले कितने लोगों का भला किя है आपने निताजी? आपकी जादी वालों को जितना रिजर्वेशन मिला है, उतने पैसो में तो कितने सारे बच्छे अच्चा एजूकेशन हासिल कर सकते हैं? इतना नहीं तो कम से कम बच्चों को अच्छी ट्रेनिंग दिलवाने के बारे में सोच लेते अपने गुंडों और चम्चों के अलावा किसका भला किया है आपने बताईए क्या कहना है तु मेरे खिलाब मेरे लोगों को भरकाना चाहती है एक सवाल और है मुझे तेरे किसी सावल का जवाब नहीं देना मैं तुझ जैसी अड़ों को जानता हूँ है चलो सब लोग नमस्ती क्या है दिमाग खराफ कर गया तुम हमेशा टीचर्स के खिलाफ रहती हो मैं स्टूडन्स के साथ हूँ अगर तुम लोगों ने अपना काम ठीक से नहीं किया तो सैलरी की बजाए तुम लोगों का नाम करप्ट लिस्ट में होगा अच्छी तरह से सुनो 38 टीचरों के बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं जर आपने हाथ उपर उठा कर बताओ कि कितने टीचरों के बच्चे गवर्मेंट स्कूल में पढ़ते हैं जब आपको यह खोद पर भरुसा नहीं तो दूसरों को कैसे होगा अब मैं अंदर जा रही हूँ जिसमें हिम्मत हो मेरे सामने आए वो बिना डरे हर चीज का सामना करती है कोई भी सवाल किया जाए पूरी ताकत से जवाब देती है और अब उसे पूरा शेहर जानने लगा है अगर हमने उसे नुक्सान पहुंचाया तो हमारी इमेज भी खराब हो जाएगी सोच समझ कर कुछ करना पड़ेगा क्या हुआ पहले बड़ा उचल रहे थे मैं तुम्हारे अंधर की धुक्त की सुन सकता हूँ वो मुझे भी बहुत कुछ सिखा रही है अब हमारा अगला हमला ऐसा हो कि वो जिन्दगी भर याद रखे लेकिन उसके लिए हमें उसका पूरा बैक्ग्राउंड अच्छी तरह से जानना होगा मुझे लगता है मैडम को पता चल गया कि इसमें तुम्हारा ही हाथ है हरीश तो अपनी नौकरी बचाने के चकर में कोट के चकर लगा रहा है और उसके बाद तुम्हारी नौकरी जाएगी परेड दाएं मुड़ेगा एक दो ती जाएग परेड अगे बदेगा बाएं मुड़ेगा एक दो ती जाएग परेड साउधान एक परेड साउधान एक परेड बाएं चलेगा बाएं मुड़ एक दो ती चाल एक परेड सावने को एक चल एक दो एक परेड को फिस्टाउब खाली एक दो अरे रंगना तुमार देख सामने क्या हो रहा है आयार क्या हो रहा है लाइन कट अरब आप कैसे हो अगर उससे बात करें तो वो सब कुछ बता देगा जाओ पूछ उससे अरे सिंग साब मेरी बात तो सुनिए ऐसे चल रहे हो जैसे डॉड रहे हो अब मैडम के साथ क्या बात कर रहे थे और यह मैडम आई कहां से है मैंनू हिंदी नहीं आंदी मैंनू पंजाबी नहीं आंदी है चाह उसे बुला कर आदा जिसे पंजाबी आती है अब यहां किसको पंजाबी आती होगी रिचाना पाजी किते हो तुसे कर रहें कर दोो कि अर्व करा देख अरा इंटाबी उसन में कइनल आर्मे में मिलिटरी एक बड़ी आफसर रह चुकी है मिलिटरी में हाँ जया हाँ हाँ देता हाँ देता भी चेता सलीट अटैक लडाइ में तीन चीज़े होती है आक्रमन, आत्मारक्षा और असफलता ये तीनो ऊवाज़ेश के लोग करने से हम आगे बढ़ते है आत्मारक्षा से हमारा बल बढ़ता है और हार से हमारा नवीनी करण होता है इससे हमें नया रास्ता मिलता है समझ गए रिलीव होना क्यों चाहती हो क्योंकि अब मैं छोड़ सकती ये सब नॉंसेंस मुझे मत बताओ तुम इतनी काबिल हो कि हाइस्ट रैंक तक पहुँच सकती हो मुझे गर्व है कि मैंने मिलेटरी में काम किया लेकिन अब मुझे यहां से चाना होगा तुमारी कैटेगरी के हिसाब से तुम तैसिलदार डेप्यूटी कलेक्टर कोई भी पोस्ट जॉइन कर सकती हो फिर ये स्कूल में प्रिंसिपल मनने की जिर्द किसलिए है तुम्हें तो मिलेटरी स्कूल में प्रमोशन भी मिला था वो सब तो ठीक है कोईमतूर या मदुराई जैसे बड़े शहर को छोड़कर दूर दराज बसे किसी छोटे से शहर में जाने का फैसला क्यों किया मुझे वहीं होना जाहिए सर ओके लगता है तुमने पहले से ही सब तैकर रखा है अल दे बेस्ट टेक केर ओ ये स्टेट गॉवर्मेंट का मामला नहीं है सेंट्रल गॉवर्मेंट का मामला है तुम तो गए तुमने शेरनी से पंगा लिया है विलिट्री से? अंधेरे में आगे बढ़ने वाला इंसान उसके मुकाबले जादा हिम्मत ही होता है जिसके हाथ में मिशाल होती है मेरी दादी ऐसा कहा करती थी ये सच है हंड़र्ट परसेंट नहीं मालूम था कि ये इतनी दमदार महिला है ये तो हमेशा बिलकुल शान्त रहती है क्या बात है आज बड़े शान्त हो नहीं नहीं मेडम ऐसा कुछ नहीं है उस दिन आपने बात बिलकुल सही कही थी सारी गलती टीचर की नहीं होती है सिस्टम ही सही नहीं है हमारे पडोस में एक बच्चा रहता है वो मैथ में 100 नंबर लाया बायलोजी में 64% और 12 में फेल भी हो गया अब वो मैथमेटिक्स में BSC कर पाएगा कॉलेज वाले उसे करना ही नहीं देंगे हमने एक मैथमेटिक जीनियस को खो दिया प्रिंस्पल मैडम हर एक टॉपर्स जीनियस नहीं हो सकता है मैडम पर्स वो हर सब्जेक्ट में अच्छे होते हैं मैडम आज कितने इंजीनियर सिस्टम की वज़े से डिलीवरी बॉय बन गये हैं कितने आटों चला रहे हैं कितने सबजियां बेच रहे हैं इंग्लिश में क्या लिखा है इस लेटर में हां अकले हपते हां डिस्ट्रिक लेवल का टूर्नामेंट होने वाला है ठीक है हम हिस्सा लेंगे डिस्ट्रिक लेवल टूर्नामेंट शुरू होने वाला है इस साल भी हमारे स्कूल का नाम न्यूस पेपर्स में आना चाहिए ठीक है सर, नहीं आया, तो समझो तुम लोग गए काम से, अपने लिए कोई और धंदा डूंड लेना, हूं, ओके सर, मेशा कुछना कुछ खाता रहता है, इसे मूञ की exercise होती होती है, मैं बाकी exercise नहीं करता, इसलिए ये कर लेता हूं, तो कभी नहीं बदलेगा, एकॉण D, जोल चल रहा है, कर ले, कर ले, सर गुड मॉनिंग सर गीता मेडम ने आपको पुलाया है सर किसलिए पता नहीं सर जी यह तो कमाल हो गया इसी बात पर हाथ मिला इल्ला यह आपने भीड जमाकी थी ना सस्पेंड होने के लिए बधाई हो जाए आज तो तेरा मुंडन होगा गंजे मैडम आपने मुझे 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 मुलाया यह लीजिये यह रहने दीजिये लीजिये ना यह क्या है मैडम अगले हफते यहाँ जुनिया डिस्ट्रिक टुनामिंट है आप उसके इंचार्ज रहेंगे मैडम यह मैद के टीचर है और मैं हिंदी के टीचर हूँ ओ आपकी नज नहीं मिला तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर ये नारों के लिए लोगों को इकठा कर सकते हैं तो बच्चों को इकठा करके कुछ भी करवा सकते हैं हम् हम् पता नहीं किया समझती अपने आपको हम् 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 है चलो सब पीछे चलो चलो सब पीछे कोई भी पीटी मास्टर अगर फिल्ड के आसपास दिखाई देगा तो मैं उसकी टीम को डिस्क्वालिफाई कर दूँगा सब अपने नंबर के हिसाब से आना हम् कर देवन से नोट करना हुआ दियान से नोट करना हुआ हम् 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 सर, हमारे लड़के ने और लंबा जंप किया था, मैं यहाँ बैठकर देख रहा हूँ ना, जादा बोलोगे तो तुम्हारी टीम को डिस्कॉलिफाई करोगा, आउट मैडम, ये लोग घपला कर रहे हैं मैडम, मैडम, हम लोग जीत रहे हैं, और वो अदमी गलत कर रहा है, और आप कुछ नहीं कर रहे हैं, तुम्हारा घुस्सा जाएज है, लेकिन उसे सही जगे दिखाओ, सर, क्या मैं आपसे तीन सवाल कर सकता हूँ, बोलो, सर आपकी आग तो ठीक है ना, ये आपको एक और दो की बीच का फरत नहीं समझता, रुको, तीसरा सवाल मैं करूँगा, तुम्हारे बच्चों को गलत नम्बर दिया जाए तो तुमान जाओगे, जो जीत का हगदार है तुम्हारी हिमत कैसे हुई, मुझसे इस तरह बात करनी की, मैं तुम्हारी टीम को डिस्क्वालिफाइ कर रहा हूँ, सिर्फ तुम्हारी टीम को नहीं, तुम्हारे स्कूल को डिस्क्वालिफाइ कर रहा हूँ, सिर्फ तुम्हारी टीम को नहीं, तुम्हारे स्कूल को डि बहुत अच्छा है, 10 gram chips की कीमत एक रुपय होनी चाहिए, लेकिन बिखते 10 में है, क्योंकि packing और advertisement में 90% खर्च हो जाता है, मतलब content 10% और presentation 90%, success 100%, सभी साथियों को जमा करो और चक्के चुड़ा दो, जाओ, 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 पहले तो मैं आपको डिस्कॉलिफाई करूँ सर, suspension bonus, इन्होंने की हुई इवेंट्स को दुबारा करवाया था, अब तुम समझ गए, समझ गए, सर, तु डर्नी की क्या बात है, पुधूर government higher secondary school के, जाओ, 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 ज नेचर देख रहा है नेचर जो हमें सांस लेने में मदद करता है नेचर जो हमें खुश्बू प्रदान करता है जो हमें संगीत सुनाता है जो हमें सब्शस झाल उना नहां सिर्दाव कि आएट में प्रव में आप कर से एना थे इनापक प्रव में प्रुट। झाल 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 मर्की मुर्के को हरा दये, तो मुर्का क्या करेगा? चुल्लू भर पानी में डूब मरेगा! लोगों को अगर पता चल गया, कि हम हार गय हैं, तो तुम्हें चुल्लू भर पानी भी, नसीब नहीं होगा! उस औरत ने, तुम सबकी छुटी कर दी! नालाइक लोग दफाओ जाओ सॉरी सर ठीक है जीतने वाले आर्ट स्टूडेंट्स से बात करो उनको हमारे स्कूल में फ्री एडमिशन दिलवाओ आर्ट सीठ है सर पचास अजार के हिसाब से चार लाग होंगे सर पिछले साल हमने प्रोमोशन पर चौदा लाग खर्च किया थे अगर उन्हें एडमिशन देते हैं तो उसकी वज़ा से हमारे स्कूल का नाम दस बार न्यूजबेपर्स में आएगा फ्री प्रोमोशन मतलब हमारा खर्चा आधा मतलब तीन लाग की बच्चत आएंदा मुझे मैथ मच सिखाना आपसे मेलना चाहता था सर गवर्मेंट स्कूल का वाइस प्रिंसिपल था नमस्ते सर तुम वाइस प्रिंसिपल थे हाँ सर हाँ और सब मुझसे खुश भी रहते थे लेकिन उस औरत ने मुझे सिस्पेंट कर दिया ये तो तुम कह रहे हो ना हम भी पता लगाएंगे कि तुम किस लिए आया हो वहाँ के स्कूल की टीचर्स की आलत बहुत खराब है सर हमें उनके बारे में कुछ सोचना चाहिए डिस्सिपलिन के नाम पर उनसे बैलों की तरह काम कराया जाता है ठीक वैसी जैसे प्राइवेट स्कूल के टीचर्स अपने स्टूडेंस के साथ दो दिन बाद वहाँ एन्यूल डे का फंक्शन है उनका एन्यूल डे आपके मुगाबले कम नहीं होगा जरा सोचे इससे आपके स्कूल पर क्या असर पड़ेगा हमारे भले की बात कर रहा है ये सर वहाँ पर एक बुके भिजवा दो ठीक है सर ये अच्छा रहेगा ना अच्छा रहेगा सर अच्छा रहेगा अच्छा स्यापकी आए ना सबने मड़म सर ने आपके लिए मिजवाए अच्छा रहेगा थेंक यू लो अक्रू अरत इसने मुझे चैलेंज किया था देखा मैने कैसे मूतोर जवाब दिया तुमने 14 साल की नौकरी में तुमसे पहली बार किसे ने काम करवाया है तो यह बताओ कौन जी ता तुम या मैडम अकल क्या घास चरने गई है यह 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 अब मानती हो ना मेरा बेटा जीरो नहीं है तुम्हारा बेटा जिल्दगी में कभी कुछ नहीं कर पाएगा यह मेरी बन दुआ है इसका कभी बला नहीं होगा आपने बिल्कुल सही कहा था मैं अपने बेटे के भवेशी के लिए बहुत गरी हुई थी है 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 अब ने बुके भीज़वाया था लेकिन वहां पे कुछ भी नहीं हुआ जरूर होगा इंतजार करो है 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 मैं यह कम इन मैडम क्या मैं अंदर आ सकता हूं मैडम आये मैं मैं सकती है और उसकी खीमत भी दे सकती है मेरा मतलब है आप MSC स्कूल की प्रिंस्पल बन जाए मैं अपने सर की तरफ से आपको यह प्रस्ताव दे रहा हूं इसलिए सर ने आपके लिए बोके भेजा था इसके अलावा एक और चीज़ लाया हूं यह लीजे यह क्या है पांच लाग कैश सर ने आपको देने के लिए कहा है आप चाहते हैं मैं आपके स्कूल के लिए काम करो मैं उनसे मिलूँगी तो कह दूँगी कि आप बड़े ही वफादार आदमी है यह पैसे उठाई और निकली है मैडम सर बहुत अच्छे आदमी है आपके जो डिमांड है वो बता दीजिए मैं सर से बात करूँगा वो सारी डिमांड पूरी करेंगे आप शकल से समझदार लगते हैं इस नौकरी को जॉइन करने से पहले समझदारी क्यों नहीं दिखाई अब निकल लिए जाए यहां से मुझे बाहर निकाल दिया उसने मेरी बेज़ती कर दी सर छे निकल बाहर इससे अच्छी तो वही है मेरे दिवान में तो कुछ और ही चल रहा था क्या चल रहा था मुझे लगा उसमें बम है क्या तुने मुझे आतंकवादी समझ रखा है तू चाहता है मैं बच्चों की जान ले लू? तू टीचर बनने के लिए कहीं से भी फिट रही है बारने और जितने में बहुत बड़ा फर्क होता है उस आरत ने मुझे चैलेंज किया है मुझे उसे हराना होगा लेकिन तू अभी मेरे स्कूल से बाहर निकल निकल मेरे पास एक और आइडिया है सर बोल 82 स्टूडन्स जो पिछले साल 9 स्टैंडर्ड में फेल हुए थे न उसने उन्हें 10 स्टैंडर्ड में प्रमोट कर दिया है एक्जाम दस दिन बाद है हॉल टिकेट भी आ चुके हैं अगर हम उसके खिलाफ केस फाइल करें तो उसे भसा सकते हैं तूने बिल्कुल सही कहा आइडिया अच्छा है बाकी मैं देखता हूँ कभी भी मेरे स्कूल मत आना निकल बाहर उस जगह को साफ कर यहां यह खड़ा हुआ था और मेरे दामाद का फोन लगा जी ठीक है अंदर आओ अज क्या लाया हो मेरे लिए अज कुछ नहीं लाया तो फिर कल कुछ लोग लड़की का हाथ मांगने आये थे मैंने पूछा ऐसा क्यूं उन्होंने कहा शादी के पहले लड़की का हाथ मांगना पड़ता है उसके बाद ही लड़की से शादी होती है मतलब इसलिए मैं आपका हाथ मालने आए ए कुछ ज्यादा ही बोल रहे हो क्यों मम्मी पापा से बात करूँ नहीं नहीं इसके कोई जरूत नहीं है मैडम मेरा भाई बात कर लेगा वो सेवन्स क्लास में है ट्राई कुरूं के तुमारे क्लास में जाओ नाराज हो गए लगता है यह लोग नई पैंसि तुम्हारे लिए नपड़ वाली पैंसि बहुत शैताने वो मुझसे शादी करना चाहता है शायद वो तुम्हें कुछ याद दिला रहा था बहुत से लोगों का रिष्टा आ रहा है तुम्हारे लिए लेकिन तुम हो कि अपने फैसले पर याड़ी हुई हो आप जाकर सुझाईए गुड़ नाइट अवेशा चुपकर आने का बहाना ढूंड लेती है पापा मौनिंग वाक पर नहीं चाहेंगे पाप? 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 दोक्टर, प्लिस घरा चाहिए लगबाद दो घंटे पहले इनकी मौत हो चुती है अगर रात कोई इनुझे खाबर कर दे हो थी तो शार में कुछ कर पाता इनकी रिपोर्ट बना देजिए ठीक है गीता मैडम हलो मैडम ममता आज मैं फर्स्ट आफ में नहीं आऊंगे ठीक है मैडम ओके आपके पिताजी बिमार है क्या मेरे पिताजी गुसर गए मैं साथ चलूँ कोई बात नहीं मैं संभालोगी आप चलिए में पीछे आती हैं ठीक है अले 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 अभी बॉड़ी को नीचे मत रखो माओ यह औरत यह क्या कर रही है यह जी आप अंदर नहीं आ सकती ऐसी जगे पर अड़तों का आना मना है मुझे रास्ता दो कि अधरी खवर को स्वाना आ हमए प्र harvest मुझे दो домой मुझे खम झार सूप को करे अंदरノ मुझें जे के साल मुझे विंए आब झाल यह दो शो I love you, Papa I love you, Papa Hey, Sai, lunch break in the morning, the staff of the principal is going to meet them, we need to go to the principal. Okay. Hey, look at that. His father died for one day, and he went to school. It's a very strange woman, right? His heart is a stone. Hmm. He's a good man. I've had a good friend. He's a good friend. He's a good friend. He's a good friend. I love you, Papa Papa Students, are you ready for exam? See you. You're so tired. What's happening? Do you have to go around? Do you have to go around? लाना ही तुम्हारी लिए अच्छा है सर जैसा आपने कहा था हमने आपके साले का मामला सेट कर दिया अभी सब ठीक है तुम्हारा काम हो जाएगा थैंक यू ठीक ससुर जी क्या हुआ अपना काम हो गया है जैसा आपने कहा था बैसा ही कल उन में से एक भी लड़का एक्जाम नहीं दे पाएगा बहुत अच्छा बच्चे तुम लोग एक्जाम देने के लिए तयार हो तुम्हें बहुत से बदलाव देखने को मिलेंगे मुझे यकीन नहीं होता कि मुझे यहां एक साल हो चुका है और मैंने कोई काम नहीं किया इसने कोई काम नहीं किया? मैंने आप पर पढ़ने के लिए दबाव डाला और टीचेस पर आप लोगों को पढ़ाने के लिए लेकिन आप पास होते हैं तो आपकी महनत होगी और कुछ गलत होता है तो जिम्मेदार सिर्फ मैं होगी आपके स्कूल के कुछ टीचर्स सौ रुपे देंगे उन बच्चों को जो उनकी बुक्स को पूरी पढ़कर फिनिश करके दिखाएगा ये कमाल का जजबा है किताबे सोसाइटी को बदल सकती है जहां तक प्रैक्टिकल स्किल्स की बात है तो उसमें कुछ लोगों ने कमाल कर दिखाया है मैज के पूरे फॉर्मुले को एक गाने में बदल कर दिखाना ये सिर्फ एक पैशन है सिर्फ एक ही बात का अफसूस है कि हमारे स्कूल में ऐसे टीचर्स बहुत कम है टेक्नोलोजी के बावजूत आप लोग पीछे रह गए गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज में गवर्मेंट स्कूल के एक परसन भी बच्चे नहीं जा पाते है गवर्मेंट इंजिनियरिंग कॉलेज में पांच परसन से भी कम जा पाते हैं वो बच्चे जो गरीबी रेखा के नीचे जीते हैं सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं एजुकिशन के लिए उन्हें सिर्फ 50 परसन रिजर्वेशन दे दें तो इस गरीबी को मिटा सकते हैं लेकिन मैं नहीं जानती सरकार कौन सी गरीबी मिटा रही है ये तो वही जाने हैं हालात ऐसे हैं तो सोची ये लड़ाई कितनी आगे तक जाएगी आपके स्कोस के हिसाब से ही दुनिया आपको आखेगी जिस तरह इस दुनिया में सब के फिंगरपिंट्स अलग-अलग होते हैं वैसे ही टैलेंट भी अलग-अलग होते हैं अपने टैलेंट को ढूंड कर आगे बढ़िए सभी को शुक्ताम लाए बहुत अच्छी साजिश की हैं उन लोगोंने जिन बच्चों को आपने पास करवाया वो कल एक्जाम नहीं दे सकते हैं पास की शुक्ताम रहा है जब स्वी पास आपने आए से आप अधों आपने आपने दी लोगोंता है सब्सक्राव मेडम इस पर साइन कर दीजिये मैलम फोड़। क्रिश्चन पेपर आ गया है कितने पेपर साएं मुझे पता नहीं है मेडम जब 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 एक्जाम के बाद मेलते हैं यह आगे पास करो दो पास करो सब को कोश्चन पेपर मिल गया ना रोल दामर लिखाओ कॉपने पीपर कवाएंगे मेडम प्लीज जब आतिये पहले ही अठो चुका हूं सभी लोग बढ़ जाओ यह उसे पास कर दो मुझे आने में थोड़ी देर हो गई इसलिए सब को 10 मिनट एक्स टाम लेगा हाँ ठीक है और ससुर जी जीत की खुशी मना रहे हैं अब एक्साम दे रहे हैं जल्दी कोट जा ऐसा कैसे हो क्या बहुत अच्छी साजिश की हैं उन लोगों दे जिन बच्चों को आपने पास करवाया हूं वो कल एक्जाम नहीं दे सकते हैं प्रिंसिपल का फोर है हलो सर्, कैसे हैं आप? मैं अच्छा हूँ, आप कैसी हैं? मुझे आपसे एक मदद चाहिए मदद चाहिए? प्लीज बताइए न नाइंद के बच्चों की एक्साम में कुछ दिक्कत आ गई है आपको मंत्रीची से बात करनी होगी ओफिसस मंत्री के ओर्डर को मना नहीं कर सकते हैं ससुर जी, क्या हुआ? हाई कोट से स्टे ओर्डर नहीं मिला उन्होंने सुनवाई आगे बढ़ा दी ठीक नहीं हुआ हम आप जाएंगे समर वेकेशन के बात बिल्कुल नहीं ऐसा जुगार लगाऊंगा कि जज्जमेंट अपने फेवर में ही आएगा आप फिकर मत कीजिये जीतने के लिए किसी भी हद तक जाऊंगा नमस्ते प्रिंसिपल जी कैसी हैं आप सोचा आपके घर पर मुलाकात करूँ लेकिन दुख की बात है कि आपके पिता जी नहीं नहीं तो मुझे चाय कौम देगा आपका शुक्रिया दा करने आया हूं मुझ जैसे आलसी को आपने मेहंती बना दिया और मुझे बड़ा सबक सिखाया और मेरी बराबरी पर आकर खड़ी हो गई जब अगली साल स्कूल खुलेगा तो सिर्फ आप ही नहीं वो स्टूडेंट जिने आपने क्लियर किया स्कूल के अंदर कदम नहीं रख पाएंगे लोगों के लिए काम करने की बजाए गवर्नमेंट एंप्लॉई हमारे लिए काम करते हैं अब मैं चलता हूं 16 मार्च से 20 अप्रेल तक चले दस्वी की परीक्षा का रिजल्ट कल घोशित किया जाएगा ये रिजल्ट पॉंडी चेरी और तमिलनानू में सुभा साड़े 9 बजे डिकलियार होगा आप इसे ओनलाइन भी देख सकते हैं मैडम अब छुट्टियों में स्कूल क्यों जा रही हैं कल रिजल्ट आने वाला है उसी की तैयारी के लिए जा रही हूं ये एक्जैम अगरा बंद हो जाने चाहिए इसके बारे में आपको बात में बताऊंगा आपके पैसे थाइंक्यू मैडम हालो टीचर आप यहां कैसे नमस्ते मैडम मैं आज रिटायर हो रहे हूं रिटायर्मेंट वाले दिन छुट्टिया चल रही है जब स्कूल खुलेगा तो आप मेरा रिटायर्मेंट का अनांसमेंट कर दीजिए स्कूल के साथ मेरा कभी न खत्म होने वाला रिष्टा है मेरे हस्बन भी इसी स्कूल में टीचर हुआ करते थे मेरी यही उनसे मुलाकात हुई हमारा एक बेटा था वो भी इसी स्कूल में पढ़ा था आपके उम्र का था एमेर करने के बाद वो टीचिंग करना चाहता था अपॉइंटमेंट लेटर भी मिल गया था जोइन करने से पहले उसका एक्सिडेंट हुआ उसका नाम कदिरान कदिरसन कदिरसन 1995-98 B.A.C. Agapa University उसके बाद MSC किया मैं भी उसके साथ ही पड़ी थी B.A.T. के बाद मैंने आर्मी जॉइन किया था उसकी नौकरी लगते ही हम शादी कर लेंगे ऐसा सोचा था नौकरी मिलने के बाद उसने कहा कि हम ज़दी शादी करेंगे एर्मोट पर गुडबाई कहा था और उसकी बाद सब कुछ बदलके उसकी मौत की ख़बर मिली वो जब भी मुझसे बात करता था स्कूल के बारे में जरूर कहता और आज उसी स्कूल में मैं बिलकुल अके लिए हूँ वो इसी स्कूल में था ना उसने कहा था कि राने जेसी पतनी लाएगा यही कहकर बुलाता था रानी गीता रानी क्या मैं आपकी घर आ सकती हूँ आपके नाम का अरेस्ट वारंट है आपके आपके लिए आपके बेड़ कर दो कर दो कर दो कि अच्छा देखो कल मैडम को तीन बजे पेश करना ठीक और फॉम पर उनके साइन लेकर सेंट्रल जेल भेज देना है यह सब धान से करना सर आप जल्दी से बाहर आईये आप क्या हुआ कि अ कि अ कर दो कर दो कर दो हमें उन्हें तीन बजे कोट में पेश करना है और भीड़े की लगातार वड़ती ही जा रही है देखिए भीड को समलना बहुत मुश्किल है अगर लाठी चार्च की परमिशन नहीं मिली तो कुछ नहीं हो पाएगा और सच कहूं तो यह लोग सुनेंगे भी नहीं देखिए बात को समझी है और पुलिस पोर्स भीजिए ओके सर बागी बाते मिलने के बात करते हैं मैं अभी हां लाएं सर थेंकि यू सर वकील ने फरण गुला है बहुत ही अच्छा वकील है बहुत अच्छे से डिवैंस करेगा हम मैड़म को जेल से निकाल लेंगे चलो चलते हैं शांत हो जाएए, शांत हो जाएए, अगर आप शांत नहीं होगे तो हमारी बागचित कैसे होगी, शांत हो जाएए, यह कोर्ट का ओडर है, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते, मतलब कालूल और अदालत लोगों के लिए नहीं है, आपकी बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं शांत हो जाएए, मैं कहना हो, अगर आपक शांत नहीं होगे, तो मुझे को यह और रास्ता आपना पढ़ेगा, आपक शांत हो जाएए, यह सुनते क्यो नहीं, यह सर मैंने पहली ही कालता है, अगर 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 कुछ भी गड़बड हुई ना, तो मामला बेकाबू हो सकता आरडियो बड़े ओफिसर से बात कर रहे हैं, तो अच्छा होगा कि यह मामला वही सॉल्व करें, सर मैं बोल बोल के ठक चुका हूँ, लेकिन यह लोग समझने के लिए तायार ही नहीं है, पुदूर के गौवर्मेंट स्कूल की प्रिंसिपल गीता रानी को आज सुभा अधिकार कर लिया गया, एक साल पहले ही उन्होंने ड्यूटी जॉइन की थी, उन्होंने अपने अधिकार का दुरोपयोग करते हुए, उन्होंने उन बच्छों को टेंथ के एक्जाम दलवाए, जो नाइंथ में फेल हो चुके थे, प्रिंसिपल की ग्रफतारी से नाराज स्टूडेंट्स और उनकी अभी वावग उनको छोड़ने की मांग कर रहे हैं, और धन्ने पर बैट चुके हैं, कई अफसर उन्हें समझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कोई मानने को तयार नहीं है, सिर्फ लगातार उनकी रिहाई की मांग की जा रही है, सार, नमस्ते सार, नमस्ते, आप लोग कौन, आप से फोन पर बात हीते हैं, दो मिंट बात भेजना, प्रता नहीं है क्या करेंगे, लेकिन हम लोग हार नहीं मानने वाले, मैडम, आपने कुछ नहीं खाया है, मेरा खाना शेयर कर सकती है, बाहर बैठे लोगों ने कुछ खाया है, मुझे भी नहीं चाहिए, थैंक्स, एक मिनिट, हाँ, सर, वो सारे स्कूल के बच्चे हैं, तो उन पर लाटी चार्च कैसे करें, और हर जगा मेडिया के लोग है, हम सुभा तक इंतिजार करते हैं, कोई न कोई रास्ता निकल लिया आएगा, कल तैंत का रिजल्ट है, पहले मुझे देखना है, अगर आप यहा ऐसा क्या, ठीक है मैं देख लूँगा, सर, उन लोगों ने तो सारे डॉकुमेंट्स जमा कर लिये, नाइन्थ ग्रेड के स्टुदेंट्स पास हैं या फेल, ये डिसाइड करने के लिए, सारे डॉकुमेंट्स पर तीन-चार गैजिरेज अफिसर के साइन होने चाहिए, को हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं, साड़े ग्यारा से ज्यादा बच चुके हैं, कोई यहां से हटने के लिए तैयर नहीं, ये लोग ना ही अधॉरेटी से बात करना चाहते हैं, ना ही मीडिया से, ये सभी अपनी जिद प्याड़े हैं, ये हर हाल में प्रिंसिपल मैडम क बाहर निकालना चाहते हैं, मैंने कुछ और ही सोचा था, यहां कुछ और हो गया, हमने उसे मुफ्त में पब्ली सिटी दे दी, अगले साल पब्ली सिटी पर पांच लाग खर्चा और करना पड़ेगा, अपने लोगों को भीड में भेज कर भगदल मचवादू, वो पुरे अच्छा सुनिये, जो भी लीगल प्रोसीजर होता है, फॉलो किया जाए, कोई दिकत ना हो, इसलिए डेप्यूटी कलेक्टर को भेज रहा हूं, ओके सर, जी सर, और वो आगे, कैमरा रोल करो, जल्दी, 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 रुगिए, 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 आपके दोरों को जाओ दोगा, रुगिए, खालात बहुत बुरे होते जा रहे हैं, लोग तमजने के लिए ता, यारी नहीं है, देखिए, आप लोग हमारी बात सुनिये, इ उनके खिलाब वारेंट इश्यू हुआ है, इसमें पुलीस क्या कर सकती है, जहां चार ओफिसर्स के सिगनेचर चाइए थे, वहां उन्होंने अखेले ही साइन कर दिया, और ये उन्होंने घलत किया, मैं आप लोगों से बिंती करता हूँ, कि आप अपने अपने घर ये डीदेल्स हैं, रिसल्ट आते ही पिरिंट आउट देदेना, ठीक है ठीक है आप लोग यहीं बेठे रहे आए लेकिन वह प्रिंसिपल को नहीं छोड़ने वाले है छोड़ दो छोड़ दो प्रिंसिपल को छोड़ने की मांग को लेकर लोग और स्टूरेंट्स लगादार धरने पर बैठे हुए हैं और अब से कुछी दिर में यानि की सुभा के 10 बजे 10th क्लास के रिजल्ट निकलने वाले हैं कोट के ओर्डर इशिए है चौविस घंटे हो चुके हैं देखिए प्रेशर बहुत ज्यादा है पापा मुझे फोन दोना रिजल्ट अने का टाइम हो गया है हाँ हम एपना गर्डरी में की पार्डरीए यस सर्थ पार्डरी और इस अच्चराइए अला हम और यह लीजे मेडम ऐसी बात है इसी बात है पापा मैं एक्जाम पास हो गया हीदिक मैं पास हो गया मैं पास हो गया मैं पास हो गया तेरी बात सुनिए जिन 82 स्टूडेंट्स को प्रिंसिपल ने टैंत में प्रमोट किया था उन में से 79 पास हो चुके और उन में से 14 बच्चों ने 400 से ज्यादा माक्स पाए है इसलिए कोट ने प्रिंसिपल को रिहा कर दिया कोट ने कहा कि कुछ अफसरों का कहना है कि बच्चे एक्जाम में बैटने लाइक नहीं है लेकिन बच्चों ने 10 की परिक्षा पास करके उन ऑफिसर्स को घलत सावित कर दिया कि अज़ को अज़ को अफसरों को परिक्षा ने आए है आए है किया निन इसके चार्सु बारा नंबर आये हैं बहुत बहुत थैने वार तीचा ह necklace झाल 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 हेलो मैं ड्राइवर बोल रहा हूं मा को फोन दो अम्मा ड्राइवर अंकल का फोन है आप से बात करना चाहते हैं अम्मा अम्मा उटो अम्मा अम्मा उटो अम्मा अम्मा उटो अम्मा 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 क्या हो अम्मा उटो अम्मा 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 अंकल वेट करो डॉक्टर पहले आतो जाएं सावित्री जी हैं सावित्री जी वूम सारे फुल है थोड़ा वेट कीजिए डॉक्टर साब को आने ही जाएं सुनो अम्मा उठो उठो अम्मा अम्मा नर्स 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 जानते हो यह कौन है कि नमस्ते सर्ट को अधिश्य जानते हो यह कौन है यह सावित्री तुम जानते हो इस सावित्री को बच्ची ने पढ़ाई पूरी कर लिया ना अडेयार वीमें स्कॉलेज से बीए जनलिजम का कोर्स किया है तुम्हें कोई गोल्ड मेडल भी मिला था ना बेटी अरे यह तो एमे भी करना चाहती थी क्यों करना चाहती थी क्या फाइदा अब इसे ही देखिए दस वी तक ही पढ़ाया है अब दुकान खोल ली है तो सारे दिन रॉप से दुकान पे बैटा रहता है वैसे यह करती क्या है न्यूस पेपर में रिपोर्टर के तौर पर काम कर रही है परसो इसका एक आर्टिकल भी चापा था ए सुनो वह पेपर तो लेकर क्या हो जरा सुनिये जी मैंने ढूना लेकिन मिल नहीं रहा है तुम्हारी आखों की रोश्णी कमजोर हो गई है क्या अरे यही तो है वह पेपर बाई साथ मैं पढ़ता हूं आप सुनिये पच्छिस सालों से कोडम बाकम में पापड बेशने वाली अंडा लम्मा पापड कंपनी ने अ अच्छिस साल और क्यों न भीच जाए लेकिन अंडा लम्मा मतलब पापड और पापड मतलब अंडा लम्मा होगा लड़की हमें पसंद आगी मुझे लगता है मेरे बेटे को भी पसंद आगी होगी क्यों बेटा कुछ तो बोल देखो केसे शिर्मा रहा है कहां जा रहे हो बेटी ओफिस पापा क्या आज सांबर मसाला शंकर अम्मा का इंटर्व्यू लेना है वैसे भी अब शादी होने वाली है ओफिस छोड़ दे बेटा होने वाली है लेकिन हुई तो नहीं है ना जी जाने दीजिए ये लीजिए कॉफी पापा ओफिस के लिए देर हो रही है आज मैं लोना पर हाँ ठीक है एक किक में स्टार्ट कर सको तो लेकर जाओ एक और कोशिश पापा प्लीज कहा था ना लड़कियों को बाइक की क्या जरूरत है अगर कहें तुम गिर गई तो फिर शादी कौन करेगा वो एक बाबा आदम की जमाने की गाड़ी है एक किक में कैसे स्टार्ट हो चाहेगी बताइए मैंने अपने कॉलेज की मैगजीन में एक स्टोरी लिखी थी पढ़कर बहुत लोग इमोशनल हो गए थे रूने भी लगे थे सब टीचर्स ने कहा कि मैं बहुत बड़ी राइटर बनूँगी अब देखो ना अंडलामा पापड आचार आपसे ऐसी बाते कर रहे हैं उसका बूरा मत मानियेगा जरूरत पढ़ने पर मूँझ से शब्दी नहीं निकलते अब एक साथ इतना कुछ जाया बहुत हो वाणी मेडम आज भी आज भी आओ अगो यसी पापड़ी खाऊगी बगवान पड़ीज एक अची सी कहानी दिलवादो मैं पापड़ी वाणी कि कहानी पन कर ने रहना चाहती आणी कुछ कीजिए प्लीज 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 RTC strike, चरण, येलो शेकर, हाँ सर CMA arrives at Nilambakam by 12 o'clock CMA ध्यान से, ओके सर इंडिया वसज इंग्लेंड, क्रिकेट मैच, संतोष सर अथिवा, कैप्टन कपिल देव का आटोग्राफ लेते हैं मेरी बेवी के लिए, जा सावित्री कोमा रानी वानी, सर क्या काहा? नाम वानी है, सर ठीक है, जो भी हो, येलो सर, वो क्या हुआ, कोई प्रोब्लम है? वो, सर प्रब्लम है तो बताओ, बताओ प्रब्लम है सर, मैं अपने कॉलिज की गोल्ड मेडलिस थी शेर महिने में एक भी अची काहानी नहीं दी आपने मुझे उस बेवकुफ शेकर को, चीफ मिनिस्ट्र, और मुझे कोमा पेशिंट यही लास्ट चांस है, शादी से पहले अच्छा आटिकल लिखने का, मैं नहीं जाओंगी सर ऐसा ही कहना चाहती थी ना सावित्री जी की काहानी है, कुछ पी लिख दो ना वो बहुत महानभी नेत्री है, अच्छी इंसान है, ऐसी हालत में उनको देखना बहुत दुखी बात है, सब लोग तो यहीं लिख रहे हैं ना नया मैं क्या लिखू हूँ, अंडल अमा भी ठीक थी, कम से कम बात तो करती थी, इसमें तो वो आप्शिन भी नहीं है यह, वो सब छोड़, वो देख कौन आ रहा है कितना हैंसम है, इतना लंबा, बिल्कुल शोले का अमिताब बच्चन लग रहा है शोले नहीं, अमर अक्बर आंथनी का आंथनी लग रहा है शुपकर वो यही देख रहा है देखनाई यही हा रहा है सुप्रभाद हैमलता जी, सौभागय लक्ष्मी जी, त्रपुरा संदरी जी, मदरवानी जी सुप्रभाद आंथनी जी अज सावित्री जी के आर्टिकल कवरेज के लिए मुझे ही फोटोग्रफर चना गया है ओ अच्छा हमारी वानी को भी वही कवर करने को बोला है अच्छा जी वाट आ कोइंसिडेंस कोइंसिडेंस है या यह जान भूज के नाटक कर रहा है बस आज मुझे एडिटर साब को पसंदाने वाली फोटो मिल जाए नहीं तो मुझे नौकरी से निकाल देंगे अरे ऐसा क्या हो गया परसो रेलवे स्ट्राइक कवर करने के लिए भेजा था मुझे कवर किया मैंने यह देखा पर इसमें स्ट्राइक का है एडिटर ने भी यही पूछा था मुझसे यूनियन लीडर्स का स्पीच देते हुए फोटो लेने में मुझे कोई सच्चा ही नजर नहीं बलकि इस फोटो में मुझे सच्चा ही नजर आई तू तो गई काम से तेरी कहानी के लिए किसी पेड़ पौदी की फोटो लेकर कहेगा यही सच है मैं भी अन्ना नगर की तरफ ही जा रहा हूँ आप मेरे साथ चलेंगी जी नहीं थैंक्स मैं बस में चली जाऊंगी ठीक है आप मुझे वहां तक छोड़ दीजे आप भी बस से ही चली जाएं सुरेश भाई दूर दर्शन में कोई वेकंसी है क्या अन्थिनी जी अरे वानी जी हम सब बाहर क्यों खड़े हैं जैमिनी गणेशन अंदर कोई पूजा करवा रहे हैं उन्हीं का इंतजार हो रहे हैं क्या कर रहे हो आपको दिखाई नहीं दे रहा है जिसकी भी फोटो ले रहे हैं उसे ज़रा बता कर खीचना आज सावित्री को कोमा में गई हुए पूरे एक साल हो गए हैं इंडिया से विदेशों से बहुत से स्पेशलिस्ट को दिखाया कई सारे मंदीरों में पूजा भी करवाई उसे वेट सोर्ज ना आए इसलिए सिंगापूर से एक बैट भी मंगवाया है हमने 24 घंटे के लिए नर्स रखी है बहुत पैसे खच किये हमने फिर भी निउस्पेपर्स में सावित्री को लाचार लिखा जा रहा है और इन सब की वज़ा जैमिनी गनेशन है कुछ भी लिखे जा रहे हैं आप लोग अगर उसकी जगा मैं होता और वो मेरी जगा होती तब लिखते क्या कि सावित्री की वज़ा से जैमिनी गनेशन को माम है मर्द हूँ इसलिए मेरे होते वे सावित्री को किसी चीज़ की कमी नहीं होगी मुझे जो कहना था कह दिया आपको जो लिखना लिख दिजे जो होना है वो होगा सावित्री जी को दोगा दिया गया था कौन क्या कर सबता है सच तो है वानी जी लेकिन ये नहीं वो सब्सक्राइब कर देखा था मैंने आपको किसके घर के पास वही फिल्म अक्ट्रेस सावित्री मैं सावित्री को ये तो इज़्जत शब्द भी बहुत चोटा है लेकिन आप तो घर के अंदर गए बिना ही लौट गए थे मैं उन्हें ऐसी इहालत में नहीं देख सकता था वैसे आप लोग कोन है प्रजावाणी अकबार से हैं हम लोग और ये सावित्री जी की स्टोरी कवर कर रही है उनके बारे में लिखोगे तुमारी क्या योगिता है सिनिस्टर की कहानी लिखनी के लिए क्या योगिता चाहिए चाहिए मा के बारे में लिखने के लिए योगिता चाहिए तस रुपे हूँ दो भी अठनी की मदद करने के लिए नहीं सोसते हैं लोग उस वक्त जब उनके पास कुछ नहीं था अपने आवार्स को भी बेज कर मदद की थी व्यक्तित के बारे में लिखना हो तो योगता चाहिए कितनी भी पीड़ी आ जाए वो नहीं समझेंगी तुम तुम नहीं समझोगे जाओ जाओ यहां से चलते हैं ऐसे जना अचानी है बात करूँ अब बताएंगे तो हम समझने की कोशिश करेंगे ना हमारी पीड़ी सावित्री जी को सिर्फ अभीनित्री के तौर पर ही जानते हैं लेकिन वो इतनी महान क्यों है नहीं जानते मैं और लोगों की तरह सिर्फ इन पर आर्टिकल नहीं लिखोंगे सब कुछ सब कुछ जाने के बाद ही लिखोंगे बताईए ना सर क्या बताओं शुरू से बताईए ना आपको उनसे अपनी पहली मुलाकात याद है बिलकुल याद है 25 साल पहले कंपनी फोटोग्राफर के तौर पर मुझे विजय वाहनी स्टूडियो बुलाया गया था जइए जई खाना हो गया ना तो फिर जाओ नेकप टेच अपकर आओ थाया था कर रहा चलो अधाओ हो तो सर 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 स्टिल फोटोग्राफर जी गेट खोल दीजे गेशों ना जी सब चलो आई टिहासिक आ फैमली, कॉमेडी, एक्शन, कहानी भी है, सब है इस फिल्म में, ए ए ए अर्जिन सर, ठीक है, ए यह पकड़ो, सर इतनी बड़ी फिल्म तो मैंने कभी की नहीं, इतनी बड़ी फिल्म हासता किसी ने बनाई भी तो नहीं है न, तुम गबराओ मत सिर्फ आज गाना है, इकी आर संगीतम, पुजिशन दो, सर मैं, पुजिशन दो, क्रिस साउं, लेटो, टोड़ा एसे लेटो, एक्ट करो, मिस्टर बाटले, कैमरा यहां शुरू होगा, वन यू कम हेर, दिस इस यूर लास्ट फ्रेम, यहां पे कुछ आशू बहेंगे, तुमें उन्हें लाइट अप कर मैं हूना दादा आपके साथ, क्या बात है, साड़ी भी पहन लेते हैं, उठो संगीतम, उठो, सुनो, प्यार और दुख, दोनों ऐसे दिखने चाहिए, जैसे दोनों में कॉंपेटिशन हो, दाई आँ आँ में प्यार, और बाई आँ आँ में आस हो, ठीक है, संगीतम, गल संगीतम, गली सिन लेके आओ, सर वो बाटल टूट गई सर, अकल नहीं है, बाटल कैसे तुट गई, आज तुमारी वज़े से पेक अप करना पड़ेगा, संगीतम, सुरी मिस्टर बाटली, कल करते हैं, पेक अप, क्यों गुरु जी, अभी करते हैं न, कैसे करेंगे, आसू तो कहां से आएंगे आज आएंगे कैसे आएंगे दोनों आखों से नहीं सावित्री सिर्फ एक ही आख से आशो आना चाहिए गिलिसिन के बिना काफी टेक्स लगेंगे कल करते हैं एक ही टेक में कर लेंगे मतलब तुम जोक करोगी मुझे ओके करना पड़ेगा मेरा यकीन कीजिए ओवर कॉंफिदेंस लचानी होता बच्चे सावित्री अगर सिंगल टेक में ओके नहीं हुआ ना तो सब के सामने कैमरा से तुम्हें माफी मागनी पड़ेगी ठीक है ना जी गुरुजी दोनों आखो से थोड़े से आसू चाहिए कितनी बुंदे चाहिए जितने कहूंगा आएंगे ठीक है दो बाईयांक से दो मतलब दो ही आसू बहने चाहिए ना एक कम ना एक जादा रड़े क्यों साउंड sound roll camera and action गुरुजी ओके है ना या एक टीक और ली क्या हुआ गुरुजी अगली दस पीडियों तक बेटी जब भी तेलगो इंडस्ट्री में अभनेत्री का नाम लिया जाएगा तो सिर्फ तुम्हारा ही नाम लिया जाएगा पूरे मन से लिखना बेटी अब तक उनकी कहानी किसी ने इमानदारी से नहीं लिखी अख्री बार कब मिले थे इंसे कुछ याद है शायद एक साल पहले वो बहुत परिशान थी फिर भी वो मुझे नहीं भूली में 11 आज से एक साल पहले जब वो कोमा में गई थी है ना हाँ शायद जब वो बैंगलोर के लिए निकली थी पढ़ सकती हूं क्या हाँ क्यों नहीं कैसे हो केशफ वैंक्यप्र ने बताया कि तुम्हारे घर पोती आई है बहुत खुशी हुई अर्जिन काम से बहार जा रही हूं इस बर शंकर जी से भी मिलकर आऊंगी सतीश भी उनसे मिल लेगा यकीन है वो सब कुछ संभाल लेंगे वापस आते ही तुम्हारी पोती को भी देखना है तुम्हारी प्यारी दीदी सावित्री शायद ये सावित्री जी का लिखा हुआ आखरी लेटर होगा ये शंकर जी कौन है मालूम नहीं शायद उनके जानने वाले होंगे शंकर जी आखरी दिन सावित्री शंकर जी से क्यों मिलना चाहती थी ये शंकर जी कोई डाइरेक्टर है एक्टर है शुब चिंतक है या करजा देने वाले हैं इस्ट्री ये है हेडलाइंज गुड रानी महान अभिनेत्री सावित्री पर्सनल लाइव के सिक्रेट्स प्रजा वानी की विशीश कहान सावित्री से मैसूर निकले थी शूटिंग के लिए उस शूटिंग में शंकर नम का कोई नहीं था सरू शंकर अगर इनका पता चल ग शेखर, अधूत, करियो मैं वाइगा सर, इस माइ स्टोरी रानी, तुमने अच्छे लीड़ गी है लेकिन उस सीनियर जनलिष्ट है उनकी तरह तुम घूम नहीं सकती तुम नहीं कर पाऊगी मेरी काहनी, शेखर को कैसे दे सकते हैं वो क्या उनका साला लगता है बेटी, ये लो अपनी चाहे ये लेटर तो हमें जैसे तैसे मिल गया लेकिन शंकर जी हमें कहां मिलेंगे क्या आप सच में गोल्ड मेडलिस्ट है ऐसा क्यों पूछ रहे हूँ वानी जी, कहानी प्यार की तरह होती है जब हमें चाहिए तब नहीं मलती जब उससे आना होगा तो अपने आप आजाएगी ये शेखर या किसी की नहीं ये कहानी आप की है शंकर जी के बारे में उस कहानी में क्या लिखा है? यही कि सतीश को शंकर जी के पास लेकर जाएगी हलो? हलो? ये कौन है तो? दाइमा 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 घर में कोई नहीं है क्या? अम्मा है वाँ मतलब तुम सतीश हो? हाँ क्यो? मेरा नाम मानी है आप अम्मा को जानती है जानने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन मैं अभी तुम से ही मिलने आई हूँ सतीश आप लोग बैंगलोर गए थे ना? आपकी मानी अपने लास्ट लेटर में लिखा की कि वो तुम्हें शंकर जी से मिलवाने लेकर जाएंगे शंकर जी कौन है? कौन है? नहीं जानता ए! कौन हो तुम ऐसे अंदर के से आ गई? जॉर्नलिस्ट हा तो जॉर्नलिस्ट रो तो ऐसे अंदर आ जाओगी जाओ बहार जाओ बहार बेट करो मैं लेकर चली जाओंगे तुम जाओं जी मिम सब सतीश नानी कितना बड़ा हो गया बेटा अम्मा देखो नानी आई है डॉक्टर ने कहा है अम्मा को सब सुना ही देता है कहते है जितना बात करो उतना अच्छा है आप अम्मा से कुछ कहो नानी अब मैं क्या कहूं पीटा कुछ भी बचपन में अम्मा कैसी थी जब मेरे जितने थी तेरे सोभाव की थी जब मैंने तेरी मा को पहली बार देखा तो तुस्से भी छोटी थी मा की गहानी सुनाओं सुनेगा बेटी सावित्री तुम भी सुन रही हो ना जहन हो तो रिष्टेदारी निभाने आओ ऐसे घर बसाने के लिए नहीं अगर तुम्हें कुछ मदद चाहिए तो वो मैं कर सकता हूं लेकिन इतने लोगों का पेट कैसे पालूंगा पता है न ड्राइवर का काम कर रहा हूं अब ये लोग कहां जाएंगे पती की मौत हो गई उपर से एक बेटी है देखिए न कितनी प्यारी बच्ची है मैंने इसे इसलिए बुलाया कि ये हमें बच्चा ना होने की कमी महसूस नहीं होने देगी कुछ गलत किया देखो बात-बात पर आसुबाना बंद करो रोना बंद करो जो खट तक आई गये तो हम क्या कर सकते है अंदर आने को कह दो इन अंदर आजाओ अब मारीश में भीग गई है अरे यहां तुम्हारे दाने की जगह नहीं है तुम इसे भी अंदर ला रहे हैं थे को इसे बाहर विचारी को बुखार आ गया तो तो फिर इसे मैं अपने सर पर उठाकर घूमो मुझे ना बुखार च लाल देह लाली लसे अरूधरी लाल लंगूर बज्र देह दानों दलं जै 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 कपी सुरूर। अमा हमारे पापा लंबे चड़े थे या नाटे अमा पापा मोटे दगड़े थे या पतले दुबले आज तुछे क्या हुआ है अमा पापा की मुचे थी क्या क्यों नहीं थी राजा की तरह इतनी बड़ी मुचे थी उनकी मेरे पापा की मुच थी बड़ी बड़ी मुच मैं हूँ नी संकरा सावित्री और तुम मेरा नाम सूशिला है मेरे पापा कहानिया सुनाते थे और उनकी मुच्छे भी थी पता नहीं पापा कैसे दिखते थे लगता है आप जिससे दिखते होंगे कभी पापा से बात करने का मन करें तो आपसे बात कर सकती हूँ मैं आपको पापा बुला सकती हूँ आप बोलनी सकते हैं पता है मुझे सुनोगे बहुत है पापा फूलो से कुशबू आए चेहरे पे अराम से रिक्षा मैं आटा इतना क्यों चला रही है क्यों इन पैसों से नारियल खाएंगे न चल चल जलती दो नारियल के तुकड़े दो न पता है बहुत अच्छे लगते है ये लो बेटा सुनिये मेरे पैसे दे दीजिये दादा खाना खालेना बचपन का ये दिन अपना खुल के मस्ती करे यहाँ आजो में नाचे मिलकर अब हम मिलके प्यार सखेलेंगे साथ कभी न छोडेंगे वंदे मातरम नन्ही के लहरी मैं आजाद पंची हूँ ममता के छाओ तले बच्पन बीते ये मेरा सबकी हूँ प्यारी मैं खुद में हूँ रानी मैं फूल पत्ते तितनी संकरती हूँ यारी मैं फित खली यानों में पलके रहते हैं हम मिल चलके हर सपना अब मैं दिल से पूरा कर लो एक दूजे के बिना अब रहना पाएंगे दिल का आए रिष्टा है टूप न पाएगा कुछ भी हो बच्पन का ये दिन अपना खुलके मस्ती करें यहां आजो में नाचे मिलकर अब हम मिलके प्यार से खेलेंगे साथ कभी न छोडेंगे ठीक हाँ अरे ऐसे उचल क्यों रही हो ठीक से चल नहीं सकते बहुत चैंचर लड़की है इसको डांस क्यों नहीं सिखा थे हां बास इसी की कमी है मेरे सिर पर चड़कर नाचरी वो कम है क्या एक बात कहो हूं वही चाहिए इसे नित्य का बहुत शौक है अपनी चाया में रखकर इसकी कला को चार लोगों के सामने दिखाने लाइक कर दीजिए खुद चार लोगों के सामने चले जाओ आप जो भी कहेंगे करेगी कहिए ना मैंने करूंगी बहुत अच्छा करती है ये सुशिना तुम ज़रा करके दिखाओ सब के सामने मेरी बेईज़त ही करा दी सोचा था निर्ति सीकर कुछ बन जाएगी बच्ची है न जी और ये गुर्टों पेदाईश होते हैं क्यों कहानिया सुनाने वाले की बेटी है न इतना भी नहीं कर सकते क्यों बिटिया दोबारा आ गई मैं आपसे निर्तियों सीखने आई हूँ निर्तिय मतलब दिल से सीखना तुमसे नहीं हो पाएगा जाओ मुझे ने सिखाना तो मत सिखाईए मुझे नहीं होगा ये कहने वाले आपकोन इतना गमण अगर लोगों को पता चला कि तुम मेरी शीष्या हो तो मेरी बेज़दी हो जाएगी तुम जाओ बिटिया रत्य उसने अपनी इच्छा से नहीं सीखा जब उससे कहा गया कि तुम ये नहीं कर पाओगी तो इस बात को गलत साबित कर रत्य सीखने वाली जिद्धी बच्चिती सावित्त्री कदम नर्खडाने के बाद भी किसी ने उसके पैरों की तरफ ध्यान नहीं दिया सभी ने तारीव की उसकी आखों की तुम्हारे गुरु कौन है ये पूछने पर उसने पूर्णिया शास्त्री जी की तरफ इशारा किया किसी लग रही हुँ मैं सुने जेक हमारे अरुमोंदे नाट्य मंडली नाट्य के लिए आए हिंदी सिनेमा के प्रमुक अभिनेता प्रिफ्वी राज कपूर जी को साधर रोप से मंच पर अमंत्रिक कर रहा हुँ मुझे यहां इस मैंच पर आकर बहुत खुशी हुई है सब लोग उने बहुत अच्छी भूमिका ने भाई है इस तुम लोग नागेश्वरा को नहीं देखने गए क्या क्या मतला नट्राज थीटर में आया है ना पर वो लड़की जिसने कृष्ण की भूमिका यहां ने क्या नाम है इनका अपना नाम बता बेटी सावित्री कुछ तो बात है इस लड़की में काका यह क्या कहें दोस्तों मेरी बात याद रखना यह लड़की एक दिन बहुत कमाल करेंगे मैं तो कहूंगा आज स्टार मैं नहीं बलकि यह है कौन है जी वो प्रित्वी राजकपूर है भाई बंबई से आएं बहुत पड़े हिरो हैं हाँ कोई फिल्म तो देखी थी राजकपूर नाम का दुबला सा लड़का था उसमें हाँ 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 इन ही का बेटा तो है वो तुम भी बहुत सवाल करते हो चौधरी बहुत इंद सारा खर्चा काड़ कर आहाँ की बेटी के हिस्से में आया है ये चावन्नी पापा कोई हिंदी फिल्मों का हीरो था कोई कपूर मेरा डांस देकर अपनी गले का हाथ मुझे पहना दिया बाकी बातें बाद में बताऊंगी जल्दी चल चुड़ुलुमारे मुल्लुगाम वन्लुव नडलो तुड़ुमारे वनमयूरिने नीरे नमिते वनमयूरिने नेरे तनकर अधुमी नरिया निते नाकिष्वर्रा मारूट! मारूट! यहां देखो! मारूट! नाकिष्वर्र! उसके उजी देखा! जाचा! आँपटू! एशुर्प नखा! अरे बिचारी! बालराज ने ओटोग्राफ दिया क्या? ने! हाद दे! आजा! केवी चौधरी के समर्पन से टारंभ कर रहे हैं नवभारत नाट्य मंडली! नाटकों के बारे में हमें क्या पता होगा? क्या? हमें क्या पता? जानती हो सारे के सारे हॉल क्यू भर रहे हैं हमारी पेटी की वज़ा से! और ऐसे में सारा फाइदा वो ड्रामा वाले लेकर मुझे बस भीग दे रहे हैं नहीं होगा! वक्त बदल गया है! अब हम स्वतंत्र हो चुके हैं! इसलिए ये कंपनी शुरू की है! जब तुम पैरों में पाहल पहन कर चन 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 नाचोगी तो मेरी पेटी में पैसे खन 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 भरते जाएंगे! जी मौसा जी आप देखी हॉल भरा या नहीं? हॉल भरा है या नहीं? कहीं लोग जगड़ा न करने लगे इसलिए सुरक्षा के लिए दो पुलीस वालों को भी रखा है अब जल्दी करो जल्दी करो नाचक शुरू करना है! हेई! उठाओ परदा! टैंटेड़े! चलिए यहां से! ए गिरी लोग कहा है? लोग नाचक देखने नहीं आ रहे हैं सब फिल्म के पीछे पागल हो गए हैं आज हमारे गाव में नई फिल्म आई है तो फिर मैंने जो पूंजी लगाई थी दो रुपए तीन आने वो डूब गए सब तो फिल्म के पीछे पागल हैं सावित्री को फिल्म में भेज दो भाई तो तुम्हारी भी करवाई थी ना शादी क्या हुआ अरे तो क्या मेरी शादी नहीं करेंगे करा जाना है साब आरे नीज च्टूडियो जाना है कितने पैसे लोगे 25 पैसे साब वासाची ड्राम में चलते हैं ना क्यों भाई हमारा चेहरा देखकर लगता है कि हम लोग आप पचीस पैसे ही पाकड़ अरे हाँ इधार आजो कि अ मौसा जी यहां कितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग है है ना मौसा जी कि यह लो आपने पैचे रखो इतना ही तुम आंग रहा था आजो भी यह रख लो सुनो अब से तुम मुझे मुझे मौसा जी के कर मत पुकरना मुझे पापा कहोगी न तब ही इस बस्ती के लफंगों को डर लगेगा आजाओ चलो मतलब गाउं जाने के बाद भी बापा कह सकती हूं हाँ हाँ कहले न आजाओ जी पापा देखो अगर कोई तुमसे उम्र पू कि भाषा जानती हो अगर कोई मिल जाए तो उसे हाजी हाजी कहना ठीक है बेजवाड़ा से चौधरी आया है जाकर अपने डिरेक्टर को बोल दो कौन हो तुम मेरे पापा गोकी नेनी पैद बाबू ने यहां भीजा है इस फिल्म में मेरी बेटी काम कर रही है ऐसा है क्या तुम भी जाके लाइन में बेठो है यह कितना बेवतों है देखा नहीं जा सकते हैं तुम मेरे देवता हो और मैं तुम्हारी दासी हाँ हाँ ठीक है सामने देखो बिटी क्या डाहिनी तरफ देखो हाँ ऐसे ही ठीक है, हसो, जोर से हसो, जोर से पेद बाबू ने भेजाया जी, ये सब क्यों, मेरी बेटी इस फिल्म में काम करेगी गाम क्या है? सावित्री ये मेरे पापा है आप पेद बाबू को कैसे जनते हैं? वो हमारे मालिक है ये मेरे पापा है बार-बार क्यों कह रही हो वो क्या है कि नाटक में हर बात बार-बार करने की आदत है ना उम्र कितनी है चोड़ा स्टूड़ा सोला या चोड़ा मतलब वो समझ गया यह बड़ा रोल है यह लड़की काम नहीं कर सकती है नेक्स्ट किसी और को भीजो पापा यह कौन से स्टूडियो विजय वाहिनी स्टूडियो हमारे देश का सबसे बड़ा स्टूडियो है यह जाओ यह जाओ यह वह पुछलते वह जा रहे सुनो जी मुझे अरे अंदर जाना है भाई परमीशन है क्या भेजवारा से वीके चौदरी आया है गोकी नेनी पेद बाबुनी आ भेज़ा है जो भी हो पहला परमीशन लेगे आओ जाओ यह से जाओ पापा चले क्या नहीं बेटा परमीशन चाहिए यह नहीं खाने के लिए खाने के लिए ना हाँ चलो अंदर बैचाओ चलो पापा उत्रो आराम से हाँ आहा विनायक अच्छा शकुन है हाँ जोडते हैं यह भगवन बिना किसी विगन के मेरी बेटी को हीरोईन बना दो इतनी कृपा करो भगवन भगवान कहां गए अंदर चले गए चलो चलो सुनिए भाई सुनि यह क्या बीडी फूखने के लिए यह जगा मिली यह फिल्म सेट है जानते हो मैं इस फिल्म की हिरोईन हूँ पहले बीडी फेको रंगराव जी शॉट रेडी आपका चलो रैसे सीव में आपके हाद सिगार होना चाहिए वह नीचे गिर गया चलो शॉट लेते हैं जी इस फिल्म का नाम क्या है सावकार हीरोईन फाइनल हो गई है हाँ हो गई है कोई नई लड़की है जान की नाम है उसका नई लड़की जान की है आ हेरो कौन है इसमें हमने वह जो प्रेक्टिस कर रहा है पहले लड़की है पहरा रामा राओ पूरा नाम नहीं है क्यो नहीं है नंदमुरितारक्रामा राओ आपकल राष्टा फटकर आये ब्रदर पर जीनी के अधिकार रिक्ला ने आपकल राष्टा फटकर आये ब्रदर यह नाम याद रखना होगा वैसे आप है को सब्सक्राइब पापा इसकी बाद ट्राम में चले मैं यहां यहां वापस लोटने के लिए पैसे गिन रहा हूं और तुम्हे ट्राम चाहिए यहां उम्र सोला ही बताना कि आज को ओडिशन खतम हो गया है आप लोग जा सकते हैं अब कि लड़की किसी में फिट नहीं हो पाएगी अब गधे तू क्या जानता है कास्टिंग के बारे में तमिल नहीं आती आप लोगों को एक भाषा नहीं आए तो क्या हूँ आपकी आखें कई भाषा है बोलती है नाम क्या है आपका सावित्री बहुत प्यारा नाम है तुम्हारा बड़ी स्टार बनोगी मैं भी तब से यही कह रहा हूँ ना लेकिन ये नाला एक स्टूडियो वाला में अंदर आने दे तब तो रीली सॉरी अंधा है ये इसे असली टैलेंट की कदर ही नहीं है पागल कहीं का ये सलेकर मैं राम स्वामी गणेशन हूँ लेकिन यहां सब मुझे जैमेनी गणेशन बोलते हैं इनकी कुछ फोटोस लेलू आपकी इजाज़त हो तो हाँ ठीक है थोड़ा इस तरफ डरो मत सिर्फ फोटो के लिए थोड़ा फेस ढूखाँ श्माइल प्यूड़िफॉट ये लिटिये रेकमेंडेशन लेटा और किरदार फिलहाल अभीन के लिए कोई रोल नहीं है थोड़ा इंदजार किजिए ये बात पहले ही बता देनी चाहिए थी ना थाली सामने रखकर कल खाना पर उसने की बात कर जल्दबाजी मत कीजिए बच्ची तो है अभी मैं कोई बच्ची नहीं हूँ चलिए पापा गाउं में सावित्री का सभी ने मजाक उड़ाया था कि फिल्म में हिरोइन बनने गई है लेकिन फिल्मों में काम ना मिलने की वज़ा से उसने पहले की तरह नाटा करना शुरू कर दिया पर इस बार फिल्म ने खुद सावित्री को डून लिया सुनिये यहां केवी चौधरी कौन है क्या उसे आपका पैसा चुका नहीं मैं ऐसा कुछ नहीं है फिर तो मैं ही हूँ नमस्कार जी मेरा अनाम किष्ण मूर्ती है साधना नाम की फिल्म संस्था में काम करता हूं हम एक नई फिल्म बनाने जा रहे हैं उसमें आपकी बेटी को हीरोइन नमस्कार दुबारा मदरास जाकर फोटो कीचवाने के हिमत हमें नहीं है आप जा सकते हैं सुनिये चौधरी जी इस पत्रिका में आपकी बेटी की फोटो देखने के बाद ही आया हूं है क्या मेरी फोटो पापा ये फोटो तो जेमनी गनेशन ने ली थी ना नागेश्वराओ जी आगे क्या सामने देखो मेक अप करने के लिए एक और बाल बनाने के लिए प्रतिष्ठा बढ़ जो गई है कल पोस्टर में एक तरफ होंगे एंटी रामा राओ एक तरफ होंगे नागेश्वरा और बीच में होगी तू तब आगे देखना अपना रो इधर आओ एक अच्छी सी फिल्टर कॉफी लाओ उसमें चीनी थोड़ा अच्छे से डाल कर लाना और सुनो कुछ नहीं जाओ शॉट रेडी है मेडम बहुत अच्छा है शॉट रेडी का मतलब है वो तुम्हें बुला रहे है मतलब नाकिश्वराओ जी आगे पापा एलभी प्रसाद जी आपकी हीरोईन सावित्री यही है परचो परचो एए ठीक है ठीक है हीरो नाकिश्वर आगे है आज आएंगे और कहां जाएंगे पहले तुम सीन सुनो तुम अपनी दोस्तों के साथ कार में आ रही हो तब सामने से बैल गाड़ी पर हीरो अकर ह हाँ वही आपने बाप को रोड समझाए क्या है हटो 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 ऐसा बोलोगी अपने बाप की सणक समझी है हटो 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 गुड गुड तब वह मानता हूं कि अरोड तुमारे बाप की है अब हटो बस ऐसे ही वैसे यह हमारी हीरोईन सावित्री नहीं लड़की है नमस्ते हीरो नागेश्वर जी आगे अरे सुनो अरे सुनो शूट करते हैं इधर आओ कैमरा रोलेंग एक्शन एए ये सड़क नागेश्वर राव जी की समझी है हटो हटो सावित्री ये नागेश्वर राव की सड़क कहां से आगे इस पार वो ठीक ठीक करेगी पहले कभी लड़कों के साथ काम नहीं किया है न इसलिए ये रोड अपने बाप का समझाए क्या बोलोगी ओके एक्शन ए नागेश्वर राव सड़क मेरे बाप की समझी है ए ये रोड मेरे छी मेरे बाप की सड़क छी अपने बाप की रोड छी ये रोड मेरे बाप की अरे पापा रोड अपने बाप का समझा है क्या रोड अपने बाप की समझा है क्या एक्शन क्या है ए अपने बाप की रोड छी समझे है क्या इस लड़की को कौन लेकर आया रहे मुर्थी इधार रहा सर नाटक में देखा था मैंने फिल्म को मजग समझ रखा है एक्सप्रेशन नहीं है डायलोग याद नहीं होता है सुनो सिर्फ नाटक करने से कोई अभी नित्री नहीं बन जाती हमारा समय बरबाद मत करो तुम फिल कोई बने चली आती है सुनो भाई मेरा सिर्फ हट रहा है एक फिल्टर कॉफी लाकर दोगे अच्छा वाह चांच दे रहे हैं जाकर लाइन में खड़े होकर ले लो इस फिल्म से अब कोई फाइदा नहीं है देखो हम आज रात की गारी से अभी फिल्मों में काम करने की बा मैं उस दुकान तक होकर आती हूं ठीक है मैं आजोंगी बाद में मिलते हैं ठीक है ऐसे गुस्से में क्यों बैठी हो मैं आक्टिंग के लायक नहीं कहने वाला वो कौन होता है यह सब यहां चलता रहता है दिल पर मत लो ट्राम में घूमना चाहती थी ना देखो चले बाता है सबकी सामने कहा कि मैं आक्टिंग के लायक नहीं करके दिखाऊंगी चलो चलते हैं नहीं तुम जाओ मैं बाद में आती हूं सुनो रेड़ी एक डांसर के किरदार के लिए तीन दिन का ओडिशन जरूरी है क्या छोटा होया बड़ा जरूरी तो है ना खोजना तो पड़ेगा ना पर आखिर कब मिलेगी जब भी मिल जाए उस लड़की को देखे वो लाल ओडनी वाली इतनी दूर से भी एक्सप्रेशन साफ दिखाए दे रहे हैं उसकी आँखों देशन रोग दो लड़की को बुला के लाओ रूनमे कैंदे मो इकर आनंते आरे दामोय मो मनकू मनकू धीरंडी रूनमे मनते ठड़निक येकरी रूनमोय अब इतना कह रहे तो दोबारत स्क्रीन टेस की ज़रूत नहीं है तुम्हें पसन आनी चाहिए ना देखो वहां डाइलोग्स याद कर रही है ना वो लड़की अब इस लड़की की बात कर रहे थें नहीं चक्रपानी जी नहीं एक बार देख तो लो चपन बार देख चुका हूं जी इस लड़की को डाइलोग बोलना नहीं आता सुनो डाइलोग्स याद हो गए ना हाँ ठीक है आपकी मर्जी एक्शन अब जेतलो लेकों नहीं चेपने माठलोग्स अब द्धाल का क्योंते आई दकर डबून्टे यंते नहीं इस्ताडू कानी लेदुगा आई नास तंता इंटी के इंटी के इंटी कोच नाथ सलके खुटूंब गवरवान के काच्र बेटी साड़ू अगर यही तुमने पहले कर लिया होता तो तुम्हें संसार्फिंस से निकालता ही नहीं ठीक है किस्मत में लिखा है कि मैं तुम्हें फिल्मों में लेकर रहा हूँ अब देखिए राघव जी मेरी बेटी को अब जाकर फिल्मों में चांस मिल रहा है मदरास में घर भी खरीद लिया है और अब यह लोग बंगाली दारुबाज की कहानी करने को कह रहे हैं मनिकपनि मांगल्याम तुम चुपरहओ मननपोल मांगल्याम डिर्रेकटर पुलय जी अच्छी कॉमेडी फिल्म है तो इसलिए आप्सकी फिल्म नहीं कर्पाएंगे जी अरे क्या हो गया तुरो कियो रही है पारवती जमीनदार से कैसे शादी कर सकती है मा जमीनदार कोन है अरे वह भुजंग रहा हो मा बुड़ा कहीं का चार बच्चे है साठ साल की उमर में शादी कैसे कर सकता है दीवदास भी नहीं रोक रहा है अच्छा तो ये किताब पढ़कर रो रही है पंगली कहीं की अब सोजा मुझे फिल्म करनी है मा लेकिन तुम्हारे पापा तमिल फिल्म वालों को हां कर चुके हैं वो भी करूंगी मैं कोई भी फिल बात करके मना ये ना वानी जी मैं कब से आपको जीवदास फिल्म साहुकार जानकी के साथ शूट करके बंद कर दी गई थी पता है ओ अच्छा ठीक है मैं ये कहना चार जी की उम्री सिर्फ 18 साल थी छोटी उम्री थी मेरी बात यह थी कि आप ही है थोड़ी देर रुख जा जानते हैं शंकर जी को तो नहीं जानता है लेकिन मैं बहुत दिनों से सावित्री जी पर कहानी लिखना चाहता था लेकिन आप आप आपने देवदास देखी थी नहीं नहीं देखी एंटिनी जी उसमें जमींदार भुजंग राव के बड़े बेटे का रोल किया था मैंने शूटिंग में जब भी सावित्री जी को थोड़ा वक्त मिलता तो मैं उनसे जाके बात किया करता था उनकी फिल्मों के बारे में ही नहीं उनकी पसंद नापसंद दुख सुक उनके कितने अनभाब सब ऐसे ही धरे रह गया है जो उनके बारे में लिखी नहीं पाया लेकिन अब सबको उनकी कहानी पता होनी चाहिए किशवने कहा उसने अपने इमानधरी देखी अब उनकी कहानी आपको यह पुरी करनी होगे क्या चाहिए, क्यों चाहिए, कैसे चाहिए, ये बताओ, क्या दोगे, हाँ, पाइल ही दोगे न, उझे परिशान करने के लिए, तुम्हें परिशान करने के लिए, तुम्हें रिजाने के लिए, कट, पॉडोसी लड़की की तरह दिखना चाहिए सावित्री थोड़ी और मौत हुमियत चाहिए जी डिरेक्टर साभ सुनो लड़की देवदास में नागेश्वर राव को मत देखो नागेश्वर राव में देवदास को देखो समझ गई अरे हीरो साहाब आप पारवती में सावि को देखिए ठीक से करना अब भी कुछ नहीं बिगड़ा है किसी सेनियर आट इसको ले लेते हैं यह कोई साधारान किरदार नहीं है परवती है इसमें कुछ तो बात है मानिक क्यों देखते हैं पायल देकर मुझे परिशान क्यों किया जा रहा है अरे वहां तमिल फिल्म व क्या हुआ तमिल नहीं आती क्या शुरू में कुछ नहीं आता है धिरे धिरे तुम सब शिख जाओगी अभे अभी कुछ नया लिखा है मैंने मतलब जिन्दगी भर जीस मंगल सुत्र को सीने से लगाये रखा है वो कितना भी भारी क्यों नहों हमें उसे खुशी-खुशी ढोना चाहिए इसे पढ़िये इस भाषा को जितनी सुन्दरता से बोलोगी उतनी ही जल्दी तमिल इंडर्स्ट्री को हिला कर रख दोगी हिला कर हिला कर रख दो सावित्री यहां देखो कहा था ना एक दिन तुम बहुत बड़ी स्टार बनोगी सही कहा था ना आप यहां फिल्मों में से फिरोईन होती है क्या फिरोणी होते अरे हां मुझे याद ही नहीं आया कि जी जी आप ही हैं मदरास आकर आपसे मिलना भी चाहती थी वो क्यों आपकी लिए हुई फोटोस की वज़ा से मुझे फिल्मों में चांस मिला वेरी वेरी थैंक्स नॉंसेंस तुम में टैलेंट है इसलिए तुम ही आओ वैसे शूट का फॉर्स डे कैसा रहा यह सिनिमा और यह भाशा मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा यह क्या है किताब पढ़ने के लिए भाशा का जानना जरूरी है भाशा जानने के लिए किताब का पढ़ना जरूरी नहीं तो फिर कैसे आएगी ये भी आप ही बदा दीजिए जिंदगी जीने से आएगी वो कैसे जीनी होगी शूटिंग खतम होने के बाद मेरे साथ चलो जीना सिखा पापा से क्या बोलूंगी जो भी भाष आती है उसी मैं बोल दो बेल्कुल भी नहीं मेरी किताब मुझे दी दीज़े अभी तक तुम्हें डायलग याद नहीं हुए अच्छे से पढ़ लो अभी वहां पर कोई तुम्हें ही देख रहा था वो लोग शायद तुम्हें अपनी फिल्म में काम करने के लिए कहेंगे उसे भी हां कह देना अरे उसके बाद तो हम पर पैसो की पापा गुरू जी ने क कोस्ट्यूम्हें के लिए बुलाया है मैं खुद घर आ जाऊंगी हुँँँँँँँगी अरे इतना बड़ा लंगूरू अच्छे ना सिखाने के नाम पर अस्पाल क्यों लिकराया हूँँँदगी शुरू और खत्म होस्पिटल से होती है ना क्यासी अँटी ठीक है ना तुम यहां बेट के इंसे तमिल सीखो मैं आप ही याथ हूँँँँँँदगी पोड़ा मेला साकरमा और लट्टी ले और सीले भिले लट्टू पेरी यह रोदना यहन इदि तिंगादे आदि तिंगारे ने वरे इंसा अलो क्या घह रहती आंटी जब समझ ही नहीं आया तो कैसे बताओं कि क्या कहा बातों को समझने के लिए भाशा का जानना जरूरी है पर दिल को समझने के लिए तुम्हें दिल से बाते करना सीखना होगा क्या हुआ है कई वली तांग मुड़ी लब्मा कई कई मतलब हाद तलविदी मतलब किसमत ना तलविदी मतलब किसमत कई मतलब हाद वेरी सॉरी, वेरी सॉरी चार, नाल नाल का मतलब चार नाल मतलब चार है ना दादे उनना वृदम मतलब इसका मतलब है भूखरताल हस क्यों रहे हो इन सब लोगों को अलग तेलगू राज्य चाहिए और मांग रहे है तमिल में भाशा में क्या रखा है उसमें छिपी भावना को समझना ही काफी है कड़तिल केड़कर ताली एवलो कनमा अरु दालू अध कड़से वेरिकें तांगर मनपोकों भक्ति, काद, अन्ब, पास, नेयर्मै अधि, इस रहला में रूंबा मुख्यों इद कोड़ा यह माण के लेवी दिकेले आपा आपा, आपा आपा, आपा आपा, आपा सोलनेगा बोलो ना, बाबा कड़च कर दो, कड़च बेटी तुम्हें तमिल बोलते हुए सुनकर तमिल लड़कियां खुद चौक जाएंगी तुम्हें तो डबिंग की भी जरुरत नहीं है अरे वाह तुमने तो बहुत बढ़ है सदा तेरे ले तड़ पे मन सुनले जरासनम हर एक मोड पे चाहू तुझे चाहत ना हो कम यही चाहे दिल ये यही चाहे दिल ये कटे जिंदगी संग तेरे हर्पल तेरे ही एकड़ पे मन वानू तुझे ही अपका सजन्ग हर्पल तेरे ही एकड़ पे मन रम हर्पल तुझे हाँ हर्पल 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 कि अपर देज़ और कितनी देर अंदर से पील होना चाहिए रहा है आग या नहीं एक मिनिट एक मिनिट है अचोचता हम कुछ हम इनके सोचते सोचते कहीं मुझे न नींद आजाए तो चलो नींद उड़ा देता है पापा के साथ तो कभी खेलने का मुका हिने इन आजाए पापा के साथ तो कभी खेलने का मुका हिने जो चाओदरिशा ने कभी खेलाया न है वह एक मेरे मौसा है बापकी तरह पाला जरूर है लेकिन पता के कहला नहीं उन्हें तिसे भी देखती हूं सोच प्यापा ऐसे होते मुझे गोद में लेकर खिलाते प्यार करते लेकिन अब वो उमर भी तो वापस नहीं आएगी सावित्री उठो उठो क्या हो इस पर खाड़ी हो पताता हूं आजब पीछे से पकड़ो तेरे संग मिले सुकूं मेरे हम्दं मोरे मन बसिया हर पल पिरे मिले पड़न मन वादू पुझे अपका सचंग हर पल पिरे मिले पड़न मन देवदास पारवती से शादी करता तो अच्छा होता ना उनके लिए तो अच्छा ही होता लेकिन फिर तुम्हें ये फिल्म मे εह मिलती ना पारविती की शादी हो गजी तो क्या उसे चोढ़ देगा। देवदास के पियार की ताकत इतनी थी शायद छोड़ना ही देवदास की ताक्त है मतलब देवदास की पहले शादी होई होती तो क्या पारवाती दूसरी बीवी बन कर साथ रहने को तैयार होती हाँ, क्यों नहीं होती प्यार किया था न वो देवदास अगर जैमिनी गनेशन हो तो मैं शादी शुदाओं सावित्री मेरी दो बेटियां भी है डॉक्तर बनना चाहता था फर मेडिकल सीट के लिए पैसे नहीं था मेरे गले में स्टेदिस्कोप के बदले मामा की बेटी अलमेलू के गले में मंगल सूतर पहना दिया गया मामा तो चल बसे डॉक्तर बनने का सपना देखने वाले इस रामा सौमी गणेशन को किस्मत ने अक्टर जैमिनी गणेशन बना दिया शादी के बाद मेरा पुष्पवली के साथ अफैर था ये बाद बिलकुल सच है लेकिन सावित्री वो प्यार नहीं था अब मैं तुम्हारे साथ हो और तुम ही मेरा प्यार हो शादी शुदा इंसान को प्यार हो जाए तो ये प्यार की परिक्षा है या शादी की यही सच है सावित्री मेरा आदीत सच है मेरा प्यार भी सच है क्यों मनिकम अभी भी तुमको सीनियर बड़ी हरुन चाहिए क्या मैं नहीं छोड़ूगी अन्ता क्यान किये ना जीविता ना भे लुगिंदे ना आजया निराजे ना मिगिले विशिंदे रुको यह क्या है सावित्री ऐसे क्यों ब्लियाव कर रहे हो अगर कोई देखेगा तो क्या सोचेगा छोड़ी मुझे अजया जिली पितना ला जेली में मरसी थी वो अजया जब तक कसम नहीं खा लेते के पीना नहीं छोड़ो के मैं यहां से नहीं जाओंगी कसम देकर यह बचिवी शांती भी जहिनना चाहती हो पारो कट सावित्री कट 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 अरे कट कह रही है सावित्री क्या कर रही हो उस फिल्म में ही काम करने से मना किया था और अब वहां सिर फोड कर आ गई वैसे सच में तुमने सिर क्यों फोड़ा नागेश्वाराव ने सच में पिया था क्या नाटक था अरे ऐसे क्या देख रही हो नजरे जुकाओ दुबारा अगर तुमने ऐसा काम किया ना तो तुम्हारे दाथ तोड़ दूँगा तोड़ दीजी सर ये तो गलत है ना सीन दमदार बने फिल्म अच्छी बने इसलिए कुछ भी करवाएंगे क्या सिर्फ नाटक है किरदार में डूब जाना अच्छी बात थोड़ी है कि मेरे तारीफ की या मेरा मजाग उड़ाकर चला गया अभी हर जगह अभी न है जब अभी ने हैं अज़िये ऑसे ही होना चाहिए अच्छा डाइलोग है इसे बुछोगी तो तुम्हारा नाम होगा तेसे पक्तो में आता हो खीचो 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 उपर खीचो खाँ कर दो यहाई। मत अए। मंसा वाचा कर्मना, तीन गाठे बांदूंगा, मंसे गाठ पड़े तो ही उसे बंधन माना जाता है, जब वो ही ना हो तो कोई कुछ भी कर ले, वो बस सौधा ही होता है वो सौधा जिन्दगी भर का होता है, बीच में छोड़ा नहीं जाता ना? अगर ऐसी बात है तो, खयालों में भी दूसरी औरत नहीं आनी चाहिए, लेकिन तुम तो आ गई ना? घर में पत्नी के होते हुए, मेरे बारे में कैसे सोच सकते हो? क्योंकि दिल में तुम ही हो अम्माडी शादी मेरी मर्जी से नहीं हुई थी, और मैं प्यार में आगे भी नहीं बढ़ना चाहता था, लेकिन खुद को रोक नहीं पाया अगले जनम में हम एक होंगे ये विश्वास दिलाओ तो, मैं इसी वक्षुशी से मर जाऊंगा मैं मौच से नहीं डरता सावित्री, और अगर अगला जनम नहीं हुआ, तो जैमिली सावित्री की प्रेम कहानी भी देवदास पारवती की तरह अधूरी रह जाएगी एक ही जनम हुआ तो, हमें ऐसे ही रहना होगा जिन्दगी में आधे से जादा वक्त, क्यामेरा के सामने अक्टिंग तो करी रहे हैं, जो थोड़ी बहुत बठी है, उसे तो झीले जिन्दगी में अक्टिंग तो कर सकते हैं, लेकिन अक्टिंग जिन्दगी नहीं बननी चाहिए लेकिन ऐसे कैसे आप शादी शुदा हैं शादी शादी जब इंसान जंगल में रहता था तब क्या शादी होती थी मन्स से अगर रिष्टा हो तो शादी की कोई ज़रुवत नहीं है सावित्री क्या मैं तुम्हें पसंद हूँ क्या तुम मेरे बिना जी सकती हो देखो सावित्री मुझे सिर्फ अपने प्यार पर यकीन है शादी पर नहीं हमारे जैसा प्यार मिलता नहीं है सबको निर्संकरा सावित्री मैं रामस्वामी गणेशन इस चामुडेश्वरी मा को साक्षी मान कर मन से वचन से कर्म से तुम से शादी करता हूँ फिल्मों की तरह इनोंने कितनी आसानी से दूसरी शादी कर ली ना यहां एक शादी नहीं हो पा रही है और वहां दूसरी बार क्या कहां मुझे यह नहीं पता था कि सब्सक्राइस के पहले उनकी शादी हो गया दिवद्यास मनपोल मागलम दोनों फिल्म उनकी शादे के बाद ही रिली स हुए थी और उन दोनों को साथी में सक्सेस मेली थी कि उसके बाद तीन चार साल तयक कि CI हिट्स थी कुछ फ्लॉप्स उस वक्त अंजली देवी जी भानुमती जी पड़ी स्टास थी सावित्री जी अपकमिंग थी ओरिजिनली मिसम्मा भानुमती जी थी एक बार उनके और चक्रपानी के बीच जगड़ा हो गया और उन्होंने फिल्म की सारी रिल्स जला दी देवर हजीब दास्ता है ये अरिवालू एरंदिडूं पदिनान सदि पदि विरोध मिगवे दिदंद दिजी इदंतरूं वाल्वे रावोई संद मामा माविंत गाध विनुमा रावोई संद मामा ये किस लिए पहले दीवाले नमस्कार जी इतनी देर क्यों लगा दी हूपर बच्ची आपका इंतजार कर रही है जाए ये सर अब पठाके क्यों नहीं जला रहे हैं पठाके हां सब जला रहे हैं मुझे ऐसी आदत नहीं है पठाके जलाकर धुआ कर लो फिर अपनी तबियत खरा हलो जरा इधर आओ सर वो मैं अंदर बस ऐसे ही जा रहा था तनमत में मोत अनदी मनमत मसले फड़ दो मनमू मनदनु माटे अनमी ये दुतानन दो जैबो शेखर बॉक्स ले जाकर कार में रख दो जी माडम क्या ये सब जैमिनी की पहली पत्नी को पता नहीं चला उन्हें पता था है नहीं मैं नहीं जानती लेकिन सावित्री जी उनसे बहुत डरती थी एक दन स्टूडियो में उन्हें देखकर शूट से ही भाग गई जूप हो जाओ बेहन बेचारी बेटी ने रुलाया है काजल न उतर जाए तब तक रोने तो रोती रहो तुम्हारा तमिल लव लेटर तेलगू में पड़ो इसे आप बाड़ी अब तुम्हें देखे बिना नहीं रह सकता हम दोनों रात को बीच पर घुमने चलेंगे मैं नीचे आकर दो बार कार का हॉन बजाओंगा तुम्हारा प्रेमी गणेश कि मैं वो पापा कि मुझे पापा कहने का हख हो चुकी हो तुम यह सब क्या किया तुम्हें कह दे यह सब जूट है सच है कि मैं समझ नहीं बारियों कि आप लोगों को कैसे बता हूं मुझे माफ कर दिने किया तुन नहीं है शरम नहीं आई विजे पापी नहीं कि इन जाने में हो गई गल्दी उससे जान बूच कर किया उनकी पत्नी और बच्चे हैं यह जान कर भी किया प्यार करके किया तुझे ना शरम नहीं आई तुझे सब कुछ मिट्टी में मिला दिया हाथ से निकल चुकी है तुम्हारी बीटी अब कुछ भी नहीं हो सकता सिर्टो मैंने चड़ाया था ना चपल भी मुझे पढ़ने चाहिए अब ही आएगा ना आने दो उसे दो हॉन बजाएगा ना परसों ही खरीदा है इसे इतनी जल्दी इस्तिमाल करना पड़ेगा नहीं सोचा था अब बड़ी रो यहां अंदर पापा उसे मारने के बाद यह दर्वाजा खुलेगा शादी की है शादी किसी ने भी अगर दर्वाजा खोला ना तो तुम सब को गोली मार दूंगा अड़ो कराद बड़ो पो, सुषाट के लुए!! यह… is अप्राँ, यहाँ!!!!! हुए... रह्ए रहा घरा कवि नगना जान कर दो में कर दो प्राइब प्राइब प्राइब। यह कौन आइमा? रेवती, जा कर सो जाओ, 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 अब रोने से क्या फायदा? चाए पी कर कपड़े गदल लो। चुप हो जाओ, रोना बंद करो, इतने दिनों से सोच रहे थे कैसे बताए, इतनी आसानी से हो गया सब कुछ वो आपको मार डालेंगे, मौसा जी बहुत गुस्से में उनकी प्यारी गुडिया को अगर कोई कमीन अपने जान में फसाएगा, तो उने गुस्सा आएगा ही न? सब ऐसा ही सोचते है सावित्री, उनकी गलती नहीं है, तो अब क्या करें? प्यार, प्यार किया है न? छोड़ दो, वो तुम्हारे लिए सही नहीं है शादी की है हमने रोज एक्टर बनने के लिए कितने लोग मदरा साथ हैं जानती हो, तुम बन गई, उसकी खीमत जान लो शादी की बात पता चली तो कोई काम नहीं देगा तुम्हारा करियर खतम हो जाएगा सावित्री शादी की है हमने तुम्हारी मर्जी क्या तुम्हारी मर्जी? इसे शादी करनी है ये बात मुझे बता दी होती तो महराजा की तरह रिष्टा लेकर आता? ये कहां से मिल गया तुछे? चप्तल से मारूँगा मेरे घर में बात करने के लिए दू कौन होता है चोदरी एक मिनिट शादी शुदा इंसान के साथ इतने शादी किये इस बात पर इसे थपड मारना चाहिए था और आप इसका साथ दे रहे हैं अगर शादी किये भी नहीं ये उसके साथ रहती तो तुम्हें अच्छा लगता चोदरी मानने मनने का वक्त बीद गया आशिरवाद देने का वक्त है जब उसके पहली बीवी मान गई तो तुम्हें क्या है? मुझे क्या है? जानते हैं इसे हिरोईन बनाने के लिए मैंने क्या-क्या नहीं किया? खुद भूखे पेट रहकर जो कुछ भी कमाया था वो सब इसी पर तो खर्च किया? मेरी कमाई से मुझे कुछ नहीं चाहिए घर, गाउं की वो जमीन, सब कुछ जो भी कुछ कमाया है, सब आप ही रख लीजे लेकिन हमें जी ले दीजे तुम्हारे सपनों को तो मैं भी जी रहा था ना? पर तुमने सब कुछ बरबाद कर दिया यह सब क्या है? शर मानी चाहिए, दूसरे पेपर वालों ने मुझे पर जोक्स और कार्टून बनाने शुरू कर दिये हैं लिखते हैं मैं ही शंकर जी हूँ, देखो, दिखाए दिया मैं सब से मिला सर, एक्टर्स, डिरेक्टर्स, प्रेडिूसर्स, उस नम का कोई है ही नहीं सर उन्होंने चिठी में ओ नाम लिखा था ना, मतलब जरूर शंकर जी नाम का कोई है उस नाम के बिचे कोई कहानी है, वो कहानी क्या है मुझे जानना है इसका पता लगाने वाले को इस पेपर का सब एडिटर बना दूँगा तंखवा दूँगा हजार उपया रानी, फ्रेंट पेज पर रार्डिकल चपाऊँगा अब खड़े-खड़े मुझे देख रहे है, जाओ फ्रेंट पेज नाहीं आज तक शंकर जी शेखर को मिले नाहीं मुझे मिले पता नहीं कहा होंगे देखते हैं अब ये कहानी कहां तक जाएगी सावित्री जी आपकी शादी को थीन साल हो गए क्या ये सच है? आप अपनी पहली वीवी को तलाग दे देंगे, क्या? सावित्री जी, अब आप फिल्म नहीं करेंगे बस, नो कोशन्स, फ्लीज जाएए हो गया, जाएए जाएए कुम्ब कॉणम सामबर, ये तुम्हें दाल से भी अच्छी लेगेगी देखो, नमक ठीक है न? तुम ऐसा लग रहा है क्या? क्या हमने जो किया वो गलत है? अपनी मा, मौसा जी, गुरू जी, सबको दुखी किया हमने मैं ही पागल हूँ क्या? हाँ हो, हमारा प्यार देखकर कोई भी कहेगा कि हम दोनों के दोनों पागल है, कहने तो? नमक ठीक है? हमें दुनिया के बारे में भी तो सोचना चाहिए था ना दुनिया? सावित्री गणिश्य ने शादी कर ली तो क्या वो काम छोड़कर घर बैठ जाएगी, नॉनसिंस जैसे हम शादी से पहले रहते थे, अब भी वैसे ही रहेंगे चलो, शाम को भाहर चलते कहीं बाहर जाएंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं क्यों? शादी से पहले तो पूरे शहर में घूमते थे शादी के बाद छुपने का क्या मतलब है? कोई परिशानी ना हो, इसलिए हमने शादी की थी ना? शादी ही परिशानी बन जा तो क्या फाइदा? ऐसा है? तो चलो, फिल्म बहुत अच्छी थी सुजिन होट ने तो बहुत अच्छा अभी नहीं किया तुम्हारी फंदेकर, वो भी यही सोचेंगी हलो, कहां चले? पहली बार ऐसे पती-पत्नी की तरह बाहर आए हैं इतनी जल्दी घर नहीं जाएंगे हम ये लीडिये, हमारी तरफ से फ्रेंड्शिप का तौफा अरे, अब एक और तौफा क्यूं? भूक लगी है, खाना खाते हैं अपनी औरत को छोड़कर, पराई औरत के साथ कैसे घूम रहा है? अच्छा बढाली है, ना? सुने, जेमनी को देखियो, उसके साथ कैसे घूम रहा है? आकिर के लाएगी तो उसकी दूसरी बीवी ही ना? अब मुझे भूक नहीं है, चलिए हम घर चलते हैं अरे सीव, यह क्या करने हैं अब? हलो, लेडिज और जेंटलमेन मेरा नाम जेमिनी कडेशन है पहचांदे हैं ना? वहाँ देखिए, वहाँ जो सुन्दर लड़की खड़ी है वो मेरी बीवी है और आम शूर आप सब उसे भी पहचानते हैं नीचे आ जाएए ना? आप सावित्र को सिर्फ हिरुइन के रूप में जानते हैं लेकिन आज मैं आपको दूसरी सावित्री से मिलवाना चाहता हूँ जिसे मैंने अपना दिल देकर उससे शादी की है ये है मिसिस सावित्री गणेशन मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ मिसिस सावित्री गणेशन जानी मैं आपको दूसरी गणेशन जाने नन सुनो गुजे मन का को ना को ना रात दिन रहना तुम सकोगे मेरे प्यार बिन आसमा में खो जाए साथ हम प्यार के लिए पड़े ये वंक को आओ इंतजार है हर पल तेरा दिल की बात अब तुम कहो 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 मादला के इस जहां में आओ घुम जाए हम जान सुन जान सुन जान सुन तू मेरा रोप है तू मेरा रंग है तू जिसे ही मेह की अंग मेरा भूलो की खुश्बतों रह मेरे रोबरों तू ही मेरे दिल का है सुरूर साथ तू है अगर मिल गए दोनों जहां कुम घुनाए ये समा प्यार की दासता तो जहां मैं वहां धड़कनों के सुन सुबात मेरा कह रहां प्यार की सुनों सदा चागतारों से भी आगे अपने भीर के अगर आजो आवे अंपर नाचे धरते चाहे कुछ भी कहो लेकिन जहमीनी में चाम तो है अब समझ में आ गया कि सावित्री जी को उनसे प्यार क्यूं हो गया था सावित्री जी कोई नहीं बहुत लोगों को हो गया लेकिन वो भी तो सावेतरी जी सब प्यार करते थे, वन्ना ऐसे सब के सामने ही बगवान. लेडीज एन जेंटलमेन, मेरा नाम है अन्थनी. वहाँ जो लड़की खड़ी है ना, वो है मधुर वानी जी, बी ए गोल्ड मेडलिस्ट. लेकिन आज मैं जब स्वानी जी को देख रहा हूँ न, वे एक मिनट, मैं आपको उनसे मिलवाना चाहता हूँ. जो वानी जी सिर्फ मुझे दिखाई देती हैं, जानते हैं उनकी आँखों में मुझे क्या दिखाई देता है? सच्चाई, सच्चाई दिखाई देती है मुझे, वानी जी आज, वानी जी मैं कब से आपसे कुछ कहने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं आपसे, एंधिनी जी, चलिए, नीचे आईए. जैमिनी सर, थैंक्स. बाई. बाई. मा, क्या? एशुप्रभुबर आपके क्या राय है? उन पर मेरी क्या राय होगी, ये कैसा सवाल है पगली? मतला, दूसरे धर्म के बारे में तुमने बहुत से किताबे पड़ी है, ना? ब्रह्मा जी ने कहा था, इश्वर एक ही है, धर्म चाहें जो भी हो, अंत में जाना तो परमात्मा के पास ही है, ना? अच्छा? तो फिर दूसरे धर्म के लोगों से शादी करें, तो… तो ब्रह्मा जी, अरे वो सब बाते छोल, इस नर्खी को पला नहीं क्या हो गया है, चल चल पहरे भगवान के आगे माफी मांग, चल, राम, शादी के पाद सावितरी जी का सेने कारे खत्म हो गया, क्या सब को ऐसा लगा था, नानी? लगा तो था, पर असल कहानी तो वहीं से शुरू हुई अरे, गुरु जी, आए, आए, बैठे कैसी चल रही है, ग्रहस्ती? अभी तो दो फिल्में शुरू हुई है, देखते हैं कैसे चलती है ये दो फिल्में पूरी हो जाए तो, अभी ने छोड़कर जबजी वाले से रोज मोलभाव करते हुए क्या बनाना है, क्या करना है, उनका इंतजार करते हुए ये चोटी सी जिंदगी खुशी से बीच जाए, उतना ही काफी है प्रतीभा जब इतनी होना, तो दुनिया में कोई सीमा नहीं होती समझी, हम लोग एक फिल्म बनाने वाले हैं केवी रेड़ी जी का कहना है, उस किरदार के लिए वो तुम्हें ही लेंगे मैं नहीं कर सकती गुरू जी, मेरे लिए यही काफी है जब तुमको फिल्म की जरूरत थी, फिल्मों ने तुम्हारी जरूरत पूरी की न, अब फिल्म को तुम्हारी जरूरत है जानना चाती हो रामराव कृष्णा नागेश्वराव अभीमन्यो तुम सशी रेखा और फिल्म का नाम है बाया बजार सीन नमर 90 ठेक वान इन पाइन वंठकंबू पियालवारी दिंदू ओख़ख़णा के भूंदू हाहाहा हाहा हाहा कॉट क्यों पिंगले साब सौ दिन तक चले गाना ऐसा लिखने को बोला था आपने तो सौ साथ तक चलने वाला लिखती है मेरी लिखाई से तो अच्छा आपका निर्देशन है जनाब आपके लिखाई उनके निर्देशन के साथ साथ मेरा अभीने भी तो अच्छा होना चाहिए न बिल्कुल सही कहा दादा बहुत अश्रीयो तुम अभी तुम माया शश्री रेखा हो रंगा राओ की नकल कैसे करोगी देखता हूं संदे नहीं है माता वह वहां भी है यहां भी है चिद्वी लास दूशत चटूशत यहा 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 जरा समलकर जरा एकभनेश मेरा पिसा तक शांका समय त्थाइट, विरी। टोल्स नम् burner पर दोलन्य करांवा घ्राट याख…. हाएद। हाद। हाद। jack एक्सलेंट एक्सलेंट सावित्री बिल्कुल रंगाराओ की तरह एक्ट किया दादा दादा आप ही बताइए कि मैंने कैसा किया सोचा था तो मेरे पीछे से मज़ाग उड़ा रही हो लेकिन सामने रहकर माहा बाजार को ही चला रही हो घर जाकर नजर उतरवाले ना बेटी सा अरी कहां बताओ तो अबा अगर लिए हर किसी को ये मौका नहीं मिलता ये सब लोग तुम्हें चाहते हैं कि अगर प्रवेश है पहली पत्रिका आपको ही देने आई हूं ये जाकर उसी को दे दे अम्मा चांदिका है बीटा इतना बड़ा घर बनाने के लिए इतना पैसा अभिनेत्री ओ अभिनेत्री अभिनायनेत्री नट गायत्री मन भावन सब से पावन जनता की प्यारी अभिनेत्री सब की चाहती दुरगार उपम कड़ा में ना है तु किसी से कम बढ़ तुम आगे साथ के हम है नट राज तुनारी रूपम कड़ा के लिए अरपित है तू नई उचाई जाए तुछू सर आज से पहले तो आपने कभी सीन के डालोग नहीं वांगे थे रवी आज सावीतरी के साथ सीन है और डालोग कोई पर मुझे दो ओके रोज रोज आ रहे हो बात क्या है आपको देखने के लिए ही इतनी भीड में मैं दो मेहनों से धक्के खा रहा हूँ देख लिया ना अब जाओ यहां से नहीं जी गाओ में बोल कर आया था कि आपके पास ही कोई छोटी-मूटी नौकरी करूंगा क्यों मैटा दाल है कि पूरा पानी है खाना है तो खान तो जाओ यहां से चला दादा क्या दादा अच्छा लेडीज रेस के लिए 200 बीचपी कार ज़रूरी है क्या 200 नहीं 245 बीचपी वी एट इंजिन मद्रास की फर्स्ट कार पर इसकी फुल पोटेंशल देखने के लिए मेंस रेस में आनी चाहिए न क्यों नहीं अभी देख लेते यही कार लेकर मेरे साथ रेस करूँ क्या आपके साथ यह फिल्म नहीं है सावतरी छोड़ दीजिए ना कट जाएगी हरे नहीं कटेगी मैं इतना भी फास नहीं चलाओंगी क्या आपके साथ यहीं है मैंने परदे पर जिस विजया प्रड़क्शन से शुरुवात की हमने जिस माता को साक्षी मान कर शादी की उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा है विजया चामुंडेश्वे प्यार क्या है जाना रिष्टों को पहचाना तु औरों के खुशी पे लुटा दे हर खजाना लोक हित में ही है करम तेरा पावन ये रास्ता है इसलिए तुझे बिन मांगे मिल गया धनवे बब ये सारा पबलिक एनार, NTR, शिवाजी गणेशन की फिल्मों को देखने का इंतिजार करती है और ये लोग इंतिजार करते हैं सावित्र की डेट्स का सावित्री जी ने हमारे फिल्म क्षेत्र में बहुत तरक्की की है सावित्री, ये क्या कर रही हो तुम? सब लोग वहाँ इंतिजार कर रहे हैं तुम्हारा एक मिनिट प्रिद्यूसर साब, ये आम बहुत अच्छा है उत्रो बेटी, कोई यकीन नहीं करेगा कि तुम हिरो इनू मत करे, ये लीजे बड़े हिरोस के बदले में आपको ही पुरुसकार दिया जा रहा है इस पर आप क्या कहना चाहें? इसके बारे में अब मैं क्या बोल सकती हूँ? तेलगू सीनेमा, तामिल सीनेमा, इन दोनों में आपको क्या पसंद है? इसका जवाब कैसे दे सकती हूँ? एक मेरा माई का है, तो दूसरा मेरा ससुराल सुना है आप खाना अच्छा बनाती है? हाँ, बहुत खाती भी हूँ जो देखा ख्वाब तूने पूरा हुआ वो सपना बहारों की तरह तू सबका है अपना ये भाशा की दिवारे तुझे ना रोक पाए मुझी पहचाना, तुम्हारे बनाए स्कूल में ही मेरा पोता पढ़ने जाता है मैं है भगवान की, ते लुगू भाशा की है शान तू इस देश की पहचान है तू बाए हाथ के लोगों का दिल अच्छा होता है, क्योंकि दिल भी तो बाए तरफ ही होता है अहाँ, अब बिलकुल सही क्या है, मेरी खान से यही बात हुए थी हीरो सहा, ये मेरी बचपन की दोस्त, सुशीला हलो, हाव और यू? हाथ दिना सुना था, रानियों के महली इतने बड़े हुआ करते थी, फ़र अभी नेत्रियों के आज ही देखें पसंद आया विजी, हाँ, सरोज पुआ, आप लोग यहां कैसे? दीदी, मेरी शादी अरे वाँ, ये तो बड़ी अच्छी खाबर सुनाएं, बैटना तुम्हे और दामाजी को शादी में जरूर आना, जरूर आएंगे सत्या, वो नेकलेस देना जोती, इधरा ये तो बहुत महंगा होगा दीगी महंगे और सस्ते की तुझे फिगर क्यू है? दीख तेरे गले में कितना सुन्दर लग रहे है जब देनी लाइक हो जाओ लोटा देना शूटिंग कब से शुरू करना चाहते हैं? आप अगर टाइम देंगे तो दो महिने में शुरू कर देंगे ठीक है, डेट्स लॉक कर लो फिल्म भारत वर्ष के लिए हम दोनो दो लाक रुपे लेंगे वो क्या है के इस फिल्म में शिवा जी को हीरो लेना चाहते हैं हम वो सावित्री जी को ही लेना चाहते हैं अच्छे ऐसी बात है कोई बात नहीं है इतनी फिल्म में हमने साथ में कर लिये कि मैं खुद बोर हो चुका हूं कि सावित्री पता है प्रोड्यूसर साब ने कितनी अच्छी खबर सो नहीं है कि मुझे तुमसे थोड़ा ब्रेक मिल गया है चाई पीजे ना ठंडी हो जाएगी ना पाट नी नोट पलकाल सिलका नी बुगलो सिल्गुलो लकाल सिलका ना पाट नी नोट पलकाल चिलका पलकाल सिलका यहाँ चीकर सी सी सीलका नी मुले कवीना पलकाल लेनन्ददी नी मुराकराधा इल्वलेनन्ददी नी मुले कवीना चंदुर नी मिन्सु अंदमोलिकिन्सु मुद्धु पापाईवे नीनु कन्न वारिंटकस्टमोल नीड करगी पोये नुले यह तुम्हारे करियर की बेस्ट परफार्मेंस है माड़ी कॉंग्रासुलेशन्स थांक्यू लेकिन यह फिल्म में चलेगी तेलगू भाषा में यह फिल्म ऑडियन्स के पल्ले नहीं पड़ेगी बिलकुल आर्ट फिल्म के तरह बनाई है सब फिल्में ऑडियन्स के लिए नहीं कुछ फिल्में अपने अंदर के आर्टिस के लिए करनी चाहिए ऐसा नागिश्वर राओ जी ने एक बार कहा था फिल्म चले या ना चले पर इस फिल्म से मैं बहुत खुश हूँ इनको भी ये फिल्म बहुत पसंद आई इसलिए इसके तमिल राइट्स ले रही हूँ उस फिल्म को हम दो भाशाओं में नहीं बना पाए लेकिन एक दिन उसे तमिल आउडियन्स के सामने लाने की मेरी दिली इच्छा है थैंक यू मुक मनु सुल खरीड लिया बताया क्यों नहीं मुझसे पूछा तक नहीं पर आपको तो वो फिल्म बहुत पसंद आई थी न वो तब की बात है अब उस कहानी को कौन देखेगा वैसे भी कुछ क्लासिक्स को हाथ नहीं लगाना चाहिए क्यूं नहीं जरूर देखेंगे देखो राइट्स के पैसे गए तो गए लेकिन वादा करो तुम वो फिल्म नहीं बनाओगी आप ऐसे क्यूं के वादा करो नहीं बनाओगे उन्हें बेटा देने के लिए कितनी मनते मांगी थी तुमने देखो अब दुनों कितने खुश है सोचा था उसकी वज़े से पास आजाएंगे लेकिन पता नहीं क्यूंँ ऐसा लग रहा है वो और दूर होते जा रहे है आज का पेपर कहां है महीं आया साब अमारी कहां जा रही हो मंदिर जा रही हूं मंदीर तो फूल लेकर जाते ना पेपर क्यों ले जारी हो यह ऐह ला पेपर दे कि बेपर शुपा दोगी तो क्या मेरे बारे में जो लिखाए वह बदल जाएगा है पेपर वाले जो भी मर्जी में लिखते रहते हैं सची तो लिखा है तुम्हारी फिल्म में चल रही है मेरी फिल्म में पेट रही है मैं चाह रहा था कि तुम सबसे आगे निकल जाओ लेकिन मुझसे भी आगे निकल जाओ यह नहीं चाहा था इन सबका दिमाग खराब हो गया है अभी अगबार के दफ्तर में फोन कर देने दो, कोई ज़र होती है मारी, जाओ, मंदिर जाओ, यह सब क्या है, नटिंग, बच्चो, सत्या तुम लोगों को ले जा करें, जाओ, लेकिन पापा, पापा को कल सुबह घर भेज दूगी, अभी तुम लोग जाओ, भेज दोगी, तुम कौन हो भेजने वाली, मैं क्या कोई चीज हूँ, I am my own boss, लो, जाओ, खेलो, क्लब में कोई इस तरह सी बीटियों को लाकर शराब पीता है क्या, तो क्या, दोनों ब पीवियों को बिठा कर ड्रिंक करूँ, रिपीट, जानते हैं घर पे दीदी कितनी परिशान है, रोए जा रही है, औरत के आसू तो सबको दिखते हैं, लेकिन मर्द के आसू सिर्फ दारू की बोटल को ही दिखते हैं, मेरी वज़ा से पी रहे हैं आप, मेरी वज़ा से, मतलब गिरने में भी मुझे करिट नहीं दोगी, मेरी ही वज़ा से, मेरा ही प्यार, मेरी शादी, मेरी बोटल, मेरा ग्लास, क्या हुआ, दो फिल्में फ्लॉप क्या हो गई, भूल गई कि आप कितने बड़े स्टार हैं, आपको मालू मैं कितने फैन्स हैं, आपके, एक्स्कूसमी, आप सावित्रुजी है ना, हाँ जी, मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ, आटोग्राफ मिलेगा, एक्स्कूसमी, यहाँ, यहाँ, प्लीज, प्लीज, जी, जी, प्लीज, तो मैं ध्याँ चोड़ रही है? नहीं कभी नहीं दुबारा कभी ऐसा मत क्याना तुम्हें याद है जब तुम पहली बार जैमिनी स्टुडियो आई थी आपने कहा था बड़ी स्टार बनूंगी याद है मुझे मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं माड़ी लेकिन शादी करना पसंद नहीं है देखो जिसे शादी करना पसंद नहीं था उसने दो दो शादिया कर ली अब बस कीजिए दारू पीकरी आपको ऐसे उल्टे सीधे ख्याल आते अब चलिए अब कर दो आज प्रमो कर दो प्रिश्य की तरफ से स्वागत है हम तेल्वों लोगों की तरफ से आपका स्वागत है जेमीनी जी इसके बात क्या कारिकरम है गजा रोहन उस हाथी पर आपको बढ़ा कर धुमाएंगे और फिर आपका सथकार करने का निर्डे लिया गया है इसका नाम क्या है गजी लक्ष्मी मेडम इसके ऊपर किसी बजिया कार में नहीं जा सकते क्या प्लीज कुछ और देखिए हम ऐसे हाथी पर बैठके नहीं गुम सकते संबल गया सुनिए उपर आजाए हाथ दीजिए यहां पैरकर उपर आजाए एक्टा है डर गए बहुत अच्छी तैयारी किये ना लगता है शौरत तुम्हारे सिर चड़ गई है अब मैंने ऐसा क्या कह दिया कुछ मत कहूं वह बंद रखो अपना इससे तो पैदल ही चली जाते हैं सावित्री सावित्री आजाए हटो सुनिये मैं सावित्र के साथ आया हूँ लेडिस और जेटलमेन प्रेजेंटिंग कला की रानी सौरी कला की महारानी और आज की महानायका है आप कहां चले गए थे सदकार तो दोनों का होना था ना रुको नहीं नहीं इतनी मान अभीनेत्री के साथ मुझ जैसे साधाना अभीनेत्र का सम्मान कमेटी के लोग आपसे माफी मांगना चाहते हैं अगर आप कहें तो अच्छा है तुमसे परमिशन ले ली ना मैंने उन्हें डांटा इसलिए आ रहे हैं वो लोग वरना तो वो लोग आते भी नहीं तुम रो क्यों रही हो अमारी रोना तो मुझे चाहिए ना तुम्हारे इतना बड़ा सम्मान हुआ मेरा अपमान हुआ इसे तो सेलिब्रेट करना चाहिए ना ऐसा क्यों कह रहे हैं आप दुख तो बाटने से ही कम होता है ना लो बाट लो ओ महानायका हो ना तुम्हारे साथ पीने के मेरी हैसियत नहीं है अपरी इन मर्दों की प्रॉब्लम क्या होती है पतानी पतनी थूड़ी सक्सेस्वल जाए तो ठीक है लेकिन ज्यादा सक्सेस्वल होगी ते प्रॉब्लम लिमिट में रखने वाले आप कौन होते हो मैं वानी जी सावित्री जी को पदमिश्रे अवार्ड मिला था लेकिन जेमिनी बुरा मान जाएंगे ये सोचकर नहीं लिया फिर आगे क्या हुआ आगे क्या होना था धीरे धीरे फिल्में कम कर थी जानते हो 1966 में पहली बार आर्टिकल में आया कि उनका वजन बढ़ गया है सावित्री जी मोटी हो गई है फिर भी मुख्या अभिनाए की वज़े से ही उनकी फिल्म चल रही है ऐसा लिखा है इस सत्या मैं जादा मोटी हो गई हूँ क्या इसका मतलब क्या है मुझे भी पता नहीं मुव में आ गया बोल दिया ये ले लडूखा इस इस 1969 ना अभी भी NTR सिनेमा, ANR सिनेमा रिसेंटली एक नया लड़का आया है क्याना में उसका रिष्णा? येस येस, क्रिष्णा वोट इस दिस मेल दॉमिनेशन? आप लोग क्यों आई हैं बताएंगी? वर्ल्ड में फर्स टाइम ओनली लेडी टेक्नेशन के साथ हम लोग एक फिल्म बनाना चाहते हैं पिक्चर आप ही डिरेक्ट करेंगी एंड यू विल बी दे कैप्टन अफ दे शिप डाइरेक्शन? मैं कैसे करूँगी? अगर तुम डाइरेक्शन करोगी तो ही बनाएंगे वर्ना हम बिलकुल नहीं बनाएंगे स्टार्ट कामरा आक्शन आप इस तरह से जल्दबाजी करेंगे तो मैं नहीं कर सकती मुझे फ़रा वबत दीजे इन्होंने हमारी फिल्म के लिए फाइनस देनी की बात की थी अब ये कह रहे हैं कि हम औरते हैं ना अगर कोई गैरंटी लेगा तभी ये पैसे देनी लेडी फाइनसर के पास चले जाएए शायद बिना किसी गैरंटी के पैसे दे देदे कम समय में हमें कौन पैसे देगा पैसे नहीं मेले तो फिल्म प्रोकने पड़ेगी मैं दे देती हूं इसमें कौन सी बड़ी बात है यही है ग्यारंटी पेपिल्स शेलजा जी पहले एक वाइड लेते हैं उसकी बाद क्लोस कट करेंगे ब्लॉक दिखाना वहां फिक्स करतो यह सब क्या चाहरा यहां प्रसाद तुम हटो पैसे लेते वक्त सब ठीक लगता है और मांगो तो जगडा करने लगते हैं क्यों पहचाना नहीं प्रोडूसर के साथ आये थे आपने गैरेंटी पेपर्स पर सिखनेचर किये थे आपका चेहरा देखकर कु सोचा था आपसे बोलेंगे तो आप उनसे पैसे दिलवा देंगी लेकिन आप खुद पैसे दे रहें हैं कोई बात नहीं फिल्म तो हमारी ही है ना पूरे परिवार के साथ फिल्म देखिएगा आये थैंक यू नमस्ते अंदर जाए रानी तुम अंदर लोगों का ध्यान र यह कब गए तीन दिन पहले तीन दिन पहले मैंने तो सुबह स्टूडियो में देखा था उन्हें ओ इसकी रिलीज के चक्कर में बात ही नहीं हो पाई मेरी उनसे ठीक है बेटी मैं फिल्म देख करके आता हूँ सावित्तुरी कहां जा रही हो फिल्म तो शुरू हो गई आप देखिए मैं अभी आती हूँ सुनिये सुनिये सावित्तुरी तुम यहां क्या कर रही हो आप तो आउड़ूर शूट पे थे ना बस अभी आया प्रीमियर पे आने ही वाला था हूँ सावित्तुरी सावित्तुरी रुको सावित्तुरी बाजबा सबटरी को सबटरी मिरी पाचरो सबटरी भाप चट लाब सबटरी सबटरी साँ का लिए लो को सबटरी इड़ो बागा दो गयो गया कमाड़ी रुको कमाड़ी क्यो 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 सालत्री मेरी बात सुरो सालत्री मोझे नहीं सुन्ना क्या सालत्री सालत्री अ गया सालत्री सालत्री सावित्री, सावित्री, आज़ी, घाज नीचे खरो. सावित्री, मेरी बात सुरो. बोलो, बोलो, क्या बोलोगे? सब हमें ही देख रहा है. हम फिल्म वाले हैं, तो देखेंगे ही? गलती हो गई. मुझे माफ कर दो, हो मेरी कमजोरी थी. मैं सिर्फ तुम्हीं से प्यार करता हूँ तुम्हें शर्ण नहीं आई गिसमत बूटी थी मैंने किसी की बात नहीं मानी अहुमारी मुझे माफ कर दो मेरे लिए तुम ही मेरी जिंदगी हो मैंने जिंदगी में तुम्हारे सिवा लिए किसि और से प्यार निकैं सावित्री प्यार की बाद तुम मत करो जो अपनी पहली बीवी से वफा नहीं कर सका वो दूसरी से करेगा ऐसा सोचना मेरे गलती थी मेरे बारे मेर जान कर दो ही मुझसरे शादी की थे अलू मेलू पुश्मा वली अब क्या पतल क्या पोलो मैं अजम से घरहव रहा दो ऩॉरी मुछ रहा स्यूस्युद रहा सत्क स्युद ज मैं सत्क हुआ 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 है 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 मेरे बच्चों को भी मेरी जरूरत नहीं है मा पापा की फोटो हाँ मा चिंतलपुरी से किसी ने चिठ्ठी लिखी है उन्हें पापा की फोटो मिली है पापा कैसे थे कैसे दिखते थे आज देखोंगी हुआ है कहीं तो गलती हुई है मा जो कुछ भी करती सबसे अलग हटकर करती उनका पीना भी ऐसा ही था मा को हारने की आदत नहीं है नेकिन पापा से भी जीतने की इच्छा खत्म हो गई वो सब सत्या देख लेगा समझे न वजन बढ़ने की वज़े से फिल्मों में भी काम मिलना कम हो गया उन्होंने मुख मंसूल को तमिल में बनाना शुरू किया सच कहूं तो वो फिल्म पापा पर गुस्सा होने की वज़े से ही बनाई गई थी मिम साब आपसे कोई मिलने है नहीं अभी नहीं अम्माड़ी पलटकर भी नहीं देखोगी अब क्या देखना है तुमने वादा किया था ये फिल्म नहीं बनाओगी याद है तुम्हें आपने भी तो वादा किया था वो याद नहीं तुमने जो मैनेजर्स रखें वो सब चोर पूरी इंडस्ट्री यही बात करिए कि वो तुम्हें कितना लूट रहे हैं एक्टर प्रोड्यूसर डिरेक्टर सब अकेले कैसे करोगी तुम बोलो अगर तुम्हें कोई मदद बस मुझे किसी की जरूरत नहीं है मुझे कोई नहीं चाहिए इतनी जित करना बेकार है सावितरी सब कुछ अपने अंदर ही छुपा लोगी क्या दुख बाटने से कम होता है आओ बाट लो अमबाड़ी रुको चले जाओ यहां से प्लीज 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 वो पापा के प्यार को मुला नहीं पाई और उसी प्यार को उन्होंने अपने लिए सजा बना लिया रिलीस के वाग शिवाजी घनिशन की दो फिल्म में फ्लॉप हो गई इसी वज़े से उस फिल्म को किसी ने ने खरीदा मेरे पहचानवाले के पास वियतना वीडू की तामिल फिल्म की राइट्स हैं ये फिल्म आप तेलगु में करेंगी तो बहुत हीट होगी दोनों फिल्म अगर एक साथ रिलिस कर देंगे एक नहीं तो दूसरी हीट होई जाएगी ठीक है ऐसे ही कर लो नेम साब दस्थकत कीजिए कितने पैसे मैं पूछ के पैसा लिख दूँगा है चलो निकलो यहां से किनारे हो जाओ हम इंकम टाक्स डेपार्टमेंट से आये हैं नोटस भेजा था उसका कोई जवाब नहीं आ इन बातों के बारे में मैं जादा नहीं जानती आभी अपने म इसाब किताब उसके पती ही देखते थे तो उनको यहां बुलाई है एक बार अपने पती को फोन कर हो सकता है कि वो ही कोई हल निकाल ले वो कुछ नहीं करेंगे मां यह सब कहां लेकर जारे मां चलो यह सब लेकर जाए जी आउटस्टांडिंग टैक्स पर 50% इंटरेस्ट आड़ दोगा आपके सारे पेपरस प्रॉपरली चेक करने के बाद साइन कहां करना है एक मिनिट यहां साइन कीजिए आप अगर पूरी जयादात जब्द कर लें एक आटोग्राप तीजिएगा है थैंक्ये माजम बाई वानी जी हां वो कल शोले की दो टिकेट्स ली हैं आप चलेंगी आन्थिनी जी अभी हमारा काम बाखी है वानी जी मनामत कीजेगा फ्लीस ठीक है पापा लड़की होने के बावजूद तुम्हें नौकरी करने दी गलती मेरी है उसका और इसका क्या संबंद है कोच मत कहो एक अच्छी कहानी अच्छी कहानी कह रहे थी तो मैंने सच मान लिया सोचाने था इसी कहानी चलाओगी अब बस कर मे सब्सक्रादी करकर चली जाओ हटो क्या हो अब बैटी अब के हवाले कर रहा हूं सब मिनाक्षी सुधारेश्वर की दया है अब वानी वो अन्थिनी जी ने तुम्हें ये इंविटेशन देने को कहा है एंगेजमेंट है करता है एक मिनट ऐसे कब तक चश्मा उतारेंगी सच तो यही है ना और सच से बड़ी कोई सुंदरता नहीं दोनों फिल्में फ्लॉप हो गई सत्या कहा है दोनों फिल्में फ्लॉप हो गई अभी देने के लिए मेरे पास भी पैसे नहीं दो दिन का वक्त मिल जाता तो मैं इतनी भी अच्छी अभी नेत्री नहीं सामने कैमरा ना हो तो आक्ट नहीं कर सकती मैं व्यास के साथ लोटा दूँगी शल्जा गाउ में तुम्हारे नाम पर सौ एकर जमीन खरी दी थी ना मुझे पैसों की जरूरत है उसे बेच कर पुश्वोतम भाया बेचवारा में आपके नाम पर घर खरीदा था ना उस घर को बेचना चाहती हूं हमें विजय में बेच नहीं पड़ेगा जितने में भी बिके बेच कर पैसा ला कर दे दीचे वो तो आप बेटी की शादी के लिए रखना चाहती थी उस चीरा गाउं के स्कुल ट्रस्ट के नाम जो भी इस लाख है उससे वो नहीं वो ट्रस्ट का पैसा है मतलब भरोसा हम उसे हाद भी नहीं लगा सकते मेल्स पेश दीजे क्या हूँ आमा जायदाद चले कई इसलिए दुखी हो इतने दिनों से तुम अपनी जिंदेकी को खराप करती रही और मैं अपनी आखों से देखती रही लेकिन अप अपने बच्चों को उनके भविश्य को खराप करोगी तुमें चुप नहीं बैठोंगी अगर ऐसा ही चलता रहा तो तुम्हारे बच्चों को तुम्हारे पती के बास भिज़ना हो इतना सब कुछ हो जाने के बाद अब सला की जरूरत नहीं मेरी पाद मेम साब मेम साब जल्दी आएए माँ मा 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 यहां क्या कर रही हूं मा एक तो घर में लाइट नहीं है और नौकर भी दिखाई नहीं दे रहे हाँ कोई नहीं दिख रहा बहुत पीच्ची की चलो अब खाना खाओ विज़ी ग्लास दो और कितना पियोगी मा नानी के जाने के बाद कभी हमारी बार में सोचा है तुमने पी पी के मर जाओगी विज़ी कहा ना ग्लास दो मारो और मारो मार डालो मुझे विज़ी विज़ी ये क्या कर रही हो तुम अपा प्राओ विज़ी विज़ी कर दो कुम इड़ी विए कर दो विए आलो आडोई मारो आडोई ये दिन्हें छायी कारे देड जे जुद दें कि दुद दें को वाल एड़री माव मुझे माफ कर दो माफी मैं मांगती हूँ जो मुझे करना चाहिए था तुमने कर दिया नहीं माव गल्ती मेरी ही थी दुबारा ऐसा कभी नहीं करूंगी ये किसलिए है आपको शुगर है मैं इंसुलिन दे रही हूँ मुझे शुगर है इसके साथ दारू और पीएंगे तो खत्रा बढ़ जाएगा संभल कर रहना होगा और आपको वजन भी कम करना पड़ेगा बैठी है ना पाप मुझे जी कोई भी पूछे तो कहना मैं तुम्हारा पापा हो पापा कहो कि न तभी बस्ती के लफंगों को डर रहेगा अगर पता होता कि हॉस्पिटल में ही मिलने आएंगे तो पहले ही भरती हो जाती ना पापा मैं बिल सेटिल करके आती हूँ विजया की शादी करानी है पापा आज पता चला है कि मुझे शुगर है कल को पता नहीं क्या होगा अपने आपको बदलना है पापा अपने बच्चों की जिम्मेदारी ने भानी है बेटा वाणी तुमसे मिलने के लिए कोई आया है आप यहां एक महीने पहले आपकी बेजवी चिट्टी मिली आप उन पर कहानी लिख रही हैं पढ़ने का मन कर रहा है मैंने वो नौकरी छोड़ दी वैसे कहानी लिखकर क्या फाइदा ऐसा क्यों कि आपने उनकी कहानी सुनकर भगवान पर गुस्सा आता है विश्वास उठ गया है मेरा इतनी अच्छी इंसान के साथ भगवान ने ऐसा क्यों किया भगवान को तो छोड़ दीजे इंसान ने क्यों ऐसा किया मदद करने के लिए कोई भी नहीं आया आप कहां थी सॉरी बच्पन से ही सावित्री को किसी की मदद लेने की आदत नहीं थी इंकम टेक्स वालों ने सारी जायदा जब्त कर ली इसलिए घर बेचकर सबका पैसा लोटाना पड़ा दुबारा फिल्मों में चोटे मोटे रोल भी करने शुरू कर दिये उन्हें डाइबिटीस थी दारू की आदत से वो अकेली ही लड़ती रही उनका घटता वजन देखकर डॉक्टर भी हैरान रह गए रिक्षा खाली है क्या? आँ, सावित्री जी आप? हाँ मैं, विजिया स्टूडियोज चलेंगे? रिक्षान से कार में जाने वाली आप इस तरह से रिक्षा में रिक्षा है तो क्या हुआ? अच्छी ठंडी हवा लगती है और फिर पेट्रोल भी नहीं डालना पड़ता ये सब सुक कार में कहां मिलता है? वो पीने की आदत? अब नहीं, छोड़ दी लेकिन वो मुझसे भी ज़्यादा जिद्धी है सुशी जिसे हम आदत, लट समझते हैं लेकिन वो एक बिमारी है कैंसर की तरह उसका भी इलाज होता है विदेशों में मैंने कहीं पड़ा था डी अडिक्शन सेंटर के बारे में यहीं, इसी नदी के किनारे एक डी अडिक्शन सेंटर खोलना चाहती हूं यहीं मेरी दिली इच्छा है पेक्शन सेंटर के कुट्क के रिएअ दिआफी हूं सुनो बेटी हाँ, जी चाचा जी खाना खा लिया है आ, भूप नहीं लगी है क्यों ररे इन्होंने खाना खाया या नहीं खाया यह भी नहीं चीनता है तुम्हें अरे माणी की गलती नहीं है हुझा के खिना इइन उन्हंने अपने हाथ से कितने लोगों को खाना खिलाया येवीahh खाना देने वाले हाथों से अंगूठी छिनने वाला जमाना है यह जानी दीजिए चाचा जी हमारी अंगूठी उनके काम आ रही है अच्छी बात है ना अभी बुल्ला रोडी ना नहीं भाईया आजकल अन्ना नगर रह रही हूँ अच्छा जी मेरी बिटी आपको बहुत पसंद करती है आपकी तरह ही बड़ी बड़ी आखें अच्छा क्या करती है वो फिफ्ट क्लास अभी पास किया है उसने हाली में एक रिष्टा आया है उसके लिए खुशी की बात है लेकिन शायद वक्त पर पैसे नहीं मिल पाएंगे देखते हैं क्या होगा आगे चलता हूँ एक में चुके मैं अभी आती हूँ करेंगे यह साड़ी पीछे मारवारी की दुकान पर बेच दीजिए और पैसे लिए यह ख़ता है कुछ नहीं आप ला कर दे दीजिए भाया जी यह लीजिए इतना सब जानकार लोग भी मदद नहीं कर रहे हैं और आप मैं मैं आपका हैसान कैसे चुकाऊंगा यह आपकी बिटिया के लिए है मना मत कीजिए तो में यह कहाने लिखनी ही होगी उनकी कहाने में आसू है दुख है लेकिन उन सबसे लड़ने की हिम्मत भी है कुowa मैं मैं अपनी प्यार के लिए सब को छोड़ दिया प्यार केलिये जिससे प्यार किया उसे भी छोड़ दिया जिन्दगी में कभी भी कुछ भी हो सकता है, ऐसे में प्यार का एक पल भी मिले, तुसे गवाना नहीं चाहिए, मुझे तो पूरे 20 साल मिले, प्यार सबको नहीं मिलता, लेकिन अगर मिले, तुसे जीना चाहिए, क्योंकि जिन्दगी सिर्फ एक ही दाल मुलती है आओ बेटी, ये देखो, तुमारे ससुर जी शादी का कार्ड लेकि आए है, देखो मैं एंथरी जी से शादी करूँगी पापा चुपकर, ये क्या बोल रही है, इसे होश नहीं है मैं बेल्कल होश में हूँ, मैं उनसे प्यार करती हूँ पापा उनसे शादी करना सही या गलत पता नहीं पापा लेकिन नहीं करके, जिंदगी इपर पच्टानी से तो अच्छा है ना पापा इसलिए मैं उनसे शादी करूँगे वाणी सौरी पापा, लेकिन मुझे जाना होगा मुझे माफ कर दीजी वाणी, भी माफ भी अगे सौरी ने एकित पापा कि शीक्रियोंने वाला विवार शित हो चुका है वधू है मिस्स दिव्या वर है में रुख जाएए वानी जी आप यहां कैसे इधर आईए प्लीज एंथनी क्या है यह सब कौन है यह लड़की मम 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 क्या कर रहे हो पैरेंस की चिंता मत करो मैं अभी अपने बापा से कहकर रही हूं एक केक में लुन्रा को स्टाट करके आई हूं तुम्हारे पास अब घर से भी निकाल दे तो कोई परवाने ओ गॉड़ आप इनके गुस्ते को कम कीजिए आप अपना अशिरवात दीजे इन्हें फादर जरा दो मिनट प्लीज वानी जी हम बाद में भी बात कर सकते ना आप ऐसे सड्डनली बाद में कब बात करेंगे एंधिनी जी जिन्दकी बहुत चोटी है यह कुछ पर हमें हमारी तरीके से जीने चाहिए अच्छा बुरा जो कुछ होना है वह होकर ही रहेगा देखिए आप बहुत सुंदर हैं दूसरा अच्छा लड़का मिल जाएगा आपको वानी जी आप इक मिनिट मुझे प्लीज बोलने दीजिये मैं हखला कर बोलती हूं दौक्टर ने कहा है इसे कम करने के लिए अंदर से बहुत हमत आनी चाहिए अभी देर से बात करें रुकी क्या देखा ना नहीं अगला ही जानते हो क्यों क्यों क्योंकि यह है मेरे साथ यही मेरी हिम्मद है मज़े मेरे हिम्मद लोटा दीजे फ्लीज वानी जी थैंक यू यह एंगेजमेंट मेरी नहीं है मेरी बेहन की है दिव्या यह मधुरवानी है बी एक गोल्ड मेडलिस्ट और ये हैं आचाहे इसके फ्योंसे कंग्राचुलेशन्स वानी जी वानी जी आपसे कुछ पूछना है पूछ सकता हूं पूछे निया अन्थिनी जी बिना चाश्मे के आप लूना कैसा चला करा गई कितनों को गायल किया अपने मेरी सिंदगी अभी चुरू हुई है लेकिन आपकी कहानी का आखरी चैप्टर बाकी रह गया है में 11 जब आप बैंगलोर शूट पर जा रही थी अम्मा मैं अभी आपके साथ आऊँगा अम्मा फ्लीज अम्मा रुको बेटा दो मिनिट रुको अम्मा मुझे कुट्टे वाला खिलोना चाहिए पहले कुट्टे की ड्रॉइंग बनाओ फिर खरीद दूंगी ठीक है हलो सावित्री जी बोल रही है हाँ हाँ सावित्री बोल रही हूं आप कौन आपको नोटस रेजिस्टर पोस्स से भेज दिया है इस महिने की चौबेस सारी तक आपको दोला की पेनल्ली भरनी होगी अब और क्या भरना है सब कुछ तो लेकर चले गए मेरी सारी जायदात सी किल कर दी घर भी बेच दिया अब जीने भी नहीं देंगे क्यों दूँ आपको एक रुपिया भी नहीं दूँगी जो करना है जाकर कर लो मैं नहीं दूँगी तो नहीं दूँगी आप माँ हो तु मेरे साथ आना चाहता था ना चल्ड सामान प्रट्ट कर लिए क्या माँ कैसी हो शोभा सतीश तुम्हें बहुत याद करता है वो कुट्टे वाला खिलोना देखकर याद है तुमको मैं कौन हूँ याद है अच्छा कौन सा खिलोना पसंद है तुम्हें कुट्टे वाला कुट्टे वाला और क्या क्या पसंद है तुम इसे शॉपिंग के लिए लेकर तो तुम्हें किस काम के लिए रखा है मैंने मुझे अगर जेल भी हो गई तो परवा नहीं आप एक पैसा भी नहीं दूंगी पदी पदी वी रोबत मिगवे तिदेंद दुईदं करूं वाल्वे वारायो वेन्नी नावे पेलायो एंग सदयें पार एंगा वोल्यूस जर्मनी कढई सन बड़रां ठ्श अलो हालो को आँ? बलो हालो कामबाडी कि अधिए तुम्हें दिखाई नहीं देता कि सामने कौन आ रहा है देख कहां रहे थे तुम गई मेंशाब माफ कर दीए देखो साड़ी की क्या हलत कर दी तुम्हें अभी बताती हूं में लेजर से कहकर तुम्हें नोकरी से निगलवाती हूं इतने अकेले हुए अस जहां में किसी को बताए ये हम रूठी है खुशिया सताती है यादे जाए यहां से बताओ कहां कर दो कर दो कर दो काहा जाना है साब हारेणी स्टूडियो जाना है कितने पैसे लोगे बच्चीश पैसासाब देखरे एक बार कहा ना ओडिशन खत्व होगे चले जाइए आप आपके लड़की किसी में फिटनी हो पाएगी ता मिल नहीं आती आप लोगों को पारवाती दूसरी बीवी बनकर साथ रहने को तयार होती हाँ क्यों नहीं होती प्यार किया था ना अगर जैमेनी गनेशन होती सबने डूने मन कोई बता दे जरा आसमा को भी छूलिया मैने रिष्दों की लंभी जी लिया मैने क्या करे क्या ना विश है या अम्रत है मेरी वज़ा से पी रहना आप मेरी वज़ा से मतलब गिरने में भी मुझे करिंटी दोगी मेरी वज़ा से सब कुछ बरबाद हो गया आचाहत भी अब तो जहर बन गई है किसमत यही थी किसी से क्या शिकवा शिकायत क्या करते इस संद की शुरुआत कैसे करो एक कहानी ढूनने गई थी और अतिहास मिल गया शंकर जी अभी तक मुझे मिले नहीं लेकिन कभी अगर मिल भी गए तो पूछने के लिए कुछ बचा नहीं है मुझे लगता था कि सावेत रीची की जिंदगी में फिल्म के अलावा और क्या होगा लेकिन परदे के पीछे की जिंदगी में ही उनकी असली महांत्या दिखाई दी फिल्म के हर किरदार में उन्होंने जान डाल दी लेकिन अब उनमें ही थोड़ी सी जान बची है वक्त से पीछे जाकर उन्हें बचाने का दिल कर रहा है मेरा लेकिन वक्त रेट की तरह हाथों से पिसलता जा रहा है वो खुले आस्मान की खुबसूरत चांदनी है और साथ में महानाईका भी दिदी, क्या हुआ? दुनिया में नहें कोई ऐसी अदकारा आप मदुर्वानी जी? हाँ पहले ही देना चाहिए था गल्ती हो गई इससे आप उन तक पहुचा आदीजी सावित्री जी आपको ये भूल पसंद है न? माता के मंदर से लेकर आई हूँ इस तरह से मुड़कर बात करने के लिए माफी चाहती है मैं और आपके लाखों चाहने वाले आपको जब भी याद करेंगे देवदास की पारवती माया बजार की शशी रेखा मिसम्मा की मिसमेरी की तरह ही याद करेंगे कुछ महिनों पहले तक मैं आपके बारे में कुछ भी नहीं जानती थी जब आपको जानने के लिए निकले तो उस रास्ते पर मैंने अपने आपको भी जान लिया रिहाबिलिटेशन सेंटर शुरू करना चाहथी थी ना आप जो थी याद है उसकी शादी में टाइमन नेकलेस थी आथा अपने और जब आपको ज़र्यत थी वो लोटा नहीं पाई इस बात का पच्ताव आज भी है उसे वो और सुशीला दोनों मिलकर वो नेकलेस बेच कर आपकी नाम पर एक रिहाबिलिटेशन सेंटर खोल रहे है जिन्दगी बहुत छोटी है कब कहां कैसे करवट बदल दे या आपकी जिन्दगी से जाना जितने दिन भी जीना है अपनी मर्जी से ही जीना है यह आप से ही सीखा है मैंने आखिर में बच्टा ही क्या है रुकडों में बठा हुआ प्यार भूली बसरी यादे मुझे ही सब सिखाने के लिए मेरी दरफ से मेरी अगली पेड़ी की दरफ से बहुत बहुत दैंक्स सब दुखियों रहे के आप नहीं रहेंगे आपकी मौत कैसे मौत तो आपके लिए है नहीं प्यार करेंगी आपके साथ आसेंगी आपके साथ रोहेंगी मौत तो आपके लिए है नहीं आपके लिए कुछ लेकर आई हूँ मैं मैंने सुना था कि आप इस फोटो को ढून रही है मुझे पुराने न्यूस पेपर के रिकॉर्ड में मिली 1933 आपके पैदा होने से पहली की ये लीजे अपने बापा की फोटो नाम भी लिखा है इसे ज़्यादा मैं हमको कुछ नहीं दे सकते माहा नदे माहा नदे माहा नदे माहा नदे माहा नदे फिल्मों को छोड़ दे तो असल जंदगी में तो नाटा है ना लेकिन देखने में कितना सुन्दर है वो हिरोईन देखी कैसी लग रही थी उसके साथ ए नागिश्वर राव से दुबारा मिलवाईगी मैं हीरोईन बन जाओंगी तो रोज देखना शूटिंग बे अरे बापरे मौसा जी आ गया होंगे मैं चलती हूँ ए दुबारा कम मिलेगी तू कल वही फिल्म में मैं जागि पर्फूप परेखना शुबाइब गया होगी जागि परेखना शुबाइब बन एंचे जाग्ट परेखना शुबाइब बन में कर दो कर दो आजकल बैंगन भिंडी का भाव देखा है कामवली बाई की जबान की तरह बढ़ता ही चला जा रहा है कुछ दिनों बाद सूंगने को भी नहीं मिलेगी सोने से भी ज्यादा कीमती हो गई ये सबजियां सोचती हूँ तेरी शादी में सोने की जगर सबजियां खरीदू मा, हजान बार मैंने आपसे कहा है शादी की बात करके पोर मत करो हाँ हाँ बोर तो लगीगी ना बड़े होने की बात मा को पूछता कौन है मा, आपको इस वक्त गड़े मुर्दे उखारना ज़रूरी है क्या खुशी-खुशी जाओ ना, मेरा मुर्ट क्यों खराब करी हो चिकी की शादी हो गई, मिकी की शादी हो गई सविता के घर में तो नाती-पोती भी खेलने लगे तेरी शादी का सपना देखकर मैंने गुना कर दिया जिंदिगे पर बिना शादी के तुझे घर में बिठा के रखना है मा, आप चाहे कुछ भी बोलो मैं अपने इरादा नहीं बदलने वाली तू क्यों इरादा बदलेगी, मत बदल पाजुवाले ललन के लल्ली को देख मात्र तीन दिन छोटी है उसकी पिछले मेने शादी हुई और पती के साथ वाशिंग मशिन चली गई मा, उसका नाम वाशिंग मशिन नहीं वाशिंग्टन है मेरे लिए दोनों एक जैसी है मेरे नसीब में तो वाशिंग मशिन नहीं लिखी है चब से टैब बुक पे उसकी 32 सी निकाली वी फोटो देखी है आग लग गई मुझ में अंगुठा चाप घर से कभी बाहर नहीं निकली और हनीमून मनाने सीधे चली गई वाशिंग्टन टैब बुक पे फोटो देखो उसकी मा, शादी करके फोरण में हनीमून मनाना और सोशल मीडिया पर अपनी पिच्चेज अपलोड करना ये कोई महान काम नहीं हो के इसके बदले अपने करियर पर फोकस करना और कुछ अचीव करना ये महान काम है हाँ हाँ, दुनिया में तुमें तो एक महान बच्ची हो अगर तुम पढ़ोगी नहीं तो दुनिया में उथल पुथल हो जाएगी और मेरी इच्छा तो तुमारे लिए कुछ है इने मा, कोई के में धक हो क्या घूम फिर कर एक ही बात पर आ जाते हो शादी, शादी, शादी भाई सब, आपकी शादी हो गई है? नहीं दीदी, आप तक कुँआ रहा हूँ मुझे देखो, मैं देखने में खुबसूरत हूँ न अब कैसे करेंगी क्या शादी? किसी मंदिर पर रोक लेना, हम शादी कर लेते हैं तब ही जाकर इनके दिल को ठंड़क मिलेगी पकवास बन कर, आप सामने देखे गाड़ी चलाईए आप शिंता मत कीजिए, I'm in relationship एक लड़की देखे हैं, सादी करके अगले मैंने भांडूप में सेट हो जाएंगे देखा, सबकी शादी की पूंगी बजगई पस तू ही पीछे रह गई, चल्दी से तेरी शादी का दिन आ जाए आप ना ये ख्याली पुलाओ पकाना बंद कर दी, जब मैं इतनी जल्दी शादी नहीं करूंगी देख रच्चू, मेरी बात एकदम ध्यान से सुन, उमर निकल गई तो कोई नहीं पूछेगा मैं शादी वले ब्रोकर से बात करती हूँ, अच्छे अच्छे लड़के उसके पास, देशी है, विदेशी है, सब तरह के हैं मा, मैं जब से बैटी हो तब से आप शादी की रट लगा रहे हूँ अगर आपने एक बार भी हो शादी का नाम लिया ना, तो मैं इस ओटो से कूट कर भाग जाऊंगी कूट जा बेटा, कूट जा, रोक कोन रहा है तुझे, तु कूट जाएगी ना तो जञजटी खतम अच्छा बताओ, आप धोग क्या खाएंगी क्या? नहीं, सोडा जयदा होता है, तो टॉपिक क्यों चेंज कर रही है? आपकी बस रास्ते में कहीं रुके की नहीं, आपको जो खाना अभी खालो और नभूके रह जाओगे मेरी फिकर छोड़ो और अपनी शादी कर ले पापा से कहना चाय में चीनी कम पत्ती ज्यादा डालें, कम से कम उससे अपका दिमाग तो चलेगा उनकी तो बात भी मत कर, उनकी वज़े से आज ये दिन देखना पड़ रहा है मैंने कई बार उन से खा कि मुझे एक बेटा चाहिए, लेकिन उन्होंने हमेशा माना कर दिया, सिर्फ तेरे लिए मा, मैं कई बार ये बात सुन चुकी हूँ, आप प्लीज मुझे बोर मत कीजिए वैसे भी शादी के लिए पूरी जिन्दगी पड़ी है और नहीं तो क्या मान लो न, कि मेरी शादी हो गई रच्चू, ये खुश खबरी तुने मुझे पहली क्यों नहीं दी तरस गई थी मैं ये सुनने के लिए मा, सबसे पहले तो आपने ये सास बहु का ड्रामा देखना बंद करो बिना ड्रामा के आपके जिन्दगी नहीं चलती क्या अरे, रे, रे, बस निकल गए तेरी शादी के चक्कर में अरे, बस नहीं छूटी है, मादा घंटा पहले पहुँच गए है अंटी जी, पैसे अर्चू, इसके मुँपे पैसे मार दे, भौट बोलता है अरे, माँ, पहले समान तो उतारने दो चेक कर ले, सब कुछ ले लिया ना, ठीक से अरे, माँ, सिर्फ दो ही बैग है, कितना हुआ भीया? हुए तो सत्तर है, लेकिन सौ दे दीजी सौ रपे क्यो दो? लगज भी तो रखा हुआ था, और यहां से खाली वापस जाना पड़ेगा बैग सर्पर उठा कर लाया है क्या? तीस रुपे मांग रहे हैं, दहेज थोड़ी मांग रहे हैं ज्यादा बोलाना तो चमाट पारोगी आपकी बेटी से हम कभी शादी नहीं करेंगे वो आपकी नहीं सुनती हमारी क्या सुनेगी? रास्तानाप तीस रुपे के लिए उससे जगड़ा करना ज़रूरी था क्या? पैसे पेड़ पे उखते हैं क्या? हाई दिव्याँ हाई जब सब के घर जाने का टाइम हो गया तब तू आ रही है कोई चाने वाला मिल गया था क्या? वो सब छोड़ कुछ खिला दे भुग से जान जा रही है मौम को छोड़ने गई थी कुछ खाया नहीं ये क्या है? अफकोर्स तेरी शादी का कार्ट तो नहीं होगा पड़तो से ही अब तू मच शुरू हो जा पार्टी नाइट? अच्छा अन्वल पार्टी है मैं तो उस दिन घर पर सोऊगी मैडम, बॉस आपको भुला रहा है अर्जन काम है हलो सर, सुन्दर बोल रहा हूँ सियो के ओफिस से सर, आपका काम खतम कर दिया है और रिटरंस तो फाइल नहीं किया ना? हाँ सर, रिटरंस पे फाइल कर दिया है पेवक्कूप क्या सर? मंतरी जी को 10 करोड का गिफ्ट मिला था उसका क्या हुआ? मैं तो भूली गया सर, कल सुबह तक कर दूँगा सर कल सुबह नहीं, आज करो मंतरी जी नाराज है अगर इंकम टेक्स की रेड़ पड़ गई तो उनका पूरा पॉलिटिकल करियर परबाद हो जाएगा और उनके साथ हम सभी को जेल जाना होगा ऐसा नहीं है सर ऐसा ही है अच्छा एक बात बताओ इस वक्त तुम ओफिस में ही हो? नहीं सर, मैं तो घर की तरफ जा रहा हूँ तो सीधा यूजन मरो और ओफिस जाकर काम पुरा करो ठीक है सर, मैं वापस जाता हूँ आज जा तक पुरा कर दूँगा झाल क्लोध है हो कि पुरा है मैं फुरा एक बताओ हुआ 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 हु साइब, एक मिनट हो, तमारा कुरियर है, हुड़ ओक रस्वारी हो वड़िया यूड़ू दब कार वा खर्णीज़ हैुड़ू हैुड़ूुड़ूुड़ुभरी होुडू़ुड़ुड़ुद़ुदुबुड़ुद। प्रैक्टिस करोगे ये पापा आ गए कार्थिक ए पापा कैसा है मेरा बेटा तो आज स्कूल में क्या किया आज में मुर्गा बना था पापा फेर मुर्गा पाप उने कितने अंडे दिये तुमने मुर्गा अंडा नहीं देता पापा अधे वाह स्मार्ट हो गयो मुर्गी देती है अचला खाना लगा दो पाद मस्ती करने लगे ओ आज कल आपका ही बेटा मुर्गा ये सब छोड़ो और पहले खाना खालो ना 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 कार्थिक के कमा कर लाती हूँ मुझे मत रोगा करो पहले ही मेरा निमाग खाराब है प्सक्रेब चांती से खाना खाने दो अगर करियर ही बनाना था तो शादी क्योंकि बच्चा क्यों पैदा किया हां तुमने कहा था ना कुछ सालों के बाद काम कर लेना कार्थिक यह तुम्हारा फ्रेंड है ना वो अपने ममी पापा के साथ घूमने गया है इसने फेस्बुक पर फोटो डाले है अच्छे है रहा है चल अंदर है चल अचला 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 दरबासा खोलो प्लीज, तब आजा खुलो अचला, नांक में तम करकर रख दिया है इसने, रोस की चिक चिक कि अजा क में हुआ, तो सिरूँ आजगा कुछ। कि अजब एक ऊफ्ले आज़ू कि अज़वा है जब आजब है कर दो कर दो जो कर दो जो झाल झाल हुआ है सुना है वहाँ बारिश होने से मौसम काफी जटा हो गया है किस पर बिजलिया गिरा रही है खूब मज़े कर रही है हाँ हाँ क्यों नहीं तेरा बॉइफ्रेंट जो है यहाँ पर उसके साथ फुल मस्ती हो रही है उसने तुझे पताया नहीं चल जूटी अच्छा पाइद व क्राइम रिपोर्टिंग कैसे करता होगा तो तू उसे प्रपोस कर दे कोई फादा नहीं यार जब देखो नेगेटिव बाते करती है अच्छा सून काबर्ड में एक रेट कलर का टॉप हो बहुत लगी है आज ऑफिस वही बैन कर जाना तेरी लॉट्री लग जाएगी लग अच्छा मुझे अप्डेट एरा ना हुम होके बाइ और सुन रेट आप यह दमीर में आफिस वड़ी कर दो ऑगेट कर दो हुं हाँ को अच्छ। प्रप्रब्रेस भाई साब भाई साब आपने नमबर नोट किये ये लो अरे वाई रशना महरानिया जल्दी कैसे आ गई आज कोई फैंसी रस कॉंपिटिशन है क्या अच्छा नहीं लग रहा इडियेट्स बूलियेख प्रय servers झुल भीक रहीर जल्दी से इस्वाट निव नोट करो यह बुलिएख त इस्टुवंन яч यहिंहेख पूलियाम एंब भीक इंसक्राट्र्तिशक्षिस फ मन्हारा एंड्रेस यह मन्हारा कि शसंड़ेख चआगीच्च्टपूख यहिंठीर्स बाई ओके बाई हाई बजी हो है हाई नहीं आओ न कुरसी खाली अब और बताओ तुम्हारा काम कैसा चल रहा है चल नहीं रहा है रहें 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 वही चोरी चकारी मर्डर वैसे भी क्राइम में नया क्या होता है अरे हाँ याद आया तुमने वो मटिरियल मंगवाया था एक मिनिट यहीं कहीं था आरेम मैं यहीं तो रख़ा था पता नहीं कहा चला क्या मैं तुम्हें बाद में देता हूँ अच्छा बताओ तुम्हें मेरे आर्टीकल्स में से कुछ मिला की नहीं I mean Of course, मैंने तुम्हारे सारे के सारे आर्टिकल्स पढ़े हैं, जैसे आधी खोपड़ी, लटकती लाश, और इनसे मुझे काफी मदत मिली है क्या बात है, सोचा नहीं था किसी लड़की को इन आर्टिकल्स में इंट्रेस्ट होगा आधित्य, एक्चली, मुझे तुमसे एक फेवर भी चाहिए था अच्छा, बताओ क्या है पिछले कई दिनों से आर्केपुरम फ्लाइवर पर काफी आक्सिडन्स हो रहे हैं, क्या तुम्हारे पास उसका रिकॉर्ड है एक्चली, मैं हर रोज आर्केपुरम फ्लाइवर से ही जाता हूँ पर तुम रेकॉर्ड्स का करोगी क्या उस फ्लाइवर के ओपर मैं एक स्टॉरी तैयार कर रही हूँ ठीक है, मुझे फुर्सत मिलती है तो मैं डेटाबेस से डीटेल्स निकाल कर रखता हूँ अगर मैं तुम्हें एक दो दिन में दूंगा तो चलेगा ना चलेगा ठीक है ओके, मिलते हैं ठीक है, बाई रचना, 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 रुको, क्या हुआ, देखो तुम्हारे लिए क्या लाए हूँ, तुम्हारा फोन, तुम बूल गई थे अंदर अ है, इम रचना, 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 पूल जाती हूँ, राचना, बादाम खाया कर दूदू शोरी तुम्हें तकलीफ हूई, अच्छा फ्री हो तो कॉफी पीने चलें? आ यां, मैं चलता है, पर मुझे आर्टिकल पूरा कर तो यह आफकोर्स यह, काम पहले है, स्टरी, यह, इसे हो क्या क्या है, सर, कफी, ठेंक्स, यह रही तुम्हारी कफी, थेंक्यू, तो तुम वडोद्रा से हो ना? नहीं मैं मुंबई से हूँ अभी जस्ट सिक्स मन्स पहले शिफ्ट हुई हूँ अच्छा बच्चा कॉंसे स्कूल जाता है वाट? रेली? क्या मैं तुम्हें सच में एक शादी शुदा और अरत जैसे दिखती हूँ नहीं तुम संसकारी लगी इसलिए मैंने सोचा तुमने वक्त पर शादी कर ली होगी मैं समझ रही हूँ तुम ये जानना चाहते हो कि मैं शादी शुदा हूँ या नहीं? अरे नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है अच्छा तुम्हारे तीसरा बच्चा किस क्लास में पढ़ता है? मैं तुम्हें शकल से तीन बच्चों का बाप दिखता हूँ क्या? और क्या? क्या है और कुछ भी? वैसे फैमिली शुरू करना तो चाहता हूँ पर वो गमला ही नहीं मिला जिसमें फूल खिला हूँ पर जो नहीं खाता है वो जिन्दिगी भर बच्टाता है एक पसंद आय थी पर वो किसी और के निकली तब से बस मैं और मेरी तनहाई अकेले में रहते हैं इंट्रेस्टिंग तो बताओ, तुमारे एक्स बॉइफ्रेंड में क्या खराबी थी? मुह से बद्बू आती थी क्या? मेरा कोई एक्स बॉइफ्रेंड नहीं अच्छा अगर ऐसी बात है तो मैं उसे ज़रूर प्रपोस करूँगी मेरे एडिटर का मेसेज है मुझे बहुत सारा काम है बाद में मिलें क्या? हाँ, हाँ, कोई बाद नहीं रचना जरा सुनो मेरे एडिटर ने मुझे एक मुवी रिव्यू करने के लिए दो टिकेट्स दिया है तो अगर तुम्हारी कोई फ्रेंड आना चाहे तो मैं उसे ले जा सकता हूँ तुम क्राइम दिपार्टमेंट में हो ना? तो तुम्हारा मुवी रिव्यू से क्या लेना देना? वो एक क्राइम मुवी है आच्छा तो अगर मैं ये कहूँ कि मैं भी तुम्हारे साथ जाना चाहती हूँ तो आइम शूर तुम्हें कोई अइतराज नहीं होगा बिल्कुल नहीं ओके बाए ये लड़की तो बहुत फास्ट है उचसे भी दो कदम आ गया है तुम्हारा ड्रस वाके लगी है तुम्हारा ड्रस वाके लगी है बता टाइम क्या हुआ है साड़ा ग्यार मेडम सुन्दर का फ्लाट कहां पर है पहले सीधा जाने का पछी गार्डन आएगा फिर खाने वाले हाथ की तरफ मोड़ जाओ वाले हुआ ङगा प्रेंग कुछ। oy तमरे वोंबसर है सारी हादेत्य, नेक्स्ट टेलगु नहीं हिंदी मूवी देखेंगे, कम से कम सब्टाइटल नहीं देखना पड़ेगा, सब्टाइटल के चक्कर में पूरी मूवी उपर से चली गई, अगर मेरे पस्तक्या होता तो मैं वहीं से हो जाती, इससे कहीं ज्यादा अच्छी हॉरर फिल अब कौन जाने वो होती भी है की नहीं? मेरे हिसाब से तो होती है, जैसे दिन होता है तो रात होती है, जैसे अच्छाई होती है तो बुराई भी होती है, उसी तरह पॉजिटिव एनरजी के साथ साथ नेगिटिव एनरजी भी होती है, जिसे हम भूत आत्मा या पिशाज क वाइट सडी में एक औरत, उसके बाल खुले हुए हैं, उसने हाथ में मुंबत्ती पकड़ी है, वो सामने से आ रही है, हाँ हाँ देखी, क्या खूबसरत है यार, तुम ज़रा उतर जाओ, मैं उसी ले जाते हैं, अधित्य, तुम भी बाकी लड़कों की तरह चांस मारे हो न क्या मतलब? लड़की को पीछे बिठाया नहीं, की ब्रेक बारना शुरू ताकि लड़की और करीब आा जाए वो, हलो, बिना ब्रेक के कोई भी बाइक रुकती नहीं है, और वैसे भी, यह बाइक मेरे भाइकी है आ, विरासत में मेरी है मुझे एक बात पूछनी थी, आज तुम्हारा बर्दे नहीं है, क्यों? नहीं मतलब इतनी अच्छी ड्रेस पहनी है, नहाद होकर सच धच के आई हो ना इसलिए तुम्हें क्या लगते है कि मैं रोज नहाती नहीं हूँ, हाँ? एक्चली तुम आज बहुत अच्छी लग रही हो, रचना मतलब तुम मुझे रोज थ्यान से देखते हो अब क्या करूँ मैर्यम, पीशा ही ऐसा है, क्राइम रिपोर्टर जो हूँ इसका मतलब तुम दूसरों को भी तारते रहते हो, हाँ? नजरें सिर्फ उसी को देखती हैं, जैसे देखकर सुकून मिलें अच्छा फ्लोर्टिंग बे ब्रेक लगाते हैं, कल ओफिस में मिलते हैं बाई बाई अलो, मैडम, यहाँ पर आईए यहाँ पर एविंग में बीटू फ्लाट कहाँ पर है वो मेरा फ्लाट है जरा दो मिनिट रुकी है सर, हम जिस लड़की की तलाश करे थे, वो यही लड़की है रशने तुमारे ही नाम है? मैं ही रशना हूँ, बात क्या है सर? एक घंटे पहले तुमारे फोन पर फोन किया था उठाया क्यों नहीं? अच्छा, वो आपका कॉल था मेरा फोन क्यों नहीं उठाया? मैं, मैं सिनिमा हॉल में थी सिनिमा? अभी तुमको जिसने ड्रॉप किया कौन था वो? सर, हुआ क्या है? आप यह सब मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? मैंने पुछा कौन है वो? मेरा फ्रेंड है फ्रेंड है या बॉइफ्रेंड है? सौरी मैं जवाब नहीं दूँगे, आखर यह सब क्या चल रहा है? गाड़ी में बैठो, पुलिस स्टेशन में समझाता हूँ लेकिन सर, मैं आप लोगों के साथ क्यों आउँ? आप रॉंग एड्रेस पर आएं, प्लीज चेक कीजे हम रॉंग अड्रेस पर आएं, यह तुम्हारा ही नंबर है ना? हाँ, मेरा है चुप चाब गाड़ी में बैठो, तमाशा करने की ज़रूद नहीं है वरना लोग अपने फोन पे वीडियो बनाकर इंटरनेट पे डाल देंगे वो चलेगा तुम्हे, बाकी बातें पुलिस स्टेशन में बैठ के करेंगे बैठाओ, चलिए चलिए गाड़ी में बढ़ाएं यह सर, चल चल चल, अंदर बैठ, चल सर, शाणी ने बाठ, चल बैठ, ना पे बोला ना आपको कोई गलत पहमी होई है, सर, सर, प्लीज, मुझे जाने दीजिए आपको बाठ से बता चलेगा हाँ, सर से कऊ लड़की मिल गई है, हम लोग स्टेशन आ रहे हैं इसका फोन क्यों ने लिया, फोन शिनो इससे सर, सर, प्लीज, आप ऐसे क्यों करें सर यह वर्मा वाइन्स में कुछ राड़ा हुआ है, एक यूनिट भेजो वहाँ पर क्या है कि कल रात को ही हमारे बीच में जगड़ा हुआ था सर, जगड़ा, कैसा जगड़ा, रोज लड़ते थे क्या, क्या तुम्हारा पती दारूपी कर तुमको मारता पीटता और गाली देता था, अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं था सर, तो फिर? कल रात को जब वो ओफिस से घर लोटे और डिनर के लिए बैठे, तो मैंने कहा कि अब मैं जॉब के लिए अपलाई करने वाली हूँ, इसी बात को लेकर हमारे बीच जगड़ा हुआ, वो बहुत हुस्से में थे, फिर मैंने खुद को बेडरूम में बंद कर लिया, जॉब कमला, एक लास पानी लेकर आओ, वो क्या सर, ये लो पानी, पानी बीचिए, आपको बड़िस आपने अंदर बुलाया है, चल जल्दी चल, सर अंदर ही है न, अंदर ही है सर, चुराओ फाइल्स लेकर आ, आराम से बीचिए, सर ये रचना है, एंट्री गेट पर इसी के आखिर ये सब क्या चल रहा है सर, मुझे यहां किसली लाया गया है, सर, सुन्दर से मिलने आज छोकरे आई थी, देखी मेरी बात का बोरा मतमानिये, क्या आपके हस्बन का कोई अफेर था, अगर था तो बताईए, आप ऐसा क्यूँ पूछ रहे हैं सर, इस लड़की को पह आई थी मेरे घर पर, ये कौन है सर, आखिर ये सब क्या चल रहा है, देखिये मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा, आपका मतलब है कि उनका इस लड़की के साथ अफेर है, देखिये रो ये मत, अब आप बहर जा सकती है, सुबह तक हमें पूरी जानकारी मिल जाएगे, कमला, किसी को भेज कियने घर तक छुडवा दो, ठीक है सर, प्रभाकर, इसे अंदर बैठाओ, आए, आओ चलो, खुद को समालिए, अंदर आओ, ने उदर नहीं, यहां बैठो, प्रभाकर, सर, कौन है ये, वो सुंदर केस की सस्पेक्ट है सर, ओ, सर, क्या कर रहे हो तुम, केस की फाइल ते यार कर दा था, अभी छोड़ो इसको, मेरे स्थाथ हाँ, लेकिन सर, सर, आप लोगों को ज़रूर कोई गलत पहमी हुई है, मैं जो पूछू, उसका सही सही जवाब दो, सुंदर क्या क्यों गई थी? कौन सुंदर, सर? प्रभाकर, रेजिस्टर दो, ये नाम और फोन नंबर तुम्हारा ही है ना? जी, जी हाँ, सर. दोपहर साठे गारा बज़े तुम वहां क्यों गई थी? सर, सर, मैं वहां ज़रूर गई थी, लेकिन मैं उसे जानती नहीं हूं, सर. आप यसे मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? इतना बड़ा गुनाह करने के बाद हमसे ही सवाल पूछ रही हो. ज़्यादा भूली मत बरो. सर, फोटो देना. देखो, आज शाम को जब हम उसके फ्लैट पर पहुंचे तो वो इस हालत में था. अब बताओ, क्यों मारा तुमने इसे? सर, मैंने उसे नहीं मारा. मैं उसके घर गई थी, मैंने डोर बल बजाई. जवाब ना मिलने पर मैं वहां से वापस आगी, that's it. अगर तुमने उसे नहीं मारा, तो फिर किस ने मारा? सर, मुझे नहीं पता किस ने मारा. यही तो हम भी जाना चाहते हैं, किस ने मारा उसे? सर, सर, मेरी बात का याकिन कीजिए. मेरा इस केसे कोई लेना देने नहीं है, सर. तुम वहां गई क्यों? असल में सर, मैं एक रिपोर्टर हूँ और Time of India के लिएंटरजिशिप कर रही हूँ अपने जॉब के लिए मैं स्टारी लिख रही हूँ उसी स्टारी के सलसले में मैं सुन्धर से मिलने गयी थी ऐसी स्टारी और सुन्धर के साथ उसका क्या संबग अब क्या बताओ सर बताओ सर, आरके पुरम फ्लाइवर पर मैं एक आर्टिकल लिख रही हूँ वो उस फ्लाइवर पर डिवाइडर ब्लॉक्स रखे हुए सर ट्राफिक जैम से बचने के लिए लोग उन डिवाइडर ब्लॉक्स को खिसका कर वहां से यू-टर्न ले लेते हैं और चब वो चले जाते हैं तो वो ब्लॉक्स वैसे की वैसे ही पढ़े रह जाते हैं जो कि ऑपसिट डिरेक्शन से आने वाले लोगों के लिए बहुत ही खतरनाग है इन सब से सुन्दर की मौत का क्या लेना देना इन डिवाइडर ब्लॉक्स को हटा कर यू-टर्न लेने वाले लोगों को खोज कर मैं बस उनका इंटर्व्यू लेना चाहती थी सुन्दर ने डिवाइडर ब्लॉक्स खिसकाए थे इसने तुम उसका इंटर्व्यू लेने गई थी यही ना ये सर सुन्दर नहीं वो डिवाइडर ब्लॉक्स खिसकाए थे ये तुम्हें कैसे पता उस फ्लाइवर पर एक बॉना भिकारी भीक मांगता है जो लोग वो डिवाइडर ब्लॉक्स खिसकाए कर यूटन लेते हैं वो उनकी गाड़ियों का नंबर नोड करता है सुन्दर का नंबर भी उसी ने दिया था ऐसी कहानी सिनाव जिस पर हमें यकीन हो सके हम छोटे बच्चे नहीं है जो तुम्हारी बचकानी कहानी उससे पहल जाएंगे ये बचकानी नहीं है सर बचकानी नहीं तो और क्या है किसी को मरने के लिए छोड़ देना ये सही है ऐसे लोगों के क्या सोच होती होगी सर सिविक सेंस, ट्राफिक रूल्स क्या ये सिब इंपॉर्टन नहीं है सर ऐसे लोगों की सोच को समझने के लिए मैं बस उनका इंटिव्यो लेना चाहती थी अलो सर, उसे केस की पूछता चल रही है मैं जानता हूँ आप पर पॉलिटिकल प्रेशर है बद कारवाई के लिए हमें थोड़ा और समय चाहिए मेडिया सवाल पूछ रही है, तुम समझ रहे हो जी सर, मैं समझ रहा हूँ और कितना समय चाहिए बस कल सुभे तक का समय दीजे हाँ, ठीक है, लेलो पर इस मुसिबन से पीछा चुड़ाओ हम कुछ करते है सर साइक, मेरे साथ हाँ सर, प्लीज काशी, काड़ी बहार निकालो काड़ी निकालो, कुमार मेरा बैग लेक आओ लाए सर काफी देर हो गई है और बारिश में रुक नहीं रही है इसलिए उस लड़की को फॉरण रिमांड होम भेज़ दो कोस्मॉटम रिपोर्ट आज़े तो फिर आगे पूछताच करेंगे रिमांड होम क्यों सर, उसको घर भेज देते हैं अगर कोई और केस होता तो भेज देते हैं लेकिन बरने वाला सुन्दर एक पॉलेटेशन का सीय था और वो ही उसके सारे अकाउंट्स भी देख रहा था इसलिए हर कोई हमार उपर ढंडा करना है प्रभाकर एक काम करो तो जरा उस बिल्डिंग के सीसी टीवी फोटेज क्लोजली चेक कर लो और सुन्दर के कॉल डीटा भी निकाल लो और हाँ मुझे सब मॉणिंग में रेडी जाहिए ये मेरे घरवालों ने मुझे अलग परिशान कर रहा है बार-बार फोन्चो कर रहे हो एक बार कहा ना कि मैं आ रहा हूँ यहाँ खाली नहीं बेटा हूँ ना मुझे भी साथ में ले लो सर आहाँ आज़ी के आ रहा हूँ आख नायक्त सर उस लड़की के बैन पर तुम्हारी क्या रहा है मुझे लग रहा है कि वो सच के रिए सर जब वो सुंदर के घर पहुंची, उसी वक्त उसकी मौत हुई ये भी तो हो सकता है कि ये इतिफाक हो ये इतिफाक है या नहीं, यही तो खुजना है पर जो भी हो, ये केस CID में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए मिनिस्टर ने मुझे डायक्ट ओर्डर्स दिये है सुनो कमला, जी सर रिमान होम में फोन करो और कहो कि पेपर तयार करें ये रात को वही रहेंगे सर, मुझे रिमान होम क्यों भेज रहे है सर, प्लीज मुझे जाने दीजिए तो चुप कर कमला, आप जाईए सर, इस वक्त तो बहुत देर हो गई है सर और बहुत तेज बारिश भी हो रही है हाँ, मैं जानता हूँ, पर कुछ नहीं कर सकता, जैसा कहें कीजिए ठीक है सर सर, आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं सर, मेरी बात का यकीन कीजिए बैठी अभी भी इन्वेस्टिकेशन बाकी और रूल्स के हिसाब से हम आपको रात में यहां रोक नहीं सकते अगर मुझे उसे मार नहीं होता सर तो मैं अपना ओरिजिनल फोन नंबर, ओरिजिनल एड्रेस उस रिजिस्टर में क्यों लग क्या आती सर देखे, सुबूतों के आधार पर शक आप पर ही जाता है उसी बॉने भिकारी ने दिये थे, अगर मुझे मार नहीं होता, तो मैं उन दसों का खून करती सिर्फ सुन्दर को ही क्यों मारती कम से कम आप तो समझे सर, मैं सच कह रही हूं मैंने सुन्दर को नहीं मारा है वेट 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 थोड़ा कनफ्यूजन है, उस फ्लाइवर पर एक भिकारी भी था, वो कौन है और वो तुम्हें नमबर क्यों देता है मैं जब भी वहां से जाती हूँ, वो वहीं पर होता है वहां से यूटन लेने वालों के गाड़ी नमबर नोट करने के मैं उसे हर बार सौर पर देती हूं सर बस इतनी सी बात है तो इसका मतलब ये सारे नमबर तुम्हें उसे नहीं दिये? जी सर तुमने सब का इंटर्व्यू लिया? नहीं सर, सबसे पहले मैं सुन्दर के पास ही गई थी सुन्दर से पहले किसी राजेश नाम के आदमी का अड्रस लास्ट मंथ की डेट पर लिखा हुआ है आई मिन, वाई सुन्दर, राजेश का इंटर्व्यू क्यों नहीं लिया? ये वाला बताईए असल में लास्ट मंथ में मेरी मॉम मेरे पास रहने आई थी उसी भाग दोड़ के चकर में मैंने उसका इंटर्व्यू नहीं लिया बस इसलिए उस फ्लावर पर जो भिकारी है क्या उसे मिलवा सकती है हाँ, बिलकुल सर, बिलकुल वो वही फ्लावर के किनारे भीक मांगता है सर ओके, आप यहीं रुकिए सर, आपने बुलाया मुझे, हाँ यह गाड़ियों की कुछ डिटेल्स हैं पता करो कि इनके खिलाव कोई पुलिस कंप्लेइन है क्या ओके सर, दो इट फास्ट मैं दिखता हूं सर, थाइक्स शक्ति, मुझे सुन्दर की पोस्ट मॉटम की डिटेल्स चाहिए, जल्दी से जल्दी मंगवा लो पड़ प्लीज मेक इट पर प्रभाकर, एक काम करो, रचना के साथ फौरण आरके पूरं फ्लावर जाओ वो वहां तुम्हें किसी से मिलवाएगी, उसे फौरण यहां लेकर आँ सर, बारिश बहुत तेज हो रही है, सर ने जैसा बोला था वैसे रिमांड होम ले जाते ने उसे प्रभाकर, जानते ओने रिमांड होम में क्या होता है विचारी परिशान है, लेटस है लेट्स हवाँ, टाम नी ही है, जल्दी करो ओके सर, नरे ना अचलो गाड़ी निकालो झालो बेटो चलो बैटो AP05EA2162 देखकर जल्दी बताओ, कहीं इसके उपर कोई केस दो रेजिस्टर नहीं है मुझे पता है कि आपको अफिशल रिपोर्ट लेखने में टाइम लगेगा पर कितना डॉक्टर? डॉक्टर के आज रिपोर्ट मिल पाएगी? टैंकियू सर् हाँ, कहा है वो? वो बहाँ है सर् काशी, जाओ देखो जरा यहां तो कोई नहीं है सर् यहां तो कोई नहीं है, तुमने कहा था यहीं मिलेगा वो रोज मुझे यहीं मिलता था सर् उसको टैब बुक पीच चेक करता हूँ शायद रचना के बारे में कुछ पता चाथ सके यह किसका फोन अना है हलो सर, हम लोग यहां पहुँच गए यहां पर कोई भी नहीं है, यह लड़की छूट बोल रही है आसपास अच्छी तरह चेक करो वह वहीं कहीं होगा ओके सर अभी तक काम पूरा नहीं हुआ, जल्दी बेजो सर, वो रहां आओ, वो आजा के बैठो कमला, क्या हुआ सर, वो मिला हुआ मिल गया सर, यह देखे, यही वो आदमी है जिसने इसकी हेल्प किये थी रशना, इसे ने तुमें नमबर दिये थे जी सर प्रभाकर, इसको इंटरोगेशन रू में ले जाओ रशना, तुम इसके साथ जाओ बताईए क्या बता चला सर, मेरी डूटी डॉक्टर से बात हुई अच्छा उसने बताया कि सुन्दर की बॉड़ी पर खरोच के निशान नहीं है और नहीं किसी चोटके और उसकी मौत कितने बज़े हुए थी? उनके हिसाब से सुन्दर की मौत का टाइम आधी रात के दो बज़े का है पर वो भी कंफर्म नहीं है अच्छे से चेक किया और सुन्दर की बीवी के घर से निकलने के बाद सिर्फ यही लड़की उससे मिलने गई थी इसका मतलब सुन्दर की मौत और रचना के वहां पहुँचने के बीच तकरीबन दस घंडे का फर्क है क्या लगता है कोई कनेक्शन्स? सर मैं भी वही सोच रहा था सुन्दर और रचना के बीच कोई कनेक्शन होने का ना तो हमें कोई सबूत मिला है और ना ही इन दोनों के बीच की हिस्ट्री का कोई नामु निशान मिला है मुझे लगता है कि वो लड़की सच बोल रही है वो बेकसूर है कैसी फाल तू कहानी है सर एक आदमी वहां से यूटन लेता है और एक पागल आदमी उसके गाड़ी का नमबर नोट करता है और ये लड़की उस आदमी से जाके नमबर लेती है ये यंग्स्टर्स आजकल हमें बेवकूफ समझने लगे हैं सर आजो जिन गाड़ियों के नमबर आपने मुझे दिये थे मैंने उनके डीटेल्स निकाल लिये हैं सर प्रभाकर ये च्रेकरो इसी ने तुम्हें दस गाड़ियों के नमबर दिये थे नहीं सर तो इन सारे नमबरों का अड्रस तुम्हें देने वाला है कौन मेरा एक फ्रेंड है जो आइटियो में काम करता है मैं उसे गाड़ी के नमबर देती हूँ और वो मुझे अड्रस निकाल के देता है बस इतना ही सर अब क्या होगया सर तुम्हारी डाइरी में जिन दस लोगों के नंबर लिखें, वो लोग मर चुके हैं, सब के सब, उन सब ने आत्मा हत्या की है, ये रिपोर्ट कहती है, रचना, तुम कुछ छुपा रही हो, अगर जूट बोलोगी तो मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता, मैं सच कह रही कुछ इस बारे में कोई जानकारी नहीं है, इन अड्रसेज और नंबर्स के अलावा मैं इनके बारे में कुछ दही जानती, प्लीज बरीज मीज तुम्हारी डायरी की डेट्स, पुलिस रिपोर्ट की डेट्स उनकी सीउसाइड करनी की डेट्स सब के सब एक ही हैं, तुम जो भी डेट लिखती हूँ उस दिन उनकी बहुत हो जाती है इसका बताब क्या है वो कुछ नहीं बोल रहा है सर शायद गुंगा है मुझे नहीं लगता हमें उससे कोई भी इंफरमेशन मिलेगी अब क्या करें सर उसके लबा और कोई सुरग नहीं है और मुझे देने के लिए उस भीकादी ने ये नंबर नोट क्या होगा क्या अगले दिन जब मैं आफिस जाओंगी तुम भो मुझे दे देगा इसके लाबा मुझे कुछ नहीं पता अगर वो इंफरमेशन तुम्हें कल देता तो टायरी में डेट लिखती है कौनसी डेट लिखती है अज के डेट लिखती है अज के डेट लिखती नमेश ये सबन देना इस गाड़ी का अड्रस निकालो और जितनी जल्दी हो सके मुझे बताओ और मेक इट फास्ट रभागर चलो शक्ति जाओ उसे अनिल करो चंबडी उदर दे इसकी रभागर ये सर ट्राफिक कंट्रोल रूम जाओ और CCTV फुटेज में देखो कि फ्लाइवर पर इस गाड़ी ने यू टरन लिया था कि नहीं जितनी जल्दी हो सके बताओ सार जिस आदमी का पता आपने मांगा था वो पीछी की बिल्डिंग में ही रहता है गड़ी निकलो ओके सार तो भाग कर चला गया हाँ सर मद्दो कपके चले गए कुछ और जंड हो तो मुझे पौन कबर यहां पर मलिक को ने तुम से मिलने को कहा था उन्हों ने मुझे कॉल तो किया था कैसी जानकारी चाहिए अपको मलेक वो जो वारकेपुरम फ्लाय ओवर है ना वहां से इस गाड़ी ने यूटन मा रहा था इसके बारे में पता करो ना शोर सर मैं चेक करके बताता हूं आप बैठिए थैंक्स नहीं हाँ गजा करेंैस म लाटन आ जहीं हां आईए सर, आँ, फ्लाट नमबर, वन फाइज इरो फोर सर, यही है वो फ्लाट सर, क्या कर रहे हैं, बेल इस तरह बजाते हैं क्या, नेम प्लेट तो देखो, सॉरी सर, देखा नहीं, काय काम है तुमसे, क्या आपका इनाम शरत कुमार है, कौन है, कौन गंटी में जाए, बच्चा सोर आथार उसे जगा दिया, अकल घुटने में क्या, अब कौन चुप कर आगा उस बच्चे को, नेचे तुम्हारी गाड़ी है, टी एस ट्वेंडीवन बीसी टूवन टूजीरो, मैं तुम्हें क्यों बताओ, बात क्या है, वो गाड़ी तुम्हारी है या नहीं, ह मेरी है, तो क्या हुआ, इस लड़की को कभी देखा, कौन है यह, रश्ना, तुमने इसे देखा कभी, नहीं सर, आर के पूरं फ्लाइवर पर तुमने योटन लिया था, हां तो, मुझे आरेस्ट करने आया यह, इसने कंप्लेंट की, वारंट है क्या, काही जाला, काही प्र कानून अच्छी तरह से जानता हूँ, पेपर है तरे पास, यह, ठीपर, हलो, हे, हे, सुनाई नहीं देता क्या, अंदर का घुजे जा रहा है, हलो, सर्च वारंट है क्या, कोर्ट में फसे गा तू, हे, समझा इसको, इसको बोल की बाहर आए, सुनाई नहीं देता क्या, पुलिस स्टेशन आकर कंप्लेइन कर देना, और फिलाल अपना दर्वाजा बंद रखना, कम रचना, हाँ, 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 आता हूँ, सुबह होते या जाओंगा, जरता नहीं हूं तुझसे, आप तुझे कोट में मालूम पड़ेगा, मुझसे पंगा लेना तुझे बहुत पड़ेगा, अच्छा सुनो रमेश, एक काम करो, तुम सुबह तक यही रुको, सर, यहाँ पे रुकना है, क्यों, कोई प्रॉबलम है, नहीं सर, कुछ गड़बड़ो तो फॉन करना, ओके सर, चलो रचना, उसे चुपकरा, सुनानी क्या, है, महरी है क्या, आगे बढ़ जाओ, पुलिस की नौकरी क्या कर ली, इन सब के घुलाम बन गया, चे, हलो, उस नमबर की गाड़ी ने वहाँ से योटन लिया था, सर, फ्लायोर के कैमराज में साफ नजर आ रहा है, क्या वो वकील है, पता नहीं, सर, उसके काले कोट को देखकर लगता तो है, हाँ, उस डारी के सारे नमबर्स को भी चेक करना, हम लोग चेक कर रहे हैं सर, थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है, वाट्सएप में, बिल्कुल सर, मलिक, चलो ये बाकी नमबर्स भी चेक करते हैं, रचना, इसी लॉयर ने यूटन लिया था, CCTV फुटेज में रिकॉर्ड हुआ है, इसलिए उस बॉने ने इसकी गाड़ी का नमबर नोट लिया था, अचीब बात है, यूटन का सुन्दर की टैथ और बाकी सारे मौतों से को मैंने कोई कनेक्शन तो है, रचना, कोई ऐसी बात जो तुम भूल रही हो, याद करने की कोशिश करो, उसे हमें काफी मदद मिलेगा, सर मैंने आपको सब बता दिया है, बाहर मतिकला, शरण, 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 सर, सर, हाँ, उन सब के डीटेल मिले तुमें, ये सर, मिल गए, और वो डायरी में जो नंबर लिखे थे उनके, आपको जो भी जानकारी चाहिए थी, इसमें आपको मिल जाएंगी, ओके, तैंक यू, तैंक यू सर, हाँ, ऐसा नहीं है सर, मेरी बात तो सुनिये सर, मैं तो मिनिस्टर साब के केस में ही बिजी था, तब तक ये हो गया, हाँ सर, हालात बहुत उल्जे हुएं सर, मैं जानता हूँ कि जो लॉयर हमारी पुलिस जीप पर गिर कर मरा था, उसके यूनियन के लोग आपके पास पहुँचे हैं, सर, किसी भी तरह उन वकीलों के साथ प्रेस कॉन्फरेंस को टाल दीजे, प्लीज, मेरे लिए, ओ, ओके सर, थैंक यू सर, मैंने तुम से क्या कहा और तुमने क्या कर दिया, मैं इन्वेस्टिकेशन कर रहा हूं, सर, उस लड़की को रिमांड हूं भेजने के लिए कहा था, पर इस केस से उसका, तुम्हारी वज़े से मुझे कमिशनर और प्रेस के सामने शर्मिंदा होना पड़ा, सर, सुन्दर की गाड़ियों के अलाव हमारे साथ थी, उसका इस केस से कोई connection नहीं है, सर, वो बेकसूर है, सर, यह देखो, सुन्दर की post-mortem report, clear suicide, सर, कुछ तो कड़बड़े, सर, इस केस को आगे बढ़ाने के लिए permission दीजे, सर, बेलकुल नहीं, तुम अब कुछ मत करो, सुन्दर का केस क्लोज करो, बस, और दूसरे केसिस हमारे एरिया में तो हुए नहीं है, भूल जाओ इससे, अच्छा, वो लड़की कहा है, इंटेरोगेशन रूम में है, सर, आओ, लड़की कहा है, आगे मैंजित लोगते कि अन दोफे नहीं हार, कि छोगेशना कि अभेकी कहा है, सर, यही नहीं है, आगे ह। झमक्षे घचाओ ल्षनाने का मैं, आगे एका क्याओ कर स्मक्या कि ओए ठी, अच खू़ क हाना, मैं भ दो, क॥ो दोते हैं अगे ज दो हमने तुम्हारे आट्यों के फ्रेंड से पूछताज की थी डॉन्ट परी उसे कुछ नहीं होगा वोस्त मॉटन रिपोर्ट आ गई है तुमने सही कहा था सुन्दर की मौत में तुम्हारा किसी भी तरह का इन्वॉल्मेंट है ऐसा कोई सुबूत हमें अभी तक नहीं मिला है तुम जा सकती हो यूर फ्री टुगो ना इन गाडियों के नंबर और पते किसी को भी मत बताना वरना तुम पास जाओगे तुम्हारी सिंदगी बरबाद हो जाएगे तुम्हारे ही भले के लिए कह रहा हूँ इन चीजों को यहीं छोड़ दो दियू अंडरस्टान नायक सर जाओ उसे घर छोड़ा हलो नमस्कार सर यस सर हाँ सर पोस्मॉटम रिपोर्ट मिल गई है सर सुसाइड की वज़े से केस क्लोज कर रहे है हाँ अपने इन्वेस्टर फ्रेंड को बता दीजे सर उसका अकाउंट बचा हुआ है ओके ओके सर थैंक्यू लच्छ रच्छन तुम्हारा घर आ गया सॉरी सर तुम बहुत ठक गई होगी जाओ आराम करो सर आपको मुझ पर यकीन है ना आई ट्रस्ट यू रच्छन मैं यकीन दिलाता हूँ कि तुम्हें इस केस में कुछ नहीं होगा थैंक्यू प्रुम्हें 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 प्लिव आजय झाओ मुझे और अदय है ह tutaj हम प्लड़ हम पूहरा पहरो चलूली है कर दो कर दो हाँ प्रभाकर तुम ट्राफिक कंट्रोल रूम कह थे वो सीची टीवी की फूटेश तुम्हें मिल गई अच्छा वो कुमार से भीजवा दो सर आपको हम तिनों का गुड मॉनिंग सर वो संता ये बनता और मैं जनता आपने वो पोस्ट मॉटम्स रिपोर्ट देखी? वो रिपोर्ट तो हम नहीं तयार की है सर जी सर हम बस आपको प्राण जाने का कारण बता सकते हैं परन्तु यह हत्या यह आत्म हत्या यह सिर्फ आप ही बता सकते हैं मैं इन किसिस में कोई कौमन बात धोन रहा हूँ जैसे कि मौत का वक्त या कोई हत्यार कोई ऐसा घाओ जो एक जैसा हो कुछ भी जो अलग हो या अजीब हो जी जितने केस मैंने हेंडल किया है ना मुझे तो कुछ भी अजीब नहीं लगा और आपका सर पोस्ट मार्टम तो ये लोग करते हैं मैं तो से बॉड़ी उठाता हूं आप एसे जाना क्या शाते हैं सर हां कुमार आओ सर प्रभाकर सर ने आपके लिए पेपर्स भिजवाई हैं थैंक यू कि सर आमें देर हो रही है अब जाए अगर जरूरत पड़ी तो मैं फोन करूंगा आने के लिए शुक्रिया ओके थैंक यू सर हेई हाई रचना यहां बैठती है न हाँ यहीं बैठती है पर अब तक वो आई नहीं है ओ ओके थैंक्स ओके हेई रचना मैं तुम्हें डून रहा था फोन नहीं उठाया और आज लेट भी आई हो तुम ठीक हो ना रचना ने ठीक हूं बस थोड़ी थकान है कॉफी असल में एडिटर से हां समझ गया तुम्हें काम होगा मैं बाद में मिलता हूं बाई ओके बाई अपना ध्यान रखना एक्सक्योज मी सार आप बिजी हैं जी नहीं बताईए सार इस केस को हेंडल करते वक्त मुझे उसमें कुछ अजीब लगा था बैठी सर मैं फिर से रिपोर्ट देख लूँ यह वाली नहीं सर ओ वाली कौन सर यह यह देखिए यूफोर अंब्रेला इस केस में यह निशान ही सबसे अजीब चीज देखी गई है सर नॉर्मली कोई भी मरते वक्त अंब्रेला कट नहीं बनाता है सर एकदम सिधा कट करता है पर है सिदा नहीं है सर यह कॉमन ही है कि नहीं सर फेत कर आइंड करने वाले कन्फूज होते हैं सर वडिसाइड कर पाते हैं कि सिधा कट मारे हैं कि टेड़ा कट मारें अम्रेला कटका सवाल प自달 नहीं होता है यह normals एस केस में प्लेड गुमा कर लुब कैसे समझाओं यू जा स हाँ, यही तो इतनी देर से मैं आपको समझा रहा था सर अच्छा सर, लगता है अब समझ गे, अब मैं चलता हूं सर ओके सर, थैंक्यू, थैंक्यू सर यह महजे के इतिफाक है हमने अल्रड़ी प्रेस्मे स्टेट्मेंट दे दिया है मुझे अब और कुछ नहीं कहना है, प्लीज, थैंक्यू सर, दर असल यह नयक, अब इस केस का पीछा छोड़ दो तुम खामका टांगडा रहे हो, तुमारी वजह से एक लॉयर का पुलिस जीप पर गिरकर मरना, इस समय नैशनल नेवल की ब्रेकिंग निउस बन गया है, सर मैं तो उसे बचाने गया था, नयक, किसी से ये मत कह देना, उसकी बीवी ने स्टेट्मेंट दिया है, कि लॉयर को उपर बहुत सारा हो गया है, यू-टर्ण केस कोई है ही नहीं, जाओ, बहुत सारे पेंडिंग केसिस सॉल्ब नहीं हुए है, उन्हें क्लियर करो, यस सर, नयक, रचना का फोन नंबर है ना तुमारे पास, है ना सर, अगर आपको बात करनी हो तो मैं, उसे फॉरण, डिलीट कर दो, जाओ, आखिर इस यू-शेप का रास क्या है, लोग मर क्यों रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा है, इन सब की मौत हो चुकी, आखिर कौन मार रहा है इन्हें, उझे पता लगा नहीं होगा, भाया, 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 मुझे माफ करतीचे, मैं नहीं जानती थी कि ऐसा होगा, यह रख लीजे, ले लो ना, हलो, हलो, मेरी आवाज आ रही है, हाँ आ रही है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, बस काम का प्रेशर ज्याता है, देखो रचना, मुझे से कुछ भी छुपाना मत, क्या, कल रात अगर मैंने कुछ गलत कह दिया हो, तो प्लीज मुझे मुझे माफ कर देना, नहीं, आदित, तुम बेकार में इतना सोच रही है, अज रात को डिनर पर चलें क्या, आदित, मैं तुम्हें बाद में कॉल करती हूँ, हलो, हलो, रचना, हलो, हिस्जब क्या गया है, सारा दिन घर में बैटके पप जी कहलता रहता, निकमागे का मरत पर पलिस्टिशन है, इसे जमेन पर पटक के मारो जी, सर, सर, प्लीज, फ्लावर पर दो और लोग उने यूटन ले लिया, सर, हमें उन्हें बचाने होगा, प्रभाकर से को इन से बाद करें, चलो, ठोकाई कराओं तेरी, उनके साथ, अब क्या हुआ, सर, अब क्या हुआ, सर, तभी मैंने, आधित अब तुम्हें बाद में कॉल करती हूँ, अब चिरकूट एक ब्लॉक नहीं आट रहा है तुछसे, अरे भारी ये रे, आपे मेरे साथ चिंच चला कर, आप यहां से यूटन नहीं ले सकते, प्लीज, गो स्ट्रेट, प्लीज, सिखामात, आपान इ अरे कैसी प्रॉब्लम, बात को समझे, यहां से यूटन लेना अलावड नहीं है, फ्लीज, मैं आपको यह करने नहीं दूगी, यह क्या मतलब, यह फ्लाइवर तेरे बाप का है, जो हमें जाने नहीं देगी, ज्यादा दमदाटी मत कर, डर जाएंगी, अचा सुन, मैं यू साधी करेगा तेरे साथ, अबे क्या मत करें, यह ले, पोज में ले, यह ले, एजबुक पे दालना, मस्त लाइक में लेंगे, आप अनको भी टैक करना, सर, किसी भी तरह उन दोनों की जान बचा लीजे, प्लीज, मैंने उन दोनों की बाइक्स की फोटो ली हुए, सर, यह क्या कह रहे हैं, सर, उस फ्लाइवर पर से यूटन लेने वाले हर आदमी को एक प्लान के तहट मार दिया जाता है, सर, अगर वो, नायक, सर, जाओ और अपनी दोस्त को समझाओ, सर, रचना, रचना, देखो, प्लीज, नाराज मत हो, इसमें तुम्हारी ही भलाई है, आप लोग इतने लापरवा कैसे हो सकते हैं, सर, उन दोनों की जिन्दे की खत्रे में है, उन्हें कुछ नहीं होगा, रचना, बिलीव म सर, कल आपके सामने उस वकील की मौत हो गई, सर, या भूल कैसे सकते हैं, आपने खुद देखा था, देखो, मुझे अपने सीनियर की ओडरो करने पड़ते हैं, समझने की कोशिश करो, ओके साह, तो आप अपने सीनियर के ओडरोस फॉलो करें, लेकिन अगर कल उन्हें कुछ हो गया, तो मैं चुप नहीं बैठोंगे. चलो. शरम नहीं आती, राज लेके अपनी जिंदी के खराब करने के बजाए, खुद को फासी को नहीं लगा लेते, आप सालो यहां पे, अभे राजू, क्या हो गया रहे तेरको, अभे उटना, फिर से चड़ा लिए क्या, उटना, कहां फसके है यार, चलो. चलो. सर, ये लड़का इशारा करके हमें कुछ बताने की कोशिश कर रहा है, आपको कुछ समझ आया? सर, ये कौन सी जगह है? सेफ तो है ना? इसी जेल के निचे एक बेस्मेंट है, there's nothing to worry, ये यहाँ सेफ है, आज रात वो यहीं रहेंगे कुमार, सर, बेस्मेंट की लाइट्स आफ कर दो, उके सर, उने आराम से सोने दो रहाँ आपको जाखका बाट्सक्त आपको जाते हैं, प्र यचिपलिव कर दो हाँ, जौएन आपको जाते हैं? बाते हैं? जाइब विला नहीं सर थैंक्यू अधरक वाली है प्यूंग थैंक्यू फोर बिलीविंग इन में आप उन्हें अपनी निग्रानी में रखेंगे तो एम्शूर उन्हें कुछ नहीं होगा इस मैं ड्यूटी रचना उस वकील के मरने के बाद मैं कोई चांस नहीं लेना चाहता सर उस वकील के डेथ केस में कोई प्राग्रिस होई उसकी इन्वेस्टिकेशन चल रही है उस पर बहुत कर्स था और परिशान होने की वज़ा से उसने सुिसाइड कर लिया सर उस ब्रिज की यूचन का और इन सब लगों की मौत का कोई कनेक्शन हो सकता है सर इन्वेस्टिकेशन चल रही है रचना अभी कुछ गडबार है सर प्लीज लंदा चलिए क्या हो रमेश पकड़ो इसे लाइए मुझे दे दीजे देखे सर वो थोड़ी दिर पहले अचानक खड़ा हुआ और दब से आगे पीछे आगे पीछे घूमता ही जा रहा है मुझे डर लग रहा है सर अब हम क्या करेंगे सर डरने की कोई बात नहीं है लाइट सौन का हां कर देता हूं शक्ति को बला लो हां सर यह राज्यू आरे मान क्यों रहा है सर आपने बुला है शक्ति वो दोनों आपस में जगड रहे हैं जाओ उन्हें कंट्रोल करो क्या हुआ रे कमीने जिस थाली में खाता है उसी में छेट करता है माना जाता है मुझे अरे आखिर मैंने किया किया है राजू ए राजू सर यह दोनों आपस में लड़ क्यों रहे हैं ना बोला था तो टल लेने को ना बोला था क्या बोला था कौन है तू तुरिवाज ट्रभाकर जल्दी करो सर्विलेंस रूम में आओ नहीं चाड़ूगा मारदालूगा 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 नहीं चाड़ूगा क्या कर रहे हो अब तक दर्मासा क्यों भी खुला लो मुझे तो क्या हो गया सर यह लोग लड़ क्यों रहे हैं तुम यहीं रुको मैं देखता हूं आप रुकिये सर मैं जाके देखता हूं आई शौ आई आई सर समालना रुक प्रभा कर जाओ और उन्हें जल्दी रोको आमें जा रहा हूं सर यहां दर्वादा नहीं खुल रहा है बड़ो यहांसे ख्जूू उहां आऊ़ियो नहीं जाओ टुंगॉ नही जसान नहीं जसान जसान दूलओगॉ नहीं जँुलम प्रिए उगांसे हुल ठहीं एळाद कर देख सक एन समयRock 2029 अगर दर्वाजा नहीं खुल रहा है तो दर्वाजे को तोड़ दो चलो सब लो धके लो फुट रहे हैं बचाओ मुझे बचाओ सर दर्वाजा चाम हो गया हम लोग कोशिश कर रहें खुल नहीं रहें सर प्लीज सर सब बचाओ मुझे सर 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 दशना तुम यहीं रुको मैं आप ही आप क्यों लिया यो तार अब तो मरेगा तुम लोग कर क्या रहे हो तुम नहीं बचेगी तुम मरेगी मैं तुझे महार डालूगा ज़स्ट मूव चलो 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 शक्ति गेट खोलो चल्दी जी सर सर ये तो लॉक है सर और इसकी चापी भी अलग है आमारे पास टाइम नहीं है सर सर रिकीचिये लगता है वो बेहोश हो गया है ताले को तोड़ दो रशना तुम सुन रही हो तुम्हारी आवास नहीं आरी है रशना मेरी बात का जवाब दो सर थालो सर तुम ठीक तो हो ना सर वो मुझे खूर रहा और मुझे मारने की धंकी दे रहा है कौन खूर रहा है? जवाब तो रशना खूर रहा है तुम्हें सर पीसे देखे सर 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 नहीं खूर रहा है सर बचाओ रभाकर जल्दी करो ताला तोड़ो सर जल्दी कुछ चीजिए रभा एक्सिंगुशे लाओ सर बचाओ मचच डार रहा है सर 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 संन सर मचश अदाट लाइव सर मचटर लिड़ा है स Duck रहेए आपकड़ो इसे, खिचो, खिचो इसे, खिच के पकड़ो, खिच के पकड़ो, खिच के अचाइब भाव जा फिच अटरल लगजा सर, पुली साला क्यो बना है जो, टोच लेकर आओ, हाँ पर्टे सर, ये लिजियर सर, खाहां गया, कहां गया वोलो, सर नसर नहीं आना सर, गुमार, शुभोजा। अगजा वरागे ! भी जाए दो अग्र जाए की सर सर अगजाए सर कुमार अपने गवाज़ बंकर अग्रा सर पहले सो कुमार को सस्पेंड्ट सर बहागार लिगे सर वेरी बाट पालेजिये सर सर बहागाज़ जाए सर अज़ बहोगाई! Sir... Help me.. उज जो पाख वाख बाख वाख बाख वाख बाख माने सर। Sir sir, बाहरा जाये Sir मेरे पाख माने Sir कर 2 आंदेटी भी अन्यासर देऊ सिमरें सर्भेस बॉपण है अधिर अर्यी कुछ नहीं होगा कै कुछ नहीं होगांए सर्थ हुओ अधिर ट्रह टुम्हें वागे ड़ा करे चरहोए कर दो कर दो कर दो दन्या हो गया मैं इद का चांद हो तुम ताइम मिलने का अरु गाइस यस सर्थ यस सर्थ प्लीज ओकिस थाइस थाइस रशना यह क्या हो तुम तुम रो क्यों रही हो सब ठीक बुझाएगा सब ठीक बुझाएगा I'm sorry, Aditya किसलिए? कई दिनों से मैंने तुम्हें परिशान किया पिछले एक हफते से लगता है तुम मुझे अपना नहीं समझती और इसलिए तुम जरूर मुझे से कुछ छुपा रही हो नहीं बताना तो मत बता मेरी पास एक तौफा है भूल गई? अरे तुमने आरके पूरं फ्लाय ओर पर हुए एक्सिडेंट्स की रिपोर्ट मांगी थी ना? यह वही है तुमारी स्टोरी के लिए चलो अब तो मुस्कुरा दो जो तुम्हें चाहिए था वो तुम्हें दे रहा हूँ अरे यार यह प्रिमा जी मुझे जब देखो कामशिप काती रहती मुझे जाना होगा सॉरी यू टेक एर, ओके? हाँ प्रिमा जी सिगनल पर यह आ रहा हूँ पॉस करो अब दूसरा कैमरा दिखाओ अब मरेंगे तुम्हारे सामने लडाई होती रही तुम्हारे ही सामने गोली चली और वो मर गए सर्फ दो दिन में तीन लोग मारे गए वो भी पुलिस वालों के सामने कल ही मैने तुम्हें वार्निंग दी थी ना किस सीनिय के ओर्डर्स फॉल होंगे फिर भी तुमने मेरी बात नहीं मानी आम सॉरी सर कुछ तो गडबड है कोई तो ऐसी शक्ती है जो यह सब करवा रही स्टॉप इट नाइक जो तीन लोग मरे उनमें बस दो ही कर्रेक्शन्स है पहले हो तुम दोस्तिरी तुम्हारी फ्रेंड रचना तुम लोग वहां क्या कर रहे थे खड़े-खड़े तमाशा देख रहे थे अब तुम तीनों पर एंक्वारी कमिक्शन बैठेगा समझे किसी की गलती नहीं है सर सारी जिम्मिदारी मैं लेता हूँ सर यह जाओ यह सर एंक्वारी बूरी होने तक यह सुस्पेंड़ रिटेश हाँ मेरा नम रचना है मैं टाइम्स ओफ इंडिया में काम करती हूँ मुझे आपसे कुछ बात करनी है किस बारे मैं मैं आर्क्योपूरं फ्लावर पर होने वाले अक्सिडेंस पर एक स्टोरी तयार कर रही हूँ उस सिलसने में आपसे बात करनी है माया और मेरी लव मैरेज हुई थी जर्णा हमारी बेटी थी वो फर्स्ट डेड में थी मेरी वाइफ भी जॉब करती थी हमारी जिंदिकी सुखुन से गुजर रही थी रोश्या हमको घर लटने के बाद मैं जर्णा के साथ गंटों खेला करता था यही लाइफ थी सब अच्छा चल रहा था हमारी बेटी ही हम सब की दुनिया थी फिर वहाज सब सब कुछ खतम हो गया I'm sorry sir उस दिन जर्णा का बट दे था माया उसको शॉपिंग पर ले जाना चाहती थी जर्णा बहुत ज्यादा खुश थी वो नौ मार्च कर दें था Sir उस आक्सिडेंट के बारे में कुछ बताएंगे आखर उस रात हुआ क्या था माया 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 Help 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 जर्णा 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 पुलिस ने राश ट्राइविंग क्याखर केस को बंद कर दिया माया सभाल कर ड्राइव किया करती थी मैं जानता हूँ लेकिन एक्सिडेंट की रात को एक कार उस फ्लाय ओवर से गुजरी थी उसी कार ने एक्सिडेंट कर दिया ट्राफिक कैमरा में उस कार की फोटो रिकार्ड भी हुई थी पर पुलिस ने कोई इन्वेस्टिकेशन नहीं की एक रात में सिर्फ एक रात में पूरी फैमली खो दी I'm really sorry sir मुझे आपको यह सब याद नहीं दिलाना चाहिए था कोई बात नहीं इसमें आपकी कोई गलती नहीं हाई रचना हलो पुलिस टेशन से मुझे पता चला I'm sorry मेरी वज़े से आपको यह सब झेलना पड़ रहा है नहीं कोई बात नहीं है वैसे केस तो चली रहा है सब ठीक हो जाएगा पर मुझे बहुत बुरा लग रहा है यह सब तो होता रहता है कल रात वहां ऐसा क्या हुआ सर रिपोर्ट से पता चला कि उन्होंने ड्रग्स ली थी हो सकता है उसी का सर हो सर आज मैं रिटेश नाम के अकादमी से मिली थी फ्लाइवर पर हुए आक्सिडेंट में उसने अपनी फैमली खो दी यह फ्लाइवर तुम्हारे दिमाग से निकली नहीं रहे एक मिनट यह देखे सर रिटेश की वाइफ और उसकी डॉटर रोड आक्सिडेंट पे मारे गए थे सर वो यहां अकेला रहता है सर उसकी बातों में कुछ बहुत ही अजीब था सर आपको इंवेस्टिकेशन करनी चाहिए रचना बस अब बहुत हो गया इस केस में ऐसा कुछ भी नहीं है जो तुम कहना चाहती है सर यह मौत आपस में जुडियें आप भी जानते हैं सुन्दर की मौत वकील की मौत और उन दोनों बाइक वालों की मौत में शक्की सुईस सिर्फ और सिर्फ तुम पर जा रही है मैं इसमें शामिल नहीं हो सा यह मैं जानता हूँ पर बागी तो नहीं जानते न तुम फंस चाहोगी सालों तक पुलिस टेशन और कोट के चकर काड़ोगी फाइनली वो तुम्हें ही कातिल ढहराएंगे सर उस फ्लाइवर पर जो भी यूटर्न ले रहा है वही मर रहा है और आप कह रहें कि मुझे चुप रहना चाहिए रचना मैंने बहुत सी मौते देखी बाद में कुछ नहीं होता और तुम्हें भी यही मान कर चलना चाहिए हलो प्रभाकर कुछ सवानों के जवाब तुम्हारे लिए चानलेवा हो सकते हैं अब मैंने ये केस छोड़ दिया है तुम्हारी मदद नहीं कर बाऊंगा कि अब मैंने प्रभाब अब मेंने अब में और तुम्हारे लिए झाल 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 सर ये यूटरन केस की पूरी फाइल है थांक्यू प्रभागर सर मुझे लगता आप बिल्कुल ठीक कर रहा है जलो तुम्हे तो ही यकिन है ठाल बाल झाल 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 क्या हुआ बिटा इतनी रात को फोन किया सब ठीक है ना हाँ मा सब ठीक है शादी के लिए लड़का मिला या अभी तक ठूंडी रही है फिर से ड्रामा शुरू मत करो मा खाना खाया बस अब तेरी वारात में जी भर के खाऊंगी पापा कैसे है यहीं बड़े घर राटे ले लेके नाक में दम कर दिया है ठीक से बात करो ना मा नहीं तो मैं फोन रख दूंगी प्लीज मा पा ठीक है मैं ठीक हूँ तेरा डॉगी भी ठीक है और कुछ पूछना है मा मुझे बहुत डर लग रहा है अर्चु कुछ गडबर है क्या हुआ बिटा अर्चु बिटा जवाब दे मा मुझे बहुत अकेला पन लग रहा है इसलिए कॉल किया इसलिए तो पहती हूँ शादी कर ले शादी कर लेगी तो ना अकेली रहेगी ना डर लगेगा पर तुझे मेरी बात सुननी कहां है कहां है तू इस बख मा ऑफिस में एक लड़का है जो अरे वाँ मैं कली आती हूँ उससे मिलने के लिए उसकी माबाप का नंबर भेज मैं कली उनसे बात करूंगी माँ मा अभी बात वहां तक नहीं पहुची है तो कहां तक पहुची है मैं उसे पसंद करती हूँ और वो भी मुझे बहात जाना क्या बात हुई तु पढ़ी लिखी है सुंदर है तुझे कौन मना करने वाला है तुझे कौन मना करने वाला है थूड़ेगे ना तो भी नहीं मिलेगी तुझे लड़की मा मा बस करो यह डायलोग बाडने बंद करो मैं फोन रखती हूं बाई तो पहिए रखू नंबर तो पहीच करो पालोग में पुझे करो दिखे। आइ लव इहु कर दो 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 बड़ ऑ़ कोति उ..... oval कि से औरादी लोग्यू ज्लादी कि अज बाल कि अ बाल कि भुड कि बाल ॉॉॉ ॉॉ०ॉ कि यॉॉॉ कि पूर ॉॉ फिर लो बापना इस अहाँ खा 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 खुड़ ऑुड़ को जो बपर को उड़ कि अड़ा खुड़ कर फुड़ को ब़िता हुड़ को घड़ार है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है खर बुई। जरना खालो पिटा नहीं मुझा खाना नहीं खाना नहीं खाना खालो कई शाम से कुछ भी नहीं खाया है लो खालो मुझे एपन नहीं सी है मम्मी मुझे औरेंज चाहिए बेटा अब औरेंजस गहां से लाओंगी मुझे खाना यह एक टुकड़ा खालो बस हाँ हाँ यहीं कहीं पर रखा होगा जब जाकर दून लो जल्दी आना लॉड कर खाना है और गिरना मत तो मेरी बेटी की मौद की वज़े तुम हो आज रात उस फ्लाइवर के डिवाइडर ब्लॉक्स जिसने हटाएं है वो तुम हो मैंने तुम्हें देखा मैंने कुछ देखिया मैंने अपनी आँखोस देखा उस दिन तुम ब्लॉक्स हटा रही थी अपनी जलबासी में तुम्हें इतना भी नहीं सोचा कि किसकी जान को खत्रा हो सकता है तुमने ही मेरी जर्णा का कतल किया है मैं तुम्हें नही जोड़ूंगी तुमने मेरी बेटी को क्यों मारा नहीं मैंने नहीं मारा तुम जूट मत बोलो हाँ मैंने वो ब्लॉक्स हटाए थे यह जाने के लिए क्या आखिर हो क्या रहा है लेकिन अक्सिडेंट के दिर वो डिवाटर ब्लॉक्स मैंने नहीं हटाए थे मैं सच कह रही हूँ मैंने जिससे भी ये पूछो वो यही कहता है कि उसने ब्लॉक्स नहीं हटाए पर उस रात को मैं और जर्णा उस फ्लाइवर पर आराम से जा रहे थी जर्णा तुम्हें नीन तो नहीं आरी ने बेटा नहीं ममी नहीं आरी है तुमने ब्लॉक्स हटाए और हमारा अक्सिदेंट हो गया मैंने नहीं हटाए और उसके बार जब होश आया तो मैं एम्बिलेंस में थी एक्सिडेंट के तुरंट बाद अगर इने लाया गया होता तो अच्छा होता काफी खून बह गया है इनके साथ एक बच्ची भी थी ना बेचारी बच्ची तो हाथसे के वक्त ही मर गई अरे रे बहुत बुरा हुआ उसकी बॉड़ी को कोस्पॉटम के लिए भेज दिया क्या हां भेज दिया मम्मी बाए जहना जहना मम्मी आजा मेरी गडिया सुर्फ पात साल की थी मेर अच्छी यह भी नहीं जानती थी कि मत क्या होती है ममी क्या आप रो रही हो है मममी क्यों रह रहा ही हो नहीश आंटी ने कुछ कोच नहीं किया ममी की आख़ो में कुछ चला गया का इसलिए मम्मी आप मुझे कहाणी सुनाओगे ना तुम जाकर बेट पलेट ओ मैं अभी आती हूं फिर तुमें कहानी सुनाओगी ही कहा这是 आूज म,-चैरता है प्लीज मες नगोज करण, माचैरत में मेला कुछ न issues प्लीज मुझे छोड़ दो प्लीज प्लीज मुझे छोड़ दो मैंने कश्टे किया मैं यह पता कर लोगी कि उस दिन किसमें डिवादर ब्लॉक्स हट आये थे और किसमें यह टाली आता मैं सच कह रही हूँ मैं तुमें सरूर बताऊंगी इस आत्मी का ना मैं सरूर बताऊं कि प्लीज मुझे छोड़ दो प्लीज प्लीज मेरी बात का यकीन करो एक दिन एक दिन मैंने देखा कि रोड ब्लॉक्स हटे हुए तो मैंने ठीक कर दिया था मैंने दुहारी वेटी को नहीं बारा स्याज कह रही हूँ चलो मान लिया ठीक है तो मैं एक मौका देती हूँ कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है अगर एक वीक के लिए हम इन्वेस्टिगेट करते रहें आप सौरिया नो इशूस अलो आदेत्या देखो मैं मीटिंग में हूँ बाद में कॉल करता हूँ समझने की कोशिश करो मैं मीटिंग में हूँ तो मैं एक मौका देती हूँ कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है मैंने उसे देखा है रचना वो मेरी हाथ की नस काटना चाहती थे बहुत हुआ रचना ये तुम्हारा वहम है मेरी मानों तो उसके बारे में सोचना बंद करो देखना सब कुछ ठीक हो जाएगा नहीं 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 सर जिसने उस दिन ब्लॉक सेट आये तो उसे ढूड़ना ही होगा चाहे कुछ भी हो जाए रचना समझने की कोशिश करो अगर आप मेरी मदद नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं मैं खुद अपनी मदद कर लूँगी तुमने कुछ खाया रचना तुम खाओ मैं फ्रेश होगर आतू अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं होता तो आप ये सब भी करते हैं तुमारी डायरी में जो दस नाम थे उनके फोटोज और डिटेल्स मैंने चेक की इन सब में एक कॉमन बात है हर जगह एक यू शेप दिखाई देता है सुन्दर श्री निवासन और वो दोनों लड़के जो बेस्मेंट में मरे थी ज़र ये देखो और ये कोई इतिफाक नहीं है रशना तुमने हाली में कहीं यू साइन देखा है कुछ याद नहीं आ रहा सा सोचो याद करने की कोशिश करो किसी तरह का पैटन या औबजेक्ट इन सब से मिलता हुआ कुछ मैंने ऐसी किसी चीज़ का ध्यान नहीं दिया सा हां ठीक है चलो चलते है मामी हाई मलेक ओ हेलो सर आप यहाँ कोई जरूरी काम हाँ वो नौ मार्च को आरके पूरम फ्लाइवार पर एक एक्सिडेंट हुआ था उसकी फुटेज देखनी है सर यहाँ तो कुछ नहीं है आप उस मा बेटी वाले एक्सिडेंट की बाद तो नहीं कर रहे है हाँ सर बच्ची फ्लाइवर से रेलवे ट्राक पर गिरकर मर गई थी यह वही केस है सौरी सर तब तक उस फ्लाइवर पर कोई कैमरा नहीं था कैमरा नहीं था ऐसा कैसे हो सकता है वहाँ पर कैमरे एक्सिडेंट के बाद ही लगाए गए सर वो एक्सिडेंट डिवाइडर ब्लॉक्स खिजकाने की वज़़ए से ही तो हुआ था जिसने वो क्या उसे ही ढूड़ना है मैडम जब वहाँ कैमरा था ही नहीं तो खोजेंगे कैसे फ्लाइवर के शुरू और आखरे में कैमरा है ना यस सर वो है मुझे उनकी फुटेज दिखा ये ट्राफिक फुटेज 9th मार्च का है उस गाड़ी का नंबर क्या है हम चेक कर लेंगे कि वो फ्लाइवर से गई या नहीं वही तो पता लगाना है सर अगर आप नंबर नहीं देंगे तो हम खोजेंगे कैसे फ्लाइवर पर जाने के बाद अगर कोई तुरंट लोटता है तो मतलब उसने यू टन लिया है करेक्ट येस सर ऐसा होना पॉसिबल है सुपर फ्लाइवर पर चड़के वापस लोटने में कम से कम 10 से 12 मिनट का वक्त लगता है तो सबसे पहले लोटने वाले ने वो ब्लॉक्स ज़रूर हटाए होंगे राइट आपने बिल्कुँ सही का फ्लाइवर की एंट्री की फुटेज से हम ब्लॉक्स हटाने वाले को देख सकते हैं मलिक, can I see the footage? जी हाँ, मैं दिखाता हूँ सर, स्क्रीन के इस तरफ वो ट्राफिक है जो फ्लाइवर के उपर जा रहा है और इस तरफ फ्लाइवर से उतरने वाला ट्राफिक है पहला आदमी जिसने ब्लॉक को हटा कर यू टर्न लिया होगा वो स्क्रीन के दोनों तरफ दिखाई देगा बहुत अच्छे मलिक, सर, प्लीज, footage प्ले करो आप इसे ध्यान से देखेगा, अगर कोई शक हो तो बताईएगा सर, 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 वो रेड जाकेट थोड़ा सा रिवाइन करना पॉस, रोको मलिक देखकर तो वही लग रहा ऐसा इसने पूरा फ्लाइवर क्रोस नहीं किया बीच से ही यूटन लेकर लोटाया मलिक, उस गाड़ी का नंबर निकालो, मुझे इसकी सारी इंफर्मेशन चाहिए ओकी, सर, रचना, तुम गाड़ी में बैठो, मैं आप ही आए सर, इस बाइक के सामने का नंबर प्लेट नहीं है, देखे नंबर प्लेट गाड़ी के पीछे है, उसे जूम करो मैं कर दो मैं रचना का मैं आप हुषन भी जाकट प्लेट इन सब में एक कॉमन बात है मरने वाले को हर जगए U-shape दिखाई देता है तुमने हाली में कहीं U-sign देखा रचना, उस गाड़ी वाले का नंबर और अड्रेस मिला है क्या हुआ? सब ठीक है न? रचना, रुको, रचना रचना, एंचना ुको, रचना झाली लादा बाल झाल झाल मठी बनूम झाल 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 कर दो कर दो कि आ fingertips हलोँ हलो रमेश नहीं मैं उसका भाई का भाई काई बोल रहा है एक मिनट राचना तुम्हें बोल रहे हो तुमें मेरे भाई का नंबर कहा से मिला तुम मैं नश्या पाद करना celebration तुम्हें मेरे भाई का नंबर कहा करना चाहती हूँ यह तुम्हारे भाई का नंबर है हाँ दो साल पहले वो यूए शिफ्ट हो गया बैंक्स के OTPC नंबर पर आते हैं इसलिए चेंज नहीं किया पर तुम्हें यह नंबर कैसे मिला और वैसे भी यह मेरे भाई की भाई की मैं तो रोज आरके पूरां फ्लाइओवर से ही जाता हूँ मलेक सब्सक्राइब आपको कुछ दिखाना है क्या है एनी प्रॉब्लम मेरे साथ आई रचना हर बात के हद होती है अखिर हुआ क्या है बताओ तो कहा हो तुम्हें तुम्हें असे मार दिया तुम्हें उस आरके पूरां फ्लाइओवर से ब्लॉक्स अटा के यूटन लिया था वो बच्ची तुम्हें असे मार दिया अरे कौन सा एक्सिडेंट, कौन सी बच्ची, मुझे कुछ भी नहीं पता तुमने लाल जाकेट में अपने भाई की बाईक से फ्लावर क्रॉस किया था मैंने ट्रापिक क्यामरा में देखा है, वो तुम हो, मैंने कभी सोचा नहीं दार देते हैं, मैंने नहीं सोचा प्रचनाब, मैं सालों से उस फ्लावर से आता जाता हूँ, लेकिन आज तक मैंने कोई डिवाइडर नहीं हटाया सर, इस गाड़ी को ध्यान से देखिए हाँ, इसने लाल जैकेट पहनी और कुछी देर बाद opposite lane से लोटने वाली गाड़ी को देखिए, देखा अपने? डिवाइडर को हटाते वक्त, तुमने मेरी शकल देखे क्या वहाँ पर? नहीं देखा लेकिन तो फिर, तुम कैसे कह सकती होगे, मैं नहीं किया है वो, रोज हजारों लोग गुजरते हैं वहाँ से उपर चड़ने वाली बाइक और उतरने वाली बाइक दोनों अलग है उस दिन भाइक की बाइक को सर्विसिंग के लिए देना था मेरे पास टाइम नहीं था, इसलिए मैं गराज नहीं जा पाया मैंने बाइक को पिक करने के लिए मेकानिक को फ्लाइओवर पर ही बुला लिया जब फ्लाइओवर के दूसरे साइड की फुटिज देखी, तब मैंने नोटिस किया सर सेम वेहिकल, सेम कलर, सेम मॉडल, बस रिजिस्ट्रेशन नमबर अलगे अरे इंजिन में से बहुत आवाज आगी, अच्छे से चक करना, घर्चा वाटसब करना उसके बाद हमने बाइक की अद्लाबदली कर ली, मैंने उसकी बाइक ले ली और वो मेरे भाइक की बाइक लेकर वहाँ से निकल गया, बस इतना ही हुआ था तो तुमने डिवाइडर ब्लॉक्स नहीं हटाए थे ना क्यों हटाऊंगा, मैं लाइफ में सीधा चलने वाला इंसान हूं रच्णा, मैं यूटन नहीं लेता तुम्हें एक मौका देती हूँ, कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है सर, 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 वो लाल जाके रच्णा, तुम्हें रही हो, मैं तो अपने घर पर हूँ, क्यों? एक मिनिट जरा होल्ड करना, कोई आया है अधिया, अधिया, प्लीज मत खोलो, दर्वासा मत खोलो अधिया गाने? आटो, आटो भाईया, विमा लेवाटमेंट, चलो जल्दी जी माडम हलो, हलो रचना हलो, हलो हलो रचना, मैंने जो अड्रेस दिया है वो गलत है, उस लाल जैकेट वाले ने ब्लॉक्स नहीं हटाए सर, मैं जानती हूँ कि ये आदमी वो नहीं है तुम्हें कैसे बता? वो लाल जैकेट वाला मेरा दोस्त है हम दोने एक की ओफिस में काम करते है ओ माई गोड सर, सर मुझे आपकी मदद चाहिए रचना क्या हुआ, बाप क्या है? सर, आप मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगे लेकिन, लेकिन मेरे दोस्त की खत्र में है सर, वो उसे मार देगी सर आप मेरी मदद कीजिए सर तुम घबराओ मत, मैं आप याद हूँ अगे से लेफ्ट लेलो अगे से लेफ्ट लेलो रितिश, येस कौन है? अरे, हमें लेफ्ट जाना है हलो, कौन है घर में? जवाब दो रशना, रितेश मेरे साथ है मैं वहीं आ रहा हूँ बाई क्या आप मुझे बदाएंगे कि क्या हुआ है? जिस दिन तुमारी वाइफ और बेटी का एक्सिडेंट हुआ था उस दिन किसी ने फ्लाइव और पर डिवाइडर खिसका दिये थे आपके कहने का क्या मतलब है सर? क्योंकि जिस गाड़ी वाले ने प्लॉक्स खिसकाए थे उसने वापस नहीं लगाए जिसकी वज़ा से तुमारी बीवी और बच्ची का एक्सिडेंट हुआ ऐसा हमारा मानना है रितेश हाँ हलो बोलो मलेक सर जिस गाड़ी ने यूटर्न लिया था हमें उसका नंबर मिल गया है वक्का भाई या ना येस सर हंडेट परसंट उसका नाम और एड्रेस मुझे वाट्साइब करो येस सर बेस नम नितेश आओ तर्टीन रितेश मैंने तुम्हारी बीबी और बच्ची को कल रात अपने घर में देखा था मैं अपनी जर्णा की मौत का बढला लूँगी मैं किसी को नहीं जोडूँगी मैंने इन लोगों को भी मारा मैं तुझे भी मार डालूगी जाओछू ञीका त्रॉँ है आदित्या एतेशिक्ष्याश तो जर्णा चाकू लोओ नोँ जल्दिकरू जाओ दोड़ूब पकड़ के रखना चल्दी करो रचना पर चल्दी करो पर यही शूंस लोगो अधितर तुम जो भी हो प्ष्ट रहो वही है जो प्रहो रचना है मुई याई जल्दे निकलिया साथ जा करे योपसा मुई याई हासा समलका रिटेश आराम से आदेश तुमे कुछ दियो में पापा रिटेश रिटेश जना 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 मेरी पेटी तु कहा चली गए थी मैं किता परिशान था मैं तो कहीं नहीं गए थी याप छोड़का चली गए थी मैं कहीं नहीं था पेटी मैं यही तुम्हारा इंतजार कर रहा था अब तुम्हा गई हो मैं कहीं नहीं जाओंगा तुम्हारे मेरा नहीं रह सकता मैं, ममी का है माया, तुम लोट आई तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, और उसकी जान क्यों बचाई माया, तुम कैसी हो माया वो ज़र्णा की मौत का जिम्मेदार है, मैं उसे छोड़ूँ की नहीं अधिति, यहाँ बैठो, रश्रा, तुम अधिति को समालो, मैं एम्मिलोंज को फोन करता हूँ अधिति, अधिति मुझे बात करो, अधिति मुझे बात करो माया, एक्सिदेंट वाले दिन, मैं घर लोट रहा था हैलो, हैपी बात्रे गुरिया आप कहा है? आप घर क्यों नहीं आए पापा? बस रास्ते में हूँ बेटा, यहाँ पानी बहुत ब्रस रहा है, ट्राफिक भी बहुत ज्यादा है पापा, आप मेरे लिए गिफ्ट ला रहो ना? अरे-अरे, भो तो भूली गया, कोन मम्मी को तो तरह? मम्मी, पापा कहां हो तुम? मया, ज़र्ना का गिफ्ट मैं आफिस में भूल गया हूँ तुम बागी की शॉपिंग करो, मैं गिफ्ट लेके घर पाचता हूँ, चीक है? ठीक है, घर जल्दी आना मैं आपाचता हूँ, मैं आपाचता हूँ, मैं अज़ा नहीं था, कि मेरी गलत्ती की वज़े से, वेरा पुरा परिवार महरा जाएगा आराम से, आराम से अज़ा तुम मैं गॉड़े अज़ा, अज़ा पुरा आपाचता हूँ, मैं अज़ा बाग्स रटाने वाला कोई और निहीं बल्कि रिदेशी था सर्ब मया, मैं रेली वेरी सॉर्य मया मच्छू मुझे मया, मया तूररणों पुछे सर्ब सब तुमने मेरी जर्णा को मारा माया मेरी सारे दुनिया मेरे सब ने सब के सब मेरी जर्णा के साथ चुड़े हुए थे तुमने सारे तो दी माया तुम जर्णा के को लियो मम्मे जिचाना पिटा प्लीज पापा को मत मारो प्लीज पापा को मत मारो प्लीज पिटा पापा ने कुछ नहीं किया पापा ने कुछ नहीं किया मैं मैं कुछ नहीं करूगी पिटा तुम रो मत मैं मैं कुछ नहीं करूगी तुम्हें जसमें खुशी मिले में वही करूगी, मिटा, हाँ? तुम्हें में में कुछ निक करूगी नितेश! नितेश, don't do it! मेरी पाप पानो, नितेश! नितेश! नितेश, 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 नितेश जर्णा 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 जर्ण जरना तुम्हें बहुत याद करती है, वह तो ये भी नहीं जानती कि वो मर चुकी है डाड़ी कहा है, डाड़ी कहा है कि रट लगाय रहती है और मैं पहाने बनाती रहती हूँ अब मैं उसे क्या पता हूँ? कि उसकी मौथ की बज़े उसके डाड़ी ही है तुमें इतर्थ के साथ स्सेतार हो यही अभभ मुझे चोड़ कर भुथ हुथ कुछ, पूझे चटेड़ मुझे चटोप्छण प्लेज, प्लेज मुझे, मुझे चुट चाओ मुझे मुझे à, मुझे मुझे चटोप्छण जला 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 जल